नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for civil services में। देखिए study for civil services के छात्र हैं तो ये वाला टेलीग्राम जरूर ज्वाइन करके रखिए। यूट्यूब चैनल में हमारे साथ है तो भी ये वाला टेलीग्राम ज्वाइन करना बहुत ज्यादा जरूरी है। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट, सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट पिक्स, सारा रिवीजन सब कुछ यहाँ पे बताया जाता है। देखिए ये हमारा S C S daily quiz channel है, इसमें डेली क्विज होती है बिल्कुल फ्री में, इसको जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। ये हमारा इंस्टाग्राम का पेज है, इसको जरूर फॉलो कर लीजिएगा। studyforcivil.services करके अगर आप इंस्टाग्राम में सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक दी हुई है। इसमें आप स्टोरी सेक्शन जरूर देखते रहा करिए, प्लस इसमें हाईलाइट्स आते रहते हैं और प्लस पोस्ट आती रहती है, इनको जरूर फॉलो करते रहिए।
दोस्तों, इस पर्टिकुलर वीडियो में हम indian art and culture के जितने भी महत्वपूर्ण टॉपिक हो सकते हैं जो कि परीक्षा के पर्पज से इंपॉर्टेंट है, उसे कवर करेंगे, ठीक है। और ये बाइलिंगुअली एक्सप्लेन किया जाएगा, इंग्लिश वर्जन वाली सीरीज है। इससे पहले हिंदी वाला आ चुका है तो उसके लिए आप कतई परेशान ना हो, सर्च करेंगे चैनल पे तो आपको मिल जाएगा, उसमें ज़्यादा दिक्कत नहीं है। फिलहाल इसे देखते हैं। और शुरुआत होती है क्लासिफिकेशन से। जब किसी भी चीज़ को हम पढ़ते हैं तो उसमें विभाजन करना अनिवार्य होता है। क्लासीफाइड करके जब आप उसे पढ़ेंगे तो ज़्यादा बेहतर समझ में आएगा। और इसीलिए हमने क्या किया है, जो इंडियन म्यूजिक है, art and culture का मतलब ये नहीं कि आप चित्रकारी और जो संस्कृति है वहीं तक सीमित हो जाएंगे। आर्ट में बहुत कुछ आता है, इसमें गाना बजाना, नाचना, चित्र बनाना या शिल्प कलाएं जितनी भी होती हैं, जितना भी आर्किटेक्चर होता है, वो सब इसमें आ जाता है, सब इसमें समाहित हो जाता है। तो ये आर्ट जो तीन अल्फ़ाबेट आपको दिखाई दे रहे हैं, इनका मतलब बहुत बड़ा होता है। अब यहाँ पर शुरुआत होती है म्यूजिक से, जो कि सबसे मुख्य आर्ट के तौर पे हम अपने देश में देखते हैं। क्लासिफिकेशन अगर हम अपने देश के म्यूजिक का करें, मतलब इंडियन म्यूजिक का, तो इसके दो पार्ट डिवाइड होते हैं। पहले तो इसका जो मेन पार्ट है वो इंडियन क्लासिकल म्यूजिक है। यहाँ आप देख रहे हैं, मतलब ये क्लासिकल म्यूजिक का मतलब क्या है कि ये सामवेद से जन्मा हुआ म्यूजिक। चार वेदों में से जो सामवेद है वहीं से भारतीय शास्त्रीय संगीत का जन्म हुआ माना जाता है। लेकिन समय के साथ साथ जब भारतीय इतिहास आगे की ओर बढ़ता है तो जो मध्यकाल और प्रा-, प्राचीन भारत का इतिहास है उसके बीच में ट्रांजिशन पीरियड होता है, मतलब बाहर से हमले शुरू हो जाते हैं क्योंकि अंदर वाले जो राजा थे वो कमज़ोर हो जाते हैं, आपस में लड़ने लगते हैं। खैर वहाँ हिस्ट्री में नहीं पढ़ते हैं। तो बताने का उद्देश्य ये है कि जब बाहर से लोग आते हैं यहाँ पर तो सिर्फ वो शासन करने के उद्देश्य से नहीं आते हैं, यहाँ वो अपना घर बसा लेते हैं, जम जाते हैं, ठीक। और जब जम जाते हैं तो उनके जो रहन सहन, उनकी जो सभ्यता है, उनका जो संगीत है, खान पान है, सब कुछ उसका प्रभाव हमारी सभ्यता पर पड़ता है और जबरी या जबरन डाला जाता है, मतलब वो कुचलने का भी प्रयास करते हैं, ठीक। उसके बाद यूरोपीय लोग आते हैं तो इनका जो प्रभाव है वो भारतीय जो, अ, क्लासिकल म्यूजिक है उस पर पड़ता है, लगातार पड़ता है और उसके स्वरूप में निरंतर बदलाव आते हैं। एक चीज़ और है कि हमले किधर से ज़्यादा होते हैं, जो भारत का नॉर्थ वाला पार्ट है, खासतौर पे नॉर्थ वेस्ट वाला, वहाँ से हमलों की तादाद ज़्यादा है। उसकी तुलना में दक्षिण भारत जो दक्कन प्लेटू और नीचे का पूरा सुदूर दक्षिणवर्ती हिस्सा है वो सुर-, सुरक्षित रहता है।
तो वहाँ पर जो शैली थी वो पहले की तरह सुरक्षित रह जाती है, उसमें ज़्यादा फेरबदल नहीं होता है। हालांकि बाद में वो भी परिवर्तित होती है, क्योंकि वहाँ भी जो इस्लामिक साम्राज्य है, इसके अलावा और भी जो यूरोपीय शक्तियाँ हैं वो प्रवेश करती हैं। ठीक, तो अब यहाँ पे हिंदुस्तानी स्टाइल को आप देख रहे हैं, ये नॉर्थ इंडिया वाली, मतलब भारत में अगर आप देखें तो जो नॉर्थ वाला पार्ट है उसमें ये शैली विकसित होती है क्लासिकल म्यूजिक से ही, और कर्नाटक शैली जो है ये दक्षिण वाले पार्ट में डेवलप होती है। इसके अतिरिक्त अगर हम इंडियन म्यूजिक को डिवाइड ही करना चाहते हैं तो एक फोल्क म्यूजिक हो सकता है, हालांकि ये उससे डिफरेंट नहीं है, ये सब जो है ये क्लासिकल म्यूजिक से ही पैदा हुए हैं, लेकिन आप यहाँ क्लासिफिकेशन कर रहे हैं तो अलग-अलग कर लीजिए। इसके बाद दोनों का फ्यूज़न हो जाता है, दोनों को मिक्स कर दिया जाता है, तो ये फ्यूज़ होकर क्या बन जाते हैं, इसमें सुगम संगीत होता है, मतलब इसको रविंद्र संगीत भी कहा जाता है। इसके अलावा हवेली संगीत आप देख रहे हैं, ये गण संगीत के तौर पे देखा जाता है, ये गाना संगीत नहीं है बल्कि गण संगीत। मॉडर्न म्यूजिक भी इसी में क्लासिफिकेशन में आ जाता है, जो आधुनिक हम लोग आजकल देख रहे हैं वो संगीत नहीं है, संगीत के नाम पे कलंक है, लेकिन फिर भी मॉडर्न में आता है। तो उसमें रॉक म्यूजिक है, पॉप म्यूजिक, ब्लू म्यूजिक और भी बहुत सारे येलो और वाइट म्यूजिक आ गए हैं, रैपर आ गए हैं जिसमें लगता ही नहीं है कि वो म्यूजिक है। इसके अलावा ट्रांस म्यूजिक है जिसमें कि जैज़ म्यूजिक है। इसके अलावा आप साइकेडेलिक जो शैली है उसको भी देखते हैं। तो ये सारे स्टाइल जो है उनको याद रखिएगा। अब चलते हैं, सबसे पहले क्लासिकल म्यूजिक को देख लेते हैं। और जैसा कि पीछे हमने देखा इसके दो पार्ट थे, एक तो हिंदुस्तानी म्यूजिक था, दूसरा कर्नाटक म्यूजिक था। तो हिंदुस्तानी जो म्यूजिक है ये भारत के नॉर्थ वाले पार्ट में इसकी प्रैक्टिस की जाती है, मतलब ये प्रचलित है। इसमें दस मुख्य प्रकार के स्टाइल हैं, मतलब दस अलग-अलग स्टाइल्स में इसको, इसकी सिंगिंग की जाती है। हालांकि छोटे बड़े और भी ढेर सारे स्टाइल, लेकिन जो मुख्य आपको जानने चाहिए उसमें ध्रुपद है, धमार है, होरी है, ख्याल है, टप्पा है, चतुरंग है, राग सागर है, तराना है, सरगम है और ठुमरी है। ये कुल मिलाकर कितने हुए? दस हुए। तो ये मुख्य स्टाइल के तौर पे हिंदुस्तानी म्यूजिक में उसकी आधारशिला रखते हैं या उसके पिलर्स हैं। कर्नाटक म्यूजिक की अगर बात करें तो जैसा पीछे कहा गया कि ये दक्षिण वाले हिस्से में पनपा था, वहाँ पहले से मौजूद ये क्लासिकल म्यूजिक ही था, हल्का फुल्का इसमें बदलाव होता है लेकिन इसमें ज़्यादा परिवर्तन नहीं हुआ है, तो इसीलिए ये एक ढर्रे पर चलता है, इसमें बहुत ज़्यादा डाइवर्सिटी नहीं, लेकिन ओरिजिनलिटी है, ये मूल अवस्था में पाया जाता है। अब आप जानते हैं कि दक्कन वाला जो प्लेटू था उसमें डायनेस्टीज ढेर सारी, जैसे चोल, चेर, पांडे आपस में झगड़ा करते थे, लेकिन इन्होंने अपनी सभ्यता को बचा कर रखा था। उसके बाद विजयनगर एम्पायर जो है वो अलग से है, बहमनी साम्राज्य भी था तो उसका प्रभाव कर्नाटक शैली पर पड़ा है, बेशक पड़ा है। अब यहाँ देखते हैं तो पल्लवी शैली है, मतलब ये पल्लवों के, पल्लव डायनेस्टी जो है उसी के नाम से डेवलप हुई है, पल्लवी शैली है। इसके अलावा आप देखें अनुपल्लवी है, चरण है और स्वर कल्पना है। ज़्यादा इसमें डाइवर्सिटी नहीं है तो बहुत ज़्यादा शैलियाँ भी नहीं। चलिए आपको कम याद करना पड़ेगा। और कर्नाटक म्यूजिक में जो मुख्य बाजा होता है, मतलब जिसे हम यूज़ करते हैं, तो वो मृदंग होता है।
वैसे तो कई सारे वाद्य हैं जो कि पारंपरिक हैं, लेकिन उसमें मृदंग का ज़्यादा यूज़ किया जाता है, इसके बिना काम नहीं चलेगा और ये ढोलक जैसा होता है। ढोलक आपने देखी होगी, बिल्कुल वैसा ही होता है, लेकिन इसमें थोड़ा सा आकार में ये अंतर है कि मृदंग लंबा होता है, ढोलक उतनी लंबी नहीं होती है और इसमें जो बजाने वाला पार्ट होता है ना, जहाँ पे आप ताल लगाते हैं, वो बड़ा होता है, उसका डायमीटर ज़्यादा होता है। मृदंग में वो डायमीटर वहाँ पे कम होता है जहाँ पे आपको ठोकना होता है। और इसकी संरचना कुछ ऐसी होती है जिसकी वजह से आप इसे ठोकेंगे तो इससे सुरीली आवाज़, मतलब ढोलक की तुलना में थोड़ी पतली आवाज़ निकलेगी। अब इसमें क्या होता है, मृदंग जो है इसको बजाने के भी अलग-अलग स्टाइल होते हैं। तो मृदंग के साथ जो मुक्त लय में गाया जाने वाला, मतलब इंडिपेंडेंटली उसको गाया जाता है, तो इस प्रकार की अगर ताल होती है उसमें मधुरता तो होती ही है, लेकिन मृदंग के साथ उसको सिर्फ ऐसे ही गा लिया जाता है तो उसको तानम कहा जाता है। तानम आप यहाँ देख सकते हैं, ये वाला, ठीक है, तानम। तानम और रागम के बीच का अंतर आपसे पूछा जा सकता है, तो इसलिए बताया जा रहा है। But those pieces which does not, माफ कीजिएगा, which do not have mridangam are called ragam. बिना मृदंग के भी कभी-कभी गाया जाता है, तो वो एकदम विशुद्ध, जैसे इंडियन आइडल का ऑडिशन नहीं होता है, उसमें वाद्य यंत्र बजते ही नहीं है, बिल्कुल आपको अपनी ओरिजिनल आवाज़ में गाना होता है, तो वो चीज़ यहाँ रागम में होती है। मतलब राग होते हैं, जो इंडियन क्लासिकल म्यूजिक के जितने भी राग हैं वो सब इसमें शामिल होते हैं, लेकिन बाजा नहीं होता है, मृदंग का यूज़ ही नहीं करते। तो दो तरह की स्टाइल है, इसको आप मोटे तौर पे ऐसे समझ सकते हैं कि जिसमें मृदंग इस्तेमाल होता है, साथ में सुरीला संगीत चलता है, वो तानम है, और जिसमें मृदंग का यूज़ ही नहीं किया जाता है किसी भी प्रकार से, उसमें वो जो शैली होती है या वो जो प्रकार होता है उसको रागम कहा जाता है। इसके बाद एक महान व्यक्ति का नाम दिया है जो कि है पुरंदर दास, और पुरंदर दास का यहाँ टाइम पीरियड दिया है, तो इसको आप याद रख सकते हैं। ये 1484 से लेकर 1564 तक है, और is refer to as the पितामह और द फादर या grandfather of the Carnatic music. मतलब कुल मिलाकर ओवरऑल इन्हें कर्नाटक म्यूजिक का पिता कहा जाता है या जनक कहा जाता है। आप इसे ग्रैंडफादर कहिए, फादर कहिए, हैं तो वो फादर ही। ठीक, अब इसके बाद early proponent of Carnatic music जो है उसे देख लेते हैं। इसमें जो वेराइटी है, मतलब लोगों की वेराइटी है, एक तो अन्नमाचार्य है, इनका टाइम पीरियड आप चाहें तो यहाँ स्किप कर सकते हैं क्योंकि वो उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, नाम महत्वपूर्ण है, नाम को ध्यान से देखिएगा और इसे जरा सा जूम कर सकते हैं। ठीक, तो अन्नमाचार्य है। इसके बाद आप देख रहे हैं पुरंदर दास, आपने पीछे ही इन्हें कवर कर लिया है। क्षेत्रैया है, क्षेत्रैया इनका नाम है, नाम अच्छा है। और इसके साथ साथ भक्त रामदास, भक्त रामदासु हैं असल में, इसीलिए यस के बाद यू लगा हुआ है। तो ये लोग जो है ये कर्नाटक म्यूजिक के शुरुआती गायक या शुरुआती जो सृजन करता है उसके तौर पे देखे जाते हैं। अब इसके बाद हम अंतर करेंगे। अंतर किसमें करना है? इंडियन क्लासिकल म्यूजिक की दो ब्रांचेस जो हमने देखी हैं, कर्नाटक म्यूजिक और हिंदुस्तानी शैली, उन दोनों के बीच का हम अंतर पता करेंगे। अब यहाँ पे पॉइंट ऑफ डिफरेंस जो है वो अलग-अलग है।
इस टेबल को ध्यान से देखते हैं और पूरा देखने के लिए थोड़ा छोटा करना ही पड़ेगा। चलिए देखिए, यहाँ देखिए सबसे पहले तो इन्फ्लुएंस, प्रभाव किस चीज़ का पड़ा, क्योंकि यही ज़्यादा मायने रखता है, इसी से परिवर्तन होता भी है और नहीं भी होता है। तो प्रभाव सबसे पहले देखिए हिंदुस्तानी को, अरेबियन इस पे इन्फ्लुएंस दिखाई देता है, पर्शियन इन्फ्लुएंस दिखाई देता है, अफगानी जो इन्फ्लुएंस है वो भी दिखाई देता है। मतलब पश्चिमोत्तर प्रांत जो था वहाँ से जितने हमले भारत पर होते हैं उन सभी जो आक्रमणकारी हैं उनका प्रभाव ये हिंदुस्तानी शैली ग्रहण कर लेती। अब आता है कर्नाटक म्यूजिक का नंबर, तो ये इंडिजीनियस है, मतलब इसमें स्वदेशी रूप ही पाया जाता है। जितना प्रभाव पड़ा है वो आसपास के देशी जो प्रभाव है उसी को देख, लेकर देखा जा सकता है, बाहर से कुछ नहीं पड़ा है, बाहर का इस पर एक रत्ती असर नहीं है। अंदर वाले जितने राजवंश थे, जितनी भी डायनेस्टीज हुई हैं, उनका असर तो पड़ेगा ही, उससे बचा नहीं जा सकता। इसके बाद आप पॉइंट ऑफ डिफरेंस में चले आइए वापस, फ्रीडम देख लीजिए। तो फ्रीडम में अगर देखें तो सुधारने के लिए, मतलब जो हिंदुस्तानी संगीत होता है ना, उसमें करेक्शन के बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं। बार बार करेक्शन हुए हैं, बार बार उसमें मॉडिफिकेशन हुए हैं, बदलाव किए जा सकते हैं। जितनी बार नए आर्टिस्ट आए हैं या जितने बार नए नए म्यूजिशियन पैदा हुए हैं, तो उन्होंने अपनी सुविधा के हिसाब से नए नए राग, ताल ये सब डेवलप किए, या पुराने वाले जो है उसमें कुछ मॉडिफाइड करके नया एक आविष्कार कर दिया है, ऐसा हुआ है। तो इसमें बहुत सारे वेरिएशन के स्कोप्स हैं, ऐसा इसमें दिया हुआ है। लेकिन कर्नाटक म्यूज़िक जो है, चूँकि इसमें ज़्यादा इन्फ्लुएंस बाहर से नहीं पड़ा है, तो इसमें बहुत शैलियाँ नहीं डेवलप हुई हैं या बहुत घराने नहीं डेवलप हुए हैं, और इसका प्रभाव ये है कि लेस स्कोप है इसमें इम्प्रोविज़न का, माफ़ कीजिएगा, वेरिएशन का, मतलब इसमें जो स्कोप है वो बहुत ज़्यादा सीमित है या नहीं के बराबर आप कह सकते हैं, सुधार नहीं कर सकते हैं। और देखिए सब स्टाइल्स, अब सब स्टाइल्स की अगर बात करें तो हिंदुस्तानी शैली जो है ना उसमें ढेर सारे भर भर कर सब स्टाइल्स हैं। जैसे कि कई सारे घराने हैं, आगरा घराना है, लखनऊ घराना है, और भी बहुत सारे हैं, अभी आगे सबको देखेंगे, उनके जो कलाकार हैं उनको भी देखेंगे। तो ये जो सब स्टाइल्स हैं इनका इमरजेंस हुआ और ये जो स्टाइल है इन्हीं के आधार पे घराने बने। अब यहाँ घराने का मतलब वो खानदान और परिवार और कुल की बात नहीं है, यहाँ एक जैसे जो संगीतकार हैं, मतलब जो एक स्टाइल को फॉलो करने वाले म्यूजिशियन हैं या सिंगर्स हैं, उन सबको एक घराने में रख दिया गया क्षेत्र के आधार पे। और जो स्थान होते हैं उनके नाम, नाम के आधार पे इन घरानों का नाम, जैसे लखनऊ घराना, आगरा घराना या और भी दिल्ली घराना या इस तरह के और भी हैं। अब इसके बाद देखिए यहाँ only one particular prescribe style of singing, इसमें सिर्फ एक प्रेस्क्राइब स्टाइल है सिंगिंग का और उसी पर सब लोग चलते हैं। मृदंग है, कुछ निश्चित बाजे हैं जैसे रुद्र वीणा है, वीणा है, इसके अलावा बांसुरी का भी इस्तेमाल करते हैं, तो इन्हीं का यूज़ करेंगे और जो राग है उससे रत्ती भर भी इधर उधर नहीं होंगे। तो थोड़ी सी इसमें रूढ़िवादिता यहाँ पाई जाती है, ये ज़्यादा ट्रेडिशनल है। नीड ऑफ इंस्ट्रूमेंट, अब यहाँ देखिए इंस्ट्रूमेंट कौन कौन से चाहिए होते हैं।
तो जैसा कि म्यूज़िक में यहाँ डाइवर्सिटी है, डिफरेंस है, वैसे ही जो इंस्ट्रूमेंट है उनमें भी डिफरेंस पाया जाएगा। देखिए इंस्ट्रूमेंट जो है वो इक्वली इंपॉर्टेंट होते हैं एज वोकल्स, मतलब आवाज़ के साथ साथ यहाँ यंत्रों का ज़्यादा महत्व होता है। बिना यंत्रों के काम ही नहीं चलेगा जो हिंदुस्तानी शैली है। और आमतौर पे जो हिंदुस्तानी शैली का गंवारू रूप है, वहाँ तो हारमोनियम इतना चिल्लाता है कि गायक की आवाज़ जो है वो नीचे दब जाती है। हारमोनियम की जो आवाज़ है वो ऐसा लगता है कि जो आर्टिस्ट या म्यूजिशियन गा रहा है, वहाँ पे परफॉर्म कर रहा है, उसको चढ़ा रही है, पीछे से नकल कर रही है। तो जो मूल आवाज़ है, जो मूल स्वर है, वो दब जाता है, ऐसा होता है। तो यहाँ पर जोरदार बाजे का प्रचलन है जो हिंदुस्तानी शैली, और कर्नाटक शैली में ऐसा नहीं। वहाँ जो वोकल म्यूजिक है उसको ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी जाती है। आपने पीछे रागम और तानम देखा ना, तो ये मृदंग के साथ भी गाते हैं और मृदंग के बिना भी गाते हैं। तो मृदंग जब बजता है तो वो भी इतना बेहिसाब और उग्र तरीके से नहीं बजाया जाता है कि गायक की आवाज़ उसमें दब जाए। मतलब गायक की आवाज़ हावी रहती है और मृदंग की आवाज़ पीछे पीछे उसे सपोर्ट करती है, उस पर चढ़ती नहीं है। और हिंदुस्तानी शैली की सबसे बड़ी जो दिक्कत है वो यही है कि इसमें बाजे जो है वो आवाज़ के ऊपर हावी हो जाते हैं, और बाजा हटाते तो अधिकतर की आवाज़ किसी काम की नहीं होगी, ये भी है। इसके बाद देखिए रागा, मतलब राग। राग जो है इसमें मुख्य रूप से छः, हिंदुस्तानी शैली में कुल मिलाकर अगर मेजर जो राग हैं उनको देखा जाए तो इनकी संख्या छः है। और इसमें अगर देखा जाए जो कर्नाटक स्टाइल है, तो वैसे तो राग एक ही है, चूँकि शैली इसमें ज़्यादा डाइवर्सिटी नहीं है तो राग कहाँ से डेवलप होंगे, लेकिन मेल मिलाप के लिए जैसे मुख्य राग चल रहा है उसके साथ सुर मिलाने के लिए बहत्तर मेल करता राग हैं जो कि गाए जाते हैं। ठीक है, इसके बाद आगे चलते हैं, और भी चीज़ें इसमें हैं, जैसे कि मेन एम्फेसिस ऑन, अब इसमें जो मेन है वो क्या चीज़ है, मेनली बेस्ड ऑन रागास। जो हिंदुस्तानी शैली है या हिंदुस्तानी स्टाइल है वो रागों पर मेनली बेस है। और इसमें अगर आप चले आए तो मेनली बेस्ड ऑन ताल या ताल, मतलब वही बात है, ताल पर ही आधारित है। जो कर्नाटक शैली है उसका मूल आधार क्या है, उसका बेस है ताल, और जो हिंदुस्तानी शैली है उसका मूल आधार है राग। Association to part of India, मतलब यहाँ पे कौन से पार्ट में कौन सी डेवलप हुई है, तो ये तो रिपीट कर रहा है नॉर्थ इंडिया और साउथ इंडिया, मतलब ये हिंदुस्तानी हो गया और ये कर्नाटक वाला हो गया। ठीक, इसके बाद यहाँ पे आप देख लीजिए commonity commonality between the two, मतलब यहाँ पे जो कॉमन चीज़ें दोनों के बीच में है, इक्वल है या एक जैसी है, वो हम लोग देखेंगे। तो दोनों में जो वाद्य यंत्र है कुछ हद तक समानता रखते हैं, जैसे फ्लूट और वायलिन, ये दोनों में बजाया जाता है, मतलब कर्नाटक शैली का भी अंग है और हिंदुस्तानी शैली का भी अंग है। इसके बाद अब आगे चलते हैं, जो फोल्क म्यूजिक है उसको देख लेते हैं। तो फोल्क म्यूजिक में सबसे पहला है बाउल, ठीक, और ये जो बाउल है ये कोई कटोरा नहीं है, बल्कि ये सिर्फ संगीत का एक प्रकार तक नहीं है। कहने का तात्पर्य ये है कि not only type of music but a Bengali religious sect, ये बंगाल का एक रिलीजियस सेक्ट भी है, उसी के नाम के आधार पे, मतलब जो संप्रदाय या सेक्ट था उसका नाम बाउल था और उसी के नाम के आधार पे ये जो फोल्क म्यूजिक है इसका भी नाम बाउल रख दिया गया, क्योंकि उन्हीं के द्वारा गायन होता था इसका।
इसके बाद जो अगली शैली है वो वनावन है। यहाँ ठीक आप नीचे देख रहे हैं, जम्मू कश्मीर इसका राज्य के तौर पे आप देख सकते हैं जहाँ ये प्रचलित है। ये सब फोल्क म्यूजिक है, ये ध्यान दीजिएगा। इसके बाद अगली कौन सी है? ये पंडवानी है। ठीक नीचे आप इसी क्रम में एक लगातार इसे देखेंगे, ये इसे बड़ा किया जा सकता है लेकिन एक हद तक ही बड़ा कर सकते हैं। चलिए, तो पंडवानी जो शैली है इसका विकास कहाँ पे हुआ था? ये छत्तीसगढ़ स्टेट की है मूल रूप से, और सबसे जो इसके फेमस आर्टिस्ट हैं या कलाकार हैं उसमें छत्तीसगढ़ की तीजन बाई का नाम आप सुनते हैं। संगीत के क्षेत्र में इनका जो रोल है वो काफ़ी बड़ा है। पद्मश्री इन्हें दिया जा चुका है, पद्म भूषण दिया जा चुका है, पद्म विभूषण, उसकी जो तारीखें हैं उसे आप देख सकते हैं चाहें तो। हालांकि इतना डेट रट्टा मारने की आवश्यकता नहीं है, बस इतना पता होना चाहिए कि क्या-क्या पुरस्कार इन्हें दिए गए। तो पद्म विभूषण से सम्मानित किया जा चुका है। इसके अलावा आप देख रहे हैं आल्हा, तो ये एमपी का है, मतलब मध्य प्रदेश का है। आल्हा और उदल ये दो वीर योद्धा थे, भाई थे, और ये युद्ध में लड़ते हुए शहीद होते हैं। तो ऐसा माना जाता है कि वहाँ जो सतना और मैहर वाला क्षेत्र है, मैहर में शारदा देवी का मंदिर है, ढेर सारी सीढ़ियाँ हैं, आप गए होंगे हो सकता है। तो वहाँ पर वो रोज़ सुबह के समय पूजा करने के लिए आते हैं, ऐसी मान्यता है। खैर, तो आल्हा की काफ़ी वहाँ मतलब मांग होती है और काफ़ी लोकप्रियता होती है। ये एक संगीत की विधा, मतलब एक म्यूजिक का प्रकार, मध्य प्रदेश क्षेत्र है। इसके बाद पनिहारी, ये राजस्थान का है और इसको जो पानी भरने जाने वाली महिलाएं होती थी वो गाती थी और वहीं से ये प्रचलन में आया। राजस्थान एक सूखा क्षेत्र है, इसके ज़्यादातर इलाके वर्षा प्रभावित नहीं है, वहाँ पे सूखापन रहता है, इसीलिए मरुस्थल भी है, ये भी बात है। तो यहाँ पानी की किल्लत होती है, दूर दूर जाकर पानी ले आना पड़ता था। अब आज के समय की बात नहीं हो रही है, ये पुराने समय की बात है जब ये डेवलप हुआ था। तो औरतें ये काम करती थी, जो घर के मर्द होते थे वो दूसरे काम के लिए जाते थे, मतलब बाहर कमाने खाने के लिए। जो महिलाएं होती थी वो घरेलू काम करती थी, तो उसमें पानी भरना भी होता था। तो वो ढेर सारे मटके अपने सिर पर लाद कर ले जाती थी, एक मटका नहीं होता था, मतलब एक बड़ा मटका वो सिर पर रखती थी, उसके बाद एक छोटा मटका, उससे छोटा मटका उसके ऊपर, आपने चित्र में देखा होगा। और वो एकदम बढ़िया घूंघट काट कर और उसे सिर पर रखकर उसी रेतीले रेगिस्तान में चलकर वहाँ तक जाती थी जहाँ पानी मिल सकता है। बावड़ियाँ होती थी या घड़सीसर होते थे, वहाँ जाके पानी भरती थी। घड़सीसर जो होता है ना, वहाँ पानी रिस कर जाता है। वर्षा के जल को इकट्ठा करके एक जगह नमी बनाते हैं, वहाँ से पानी रिस कर एक गड्ढे में इकट्ठा होता है, साफ पानी होता है, क्योंकि जो सॉइल होती है वो उसे प्यूरिफाई कर देती है, तो वो भी पीने के लिए इस्तेमाल होता है। अगर वाटर मैनेजमेंट आपको देखना है तो राजस्थान में चले जाइए, वहाँ बेहतर दिखाई देगा। तो कुल मिलाकर ये जो पनिहारी है वो उन्हीं महिलाओं के द्वारा गाया जाता था। चूंकि दूरी ज़्यादा होती थी, तपता रेगिस्तान होता था, तो वो मन बहलाने के लिए झुंड में जाती थी और गाना गाती थी। इसके बाद ओवी है, ठीक, तो ओवी जो है ये महाराष्ट्र और गोवा, मतलब कोंकण वाला पूरा इलाका जो तट है ना, वहाँ ये प्रचलित था। इसके बाद पई सांग है, पई गीत, गीत या पई सॉन्ग इसको कहा जाता है, तो ये मध्य प्रदेश का है। लावड़ी आप ठीक नीचे देख रहे हैं, तो ये लावड़ी जो है ये महाराष्ट्र का है। मांड जो है ये राजस्थान का है, मांड जो है ये भी राजस्थान का है। और ये किस अवसर पर गाया जाता था? तो दीवारों पर मांडना गोदते समय इसको गाया जाता था।
जो मिट्टी की कच्ची दीवारें होती थी उनको सुंदर बनाने के लिए और विशेष रूप से मांगलिक अवसरों पर जो घर की महिलाएँ होती थी वो सफ़ेद चूने से और गेरू को लेकर, मतलब गेरू और चूने का दो रंग हो गया ना, गेरुआ और चूने का वाइट कलर, तो दोनों को मिक्स करके वो चित्रकारी करती थी, बड़े सुंदर सुंदर वो डिज़ाइन उस पर बनाती थी। तो इसको मांडना कहा जाता था। तो ये मांड गीत जो है वो उसी अवसर पर गाया जाता था। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न को देखते हैं। यहाँ रास या डांडिया रास को आप देख रहे हैं तो ये गुजरात का है, इसमें बताने की भी ज़रूरत नहीं थी, इसे हाँ बड़ा कर सकते हैं। इसके बाद जो अगला है, यहाँ आप ठीक से आप देख सकते हैं, जो अगला है वो पोडा है या पोआडा इसको कहा जाता है, महाराष्ट्र का है। इसके अतिरिक्त इसमें खोंगजम पर्व है या खोंगजम फेस्टिवल आप कह सकते हैं, ये मणिपुर का है। ये खोंगजम पर्व के अवसर पर गाया जाने वाला फोल्क म्यूजिक है, तो उसमें आप जोड़ कर देख लीजिएगा। मणिपुर क्षेत्र है, कुल मिलाकर क्षेत्र महत्वपूर्ण है, पूछा जाता है कि ये वाला कहाँ का है। इसके साथ भावगीत आप देख रहे हैं तो भावगीत का जो क्षेत्र है वो कर्नाटक और महाराष्ट्र दोनों में दिखाई देता है, दोनों में इसके अंश ज़्यादा दिखाई देते हैं। मांडो जो है वो गोवा का है और इसके अतिरिक्त यहाँ कोल्लानू, कोल्लानू या कोट्टालम, ठीक है, कोलाटम कहा जाता है असल में। इसके दो नाम हैं या दो से ज़्यादा भी प्रोनाउंसिएशन इसके होते हैं। तो कोल्लानू यहाँ आप देख रहे हैं और कोलाटम है, ये आंध्र प्रदेश का है दोनों, चाहे आप जिस नाम से प्रोनाउंस कीजिए, ठीक। बिहू सॉन्ग और टोकरी सॉन्ग जो है ये असम का है, यहाँ ठीक नीचे आप यहाँ पर देख रहे हैं। इसके बाद ये देखिए ये क्या चीज़ है, ये असल में माडिगा दप्पू और मालाजी मिदिका है। थोड़े से नाम विचित्र हैं तो इसे आप प्रोनाउंस कर सकते हैं, मालाजी मिदिका या मालाजी मिदिका, ये अलग अलग है। और इनका प्रचलन कहाँ पर है, ये आंध्र के हैं, ठीक, आंध्र प्रदेश। इसके नीचे आप भावगीत को फिर से एक बार देख रहे हैं और उसके साथ कुछ और नाम भी जुड़े हुए हैं, जैसे कि दोल्लू कुनीता है, इसके अलावा वीर गेस है, ये सब कर्नाटक के हैं। भावगीत वैसे आपने पीछे देखा था कि महाराष्ट्र और कर्नाटक दोनों में प्रचलित था, लेकिन इसमें और जो दो प्रकार लिखे हुए हैं फोल्क म्यूजिक के, वो कर्नाटक क्षेत्र के हैं, जिसमें कि दोल्लू कुनीता है और इसके साथ वीर गेस। इसके बाद नाटूपुरा पट्टू को आप ठीक नीचे देख रहे हैं, बहुत ही बेहतरीन नाम है, ये आराम से याद हो जाएंगे, विचित्र जो होता है ना वो जल्दी याद होता है। तो ये नातुपुरा पट्टू जो है ये तमिलनाडु का है। इसके बाद भटियाली और यदुगान देख रहे हैं, ये पश्चिम बंगाल का है। भटियाली और यदुगान कहाँ का है, ये पश्चिम बंगाल का है। और पुलैया है या पुलाया आप कह लीजिए, और परैया, ये दो है, ये केरला के हैं। ठीक नीचे आप देख रहे हैं राऊ चम्बुंग है, ये नीचे वाला नाम देखिएगा, राऊ चम्बुंग है। इसके अलावा जादूनी है और साथ में एक और है रेश खगरा, ठीक, ये नीचे रेश खगरा, ये सब कहाँ के हैं, ये केरल के, केरल क्षेत्र के हैं। लेकिन रुकिए, यहाँ जरा सा करेक्शन कर लीजिएगा, ये जो आपको फोल्क म्यूजिक दिखाई दे रहा है ये असल में केरल का नहीं है, ये पूर्वोत्तर का है, मतलब नॉर्थ ईस्ट का है। त्रिपुरा में इसको प्रचलित किया गया है, मतलब त्रिपुरा में इसका प्रचलन है। तो यहाँ पे आप केरल की जगह पे क्या लिखेंगे, त्रिपुरा लिखेंगे, ठीक। इसके बाद अगला वाला देखते हैं, अगला वाला बारई या नियोगा, मतलब दो अलग अलग है, ये अरुणाचल प्रदेश वाले हिस्से में प्रचलित है। तो ये वाला त्रिपुरा होगा और नीचे वाला अरुणाचल, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आगे हमें देखना है कुछ और जो लोक संगीत हैं, जिसमें कि अदर इंपॉर्टेंट फोल्क म्यूजिक के तौर पे आप इन्हें देख रहे हैं। देखिए इसमें नाम दिया है, स्टेट ऑफ ओरिजिन दिया हुआ है और मेजर जो इसके थीम्स हैं वो दे रखे हैं कि मतलब किस अवसर पे उसे गाया जाता है या क्या उसमें मोटिव होता है, क्या संदेश होता है, ये सब चीज़ें। सबसे पहला आप देख रहे हैं सोहर। तो ये जो सोहर है ये बिहार क्षेत्र में प्रचलित है, लेकिन पूर्वी उत्तर प्रदेश में भी इसका प्रचलन दिखाई देता है। बच्चों के जन्म के अवसर पे इसे गाया जाता है, मतलब लड़के का जन्म होता है तो इसे गाया जाता है, ठीक, लड़कियों के जन्म पे सोहर नहीं गाया जाता है, ये एक बुरी परंपरा है। इसके बाद जिकिर। जिकिर क्या चीज़ है? ये असम में प्रचलित है, मतलब इसका स्टेट ऑफ ओरिजिन क्या है? असम है। और इसमें इस्लाम की जितनी भी शिक्षाएं होती हैं, इस्लामिक टीचिंग्स होती हैं, उसको प्रचलित किया जाता है या उसका यहाँ पे गायन किया जाता है, उन्हें बताने का प्रयास किया जाता है। अगला जो है वो जा जिन जा है और ये अरुणाचल का है। संग ड्यूरिंग मैरिजेस, मतलब विवाह के अवसर पे इसका गायन किया जाता है। इसके बाद यहाँ आप नियोगा को देख रहे हैं, ये असल में इयोगे है, ठीक है, यहाँ पे नियोगे करके दिया हुआ है, इयोगे इसका नाम है और ये अरुणाचल का है। इसमें भी विवाह समारोह का ही पूरा जिक्र होता है, मतलब किसी शादी ब्याह के अवसर पे इसे गाते हैं। इसके बाद अगला है हिली मल्यू, यहाँ ठीक नीचे यहाँ देख रहे हैं आप, और ये हिली मल्यू है नागालैंड का। नागालैंड में ये नृत्य संगीत के तौर पे देखा जाता है, मतलब गाते भी हैं और नाचते भी हैं, डांस के साथ इसको प्रदर्शित करते हैं। अगला है इसमें न्यूलू, न्यूल्यू कहा जाता है इसे, एक्चुअली इसका जो प्रोनाउंसिएशन है थोड़ा टेढ़ा है, तो ये जो न्यूल्यू है ये भी नागालैंड का है। इस प्रकार के जो है ना ये नागालैंड वाले हैं। और इसमें इसका अवसर क्या है? Songs about legends and myth, मतलब जो वीर योद्धा होते हैं, किंवदंतियाँ उनके बारे में होती हैं, बड़ी बड़ी कहानियाँ होती हैं और बहुत सारे मिथक होते हैं, उस पर ये गाया जाता है। तो लोक कथाओं पर ये प्रचलित होता है। इसके अतिरिक्त और भी है, जैसे हेरेल्यू आप देख रहे हैं यहाँ ठीक नीचे, ये भी नागालैंड का है। वार सॉन्ग है, मतलब युद्ध गीत के तौर पे इसे प्रचलित किया गया है। और हेकाइल्यू है, ये भी नागालैंड का है। इस प्रकार के जो ल्यू ल्यू करके है ना, ये नागालैंड के हैं, आप आराम से पकड़ सकते हैं। और इसे कहा जा, इसका जो मतलब सॉन्ग या आप कह सकते हैं कि इसे संग किया जाता है ऑन सेल्फ, मतलब ये अकेले गाया जाता है, अपने विषय में गाया जाता है और एक ही व्यक्ति इसको प्रदर्शित करता है, दोनों इसकी खासियत होती है। मंच पर एक गायक आएगा, वही अपना नृत्य का भी प्रदर्शन करेगा, गाएगा भी और अपने बारे में बताता है, एक तरह से आप इंट्रो कह सकते हैं। इसके अतिरिक्त नीचे आप देख रहे हैं डोली कुनीथा, इसे ड्रम डांस भी कहा जाता है, कर्नाटक का है और नेम्ड आफ्टर डोलू, मतलब डोलू नाम के नाम का जो म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है उसी के नाम पे इसका नाम रखा गया है। और कुरुबा नाम का एक ट्राइब होती है या समुदाय आप कह सकते हैं, जिसके द्वारा इसे पेश किया जाता है। इसके नीचे आप नाट्टूपुरा पट्टू को देख रहे हैं, ये है ना तमिलनाडु में है, consist of village folk music and city folk music, मतलब इसमें आप ग्राम लोक संगीत और जो सिटी वाला है मतलब नगर लोक संगीत है, दोनों को मिक्स करके देखते हैं। पाला और दसकठिया को देख लीजिए, ये उड़ीसा का है यहाँ पे, और इसमें जो धार्मिक गीत होते हैं या धर्म आधारित गीत होते हैं उनको गाया जाता है। रिलीजियस नेचर का ये टोटली होता है, इसमें कोई ज़्यादा परिवर्तन नहीं है।
इसके नीचे आप देख लीजिए मंगनियार का गीत है। तो ये जो मंगनियार गीत है ये उत्तर पश्चिमी भारत में जो दरवेश होते हैं, मतलब द्वार द्वार जाकर भिक्षा मांगते हैं, फकीर टाइप के अलमस्त औघड़ होते हैं, तो वो लोग गाते हैं। इसके बाद नीचे आप देख लीजिए धाड़ी है, धाड़ी इसको कहा जाता है, ये पंजाब का है और इसमें भी वीरता का ही अंश होता है, मतलब जो बहादुर योद्धा होते हैं उनकी ब्रेवरी को यहाँ पे शो किया जाता है। बसंत गीत है, ये गढ़वाल और गढ़वाल जो उत्तराखंड वाला क्षेत्र है, मतलब टिहरी गढ़वाल हिमाचल में भी प्रचलित है, तो इसलिए इसमें कई सारे क्षेत्र आकर जुड़ जाते हैं। तो इस प्रकार के जो हिमालयन स्टेट है वहाँ पे बसंत पंचमी के फेस्टिवल के तौर पे इसको पेश किया जाता है, क्योंकि उस समय वहाँ ठंडक कम होती है, ठंडक धीरे धीरे कम हो रही होती है और जो पहाड़ी फूल हैं वो खिल जाते हैं, घाटियाँ एकदम रंग बिरंगी हो जाती हैं, काफ़ी खुशनुमा मौसम होता है, तो उसके अवसर पे इसे पेश किया जाता है। इसके बाद विल्लू पट्टू है, ये तमिलनाडु का है, यहाँ आप देख सकते हैं। इसमें रिलीजियस इसका नेचर होता है और कॉन्क्वेस्ट ऑफ गुड और गुड ओवर इविल, मतलब जो बुराई है उसके ऊपर अच्छाई की विजय को इसमें दिखाया जाता है। तो ये चीज़ें जो है जितने भी वीरता वाले आप ब्रेवरी सॉन्ग्स देखेंगे वो सभी में दिखाई देंगी। इसके नीचे आप देखिए और भी चीज़ें, जैसे सुकर के बियाह, ठीक, सुकर के बियाह, ये थोड़ा सा विचित्र नाम है, बिहार में इसको प्रचलित किया गया है। सेलिब्रेटिंग लव बिटवीन कॉस्मोलॉजिकल डाइटीज, ये जो कॉस्मोलॉजिकल डाइटीज हैं इसमें शुक्र का नाम आता है और बृहस्पति का नाम आता है, ठीक। तो इनके बीच में प्रेम संबंध को यहाँ दर्शाया गया। अभी थोड़ा सा विचित्र है क्योंकि दोनों पुरुष हैं। शुक्राचार्य जो है ये दैत्य गुरु हैं, मतलब देवताओं के ये माफ़ कीजिएगा दैत्यों के गुरु थे, और देवगुरु बृहस्पति थे, मतलब वो देवताओं के गुरु थे, तो ये दोनों जने पुरुष हैं। और यहाँ जो दे दिया है ना, मतलब दोनों के बीच में आकर्षण, तो शुक्र के ब्याह मतलब शुक्र का विवाह। खैर इसके बाद आगे चलते हैं, अगला वाला देख लेते हैं। ये क्या है? ये आपका सैकुती जाई है, इसको सैकुती जाई कहा जाता है, मिजोरम में प्रचलित है। इसमें भी वही ब्रेवरी सॉन्ग है। इसके अलावा शिकारी जो हंटर्स हैं उनकी प्रशंसा में काफ़ी गीत गाए गए कि बड़े-बड़े पशुओं को जो बेजुबान जानवर थे उनको मार गिराया, ये भी खुशी की बात होती थी। अच्छा, अब इसके बाद आगे चलते हैं। यहाँ देखिए ये एक और नृत्य आपको दिखाई दे रहा है, मतलब ये सॉन्ग और जो डांस है उसका मिक्सचर कहा जा सकता है। लाई हाराउबा ईशी इसको कहा जाता है, इसका नाम देख रहे हैं, लाई हाराउबा ईशी, और ये प्रचलित है मणिपुर में। अब इसमें क्या होता है, तो इसमें लाई हारोबा नाम का एक फेस्टिवल होता है जिसमें कि मैतेई ट्राइब के लोग होते हैं, मैतेई ट्राइब है वहाँ की छोटी सी, तो उन लोगों के द्वारा इसको गाया जाता है। और एक रिलीजन है जिससे कि ये लोग बिलोंग करते हैं, उस रिलीजन का नाम है सनामही, जिसे कि आप यहाँ पर देख रहे हैं, ठीक। अगले वाले को देखते हैं, ये वीरागासे है और कर्नाटक में प्रचलित है। दशहरे का जो लोग जुलूस निकालते हैं उसमें इसको गाते हैं। छकरी जो है ये कश्मीर का है। परी कथाएं, फेरी टेल्स, इसमें फैंटेसी पूरी भर भर कर होती है। लव स्टोरी का जिक्र किया जाता है, मतलब कोई प्रेम कथा है उसको गा कर बताते हैं। इसके अतिरिक्त भूत गीत है, ये भूर गीत या भूत गीत आप कह सकते हैं।
और इसके अतिरिक्त खूबा केशोई है। तो सबसे पहले भूत गीत को देख लेते हैं जो कि यहाँ पे है, इसको भूत सॉन्ग कहा गया है। ये केरल में प्रचलित है और इसमें वही जो इविल हैं और घोस्ट हैं उनके अगेंस्ट जो वीर योद्धा हैं या महापुरुष हैं उनकी विजय को दर्शाया गया है। इसके अलावा खूबा केशई को आप देख रहे हैं तो ये मणिपुर का है, ठीक नीचे आप देख सकते हैं। A song accompanied entirely by clapping, मतलब इसमें तालियों की जो थाप होती है उसी की तर्ज पे इसको गाया जाता है। इसमें और कोई बाजा नहीं बजता है, मतलब कलाकार गाते हैं और तालियां बजाई जाती हैं उसी लय पे। झूमर ये आप देख लीजिए, और ये जो झूमर है ये ईस्टर्न स्टेट में प्रचलित है, मतलब पूर्वोत्तर राज्यों में। असम की जो चाय उगाने वाली जनजातियां और चाय के बागानों में काम करने वाले लोग होते हैं उनके द्वारा पेश किया जाता है। बोर गीत जो है ये असम का है और इनिशियली कंपोज्ड बाय शंकर देव। इसे प्रारंभिक तौर पे जो शंकर देव हैं उनके द्वारा और माधव देव हैं उनके द्वारा फिफ्टीन सेंचुरी के आसपास कंपोजिशन इसका होता है। पंद्रहवीं से लेकर सोलहवीं शताब्दी वही इसके जन्म का समय है। और इसके बाद ये प्रचलित हो जाता है, मतलब इसमें रिलीजन का कनेक्शन है ना, ये लोग रिलीजियस लोग थे, मतलब संत थे, तो एक शरण धर्म से इसका कनेक्शन है। यहाँ हमने बोर गीत को देखा, कुल मिलाकर आप क्षेत्र याद रखिएगा असम। इसके बाद अगला है झोरी। झोरी या झूरी इसको कहा जाता है, दोनों प्रोनाउंसिएशन है। ये हिमाचल प्रदेश का है और this song celebrate the extra marital romance, मतलब इसमें जो अतिरिक्त वैवाहिक रोमांस है उसका जश्न मनाया जाता है। तो ये चीज़ें हमने देखी। अब इसके बाद देखना है घरानों को, जो कि हिंदुस्तानी शैली की मुख्य विशेषताओं के तौर पे देखे जाते हैं। तो म्यूजिक घरानाज, अब ये जो घरानाज है इसमें आपको एक तरफ घरानों के नाम दिखाई देंगे और दूसरी तरफ उससे रिलेटेड जो पर्सनालिटीज़ हैं वो दिखाई देंगी, और यही इंपॉर्टेंट है। यहाँ पूछा जाता है कि कौन सी पर्सनालिटी जो है वो किस घराने से बिलोंग करती है, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन में ऐसा ही पूछा जाता है। तो ऊपर दिया है ग्वालियर घराना, वहीं से स्टार्ट करते हैं। अब ये जो ग्वालियर घराना है इसका शुरुआत होती है नत्थन पीर बख्श से। यहाँ आप इनके नाम को देख रहे हैं। नत्थन पीर बख्श का जो समय है वो अठारहवीं मतलब एटीन एडी के आसपास का है। अब इसमें जो घराना है इसमें ख्याल, मतलब ख्याल जो शैली है गायन की वो सबसे ज़्यादा प्रचलित है। हिंदुस्तानी स्टाइल में आपने देखा था ख्याल था, ध्रुपद था, धमार था, तो उसमें से जो ख्याल स्टाइल है वो यहाँ पर फेमस है। और इसमें अगर देखा जाए तो लखनऊ घराने से ही ये जन्म लिया हुआ है। ग्वालियर घराना अलग से नहीं है, ये लखनऊ घराने से ही बाहर निकला हुआ है। इसमें जो प्रसिद्ध कलाकार हैं उस आप नाम देख लीजिए, गुलाम रसूल हैं, हद्दू खां हैं, इसके अलावा नत्थू खां तो थे ही, यहाँ आपने देखा, और हस्सू खां थे, यहाँ बीच में आप देख सकते हैं। मेहदी हसन खां हैं, मेहदी हुसैन खां हैं असल में ये यहाँ पर। और पंडित दीक्षित हैं, पंडित बाला गुरु हैं, पंडित जोशी हैं, पंडित बुआ इलंचीकरण जी हैं, ये अलग अलग नाम है, ठीक है। बुआ इलंचीकरण जी जी कर इन्हें कहा जाता है असल में, ये थोड़ा सा विचित्र नाम। इसके बाद बन्ने खां हैं, बन्ने खां पंजाबी, पंजाबी इनकी टाइटल थी। इनायत हुसैन खां हैं और विष्णु पलुस्कर जी भी हैं, इनके नाम को आपने कई बार देखा होगा। तो ये सब लोग जितने भी यहाँ देख रहे हैं आप, ये ग्वालियर घराने से बिलोंग करते हैं। इनके ठीक नीचे आगरा घराना है, तो इसमें आपको देखना ओवरऑल क्या है, ज़्यादा इसमें पढ़ना नहीं है कि इतना सारा डाटा है सब याद करना है, वो बात नहीं है।
आपको सिर्फ इतना याद रखना है कि इसमें मेन स्टाइल क्या है। तो मेन स्टाइल इसका है ख्याल का गायन। ख्याल गायन के लिए जो ग्वालियर घराना है वो फेमस है और ये लखनऊ घराने से निकला हुआ है, आपको ये पता रहना चाहिए। किसने इजाद किया है वो पता रहना चाहिए और दो चार जो महत्वपूर्ण इसमें से कलाकार हैं उनके नाम देख लीजिएगा, इतना पर्याप्त है। इसके बाद आगरा घराने को देखते हैं। तो आगरा घराना जो है ये मूल रूप से ध्रुपद और धमार गायक जो है उनसे भरा पड़ा है, मतलब वो जो सिंगर है वो यहाँ पे ढेर सारे हैं। आगरा घराने की गायकी के प्रवर्तक जो है वो हाजी सुजान खां हैं और इनके, इनके बारे में अगर देखें तो अलख दास के ये बेटे थे। ठीक, तो सुजान खां से इसका जन्म हुआ माना जाता है और ये बहुत अच्छा ध्रुपद गाते थे। ध्रुपद और धमार में ये मास्टरी किए हुए थे। हाजी सुजान खां जो थे इन्हें ध्रुपद धमार शैलियों का अभी भी जो नॉर्थ इंडिया वाला पार्ट है वहाँ स्पेशलिस्ट माना जाता है। अब इसमें जो प्रसिद्ध गायक हैं उसमें आप नाम देख लीजिएगा, नाम महत्वपूर्ण है, हाजी सुजान खां है। इसके अतिरिक्त गुलाम अब्बास खां है। हाजी सुजान खां का तो, का तो नाम तो जो है वो पहले ही रहेगा क्योंकि इन्होंने ही ईजाद किया था। इसके अलावा गुलाम अब्बास खां को आप याद रख सकते हैं, कल्लन खां को याद रख सकते हैं, नत्थन खां हैं, इसके अलावा उस्ताद फैयाज़ खां हैं, ये सब लोग यहाँ पर शामिल हैं। अगले वाले को देखते हैं, ये नाम आपको नीचे दिखाई दे रहा है, देखिए गुलाम अब्बास खां हैं, कल्लन खां हैं, नत्थन खां हैं और उस्ताद फैयाज़ खां हैं। अगले वाले घराने को देख लेते हैं जो कि दिल्ली घराना है और दिल्ली घराने में जो प्रसिद्ध गायक हैं उसमें मोहम्मद शाह रंगीला आपको दिखाई दे रहे हैं। ये मोहम्मद शाह रंगीला वो मुगल शासक नहीं है, ठीक। इसके बाद देखते हैं यहाँ नियामत खां को, सदारंग इन्हें कहा जाता है असल में। देखिए जब कोई गायक अपना गायकी वाला काम शुरू करता है और थोड़ा फेमस हो जाता है तो वो अपना एक उपनाम निक नेम रख देता है, तो वो निक नेम आप यहाँ देख रहे हैं। इसके नीचे फिरोज़ खां आप देख सकते हैं यहाँ पे, और इन्हें अदारंग कहा जाता था। तानरस खां है, मियाँ अल्लाह बख्श हैं, उमर खां है, नन्हे खां हैं, संगी खां, संगी खां हैं। इसके अलावा सम्मन खां हैं, बुंदू खां हैं, उस्ताद चांद खां हैं। इस प्रकार के जो खान साहब लोग हैं वो यहाँ पे दिल्ली घराने से बिलोंग करते हैं। किराना घराना, अब ये जो किराना घराना है इसमें अगर आप नाम देखें तो बीनकार उस्ताद बंदे अली खां का नाम आता है, ये बीन बजाते हैं। बेहरे वहीद खां, वहीद खां का नाम आता है, उस्ताद अब्दुल करीम खां का नाम आता है। इसके अलावा हैदर खां का नाम आता है, ये क्रम से चल रहा है, आप ध्यान से देख सकते हैं। हीराबाई बरोदकर का नाम आता है। इसके अतिरिक्त सुरेश बाबू माने हैं, रोशन आरा बेगम हैं, उस्ताद रज्जब अली खां हैं, पंडित सवाई गंधर्व हैं, गंगूभाई हंगल हैं और वासवराज जी हैं, पंडित वासवराज जी राजगुरु इन्हें कहा जाता है। श्रीकांत देश पांडे हैं, ये आप क्रम से देख रहे हैं। और यहाँ उस्ताद अमीर खां हैं, प्रभा अत्रे हैं, भीमसेन जोशी भी इसी में शामिल हैं। तो कुछ जो प्रचलित नाम है उन्हें आप याद रख सकते हैं। अब्दुल वहीद खां हैं, नायक गोपाल हैं, ये सब जो है ये किराना घराने से बिलोंग करते हैं। इसके नीचे आप देखिए अल्लादिया खां का घराना, ये किसी जगह के नाम से नहीं बल्कि व्यक्ति के नाम से है। तो इसमें आपको ये पहचानने में आसानी है कि किसने इसको ईजाद किया था या शुरू किया था। अल्लादिया खां के द्वारा ये शुरू होता है, इसकी नींव डाली जाती है।
इसके अतिरिक्त इसमें जो अन्य गायक या संगीतकार हैं तो केसरबाई केरकर का नाम आता है, मोधुबाई कुर्डीकर हैं, शंकर राव सरनाइक हैं और किशोरी अमोड़कर हैं। इन व्यक्तियों का मतलब महान हस्तियों के नाम इसमें शामिल है। जयपुर घराना आप ठीक नीचे यहाँ पर देखिए, ये वाला छोटा सा है। इसमें अगर जो प्रसिद्ध कलाकार हैं मतलब संबंधित व्यक्तित्व हैं, उन्हें देखना चाहें तो सांवल खां है, ये देखिए। इसके अलावा रज्जब अली खां है, ये कुछ मिलते जुलते नाम भी हो सकते हैं, जैसे दो घराने के जो व्यक्ति हैं उनके नाम आपस में मिल सकते हैं, तो उससे कंफ्यूज नहीं होना है। इसके बाद इसमें केसरबाई, माफ़ कीजिएगा, रजब अली खां है, मुशर्रफ खां है, मोहसिन खां है, जमालुद्दीन खां है और अब्दुल अजीज़ खां है। ये एक क्रम से है, जमालुद्दीन खां है, अब्दुल अजीज़ खां है और मोहसिन खां है, इसके अलावा मुशर्रफ खां है, ये सब नाम है जो कि जयपुर घराने से बिलोंग करते हैं। पटियाला घराना को देख लेते हैं, इसमें अल्लाह बख्श खां को आप देख रहे हैं, अली बख्श हैं ये असल में, अली बख्श खां है और इसके अलावा बड़े फतेह अली खां हैं। ये दो लोग जो हैं इसमें मुख्य हैं, ठीक है। इन्होंने इसको ओरिजिनेट ओरिजिनेट किया था, इसीलिए इन्हें ओरिजिनेटर माना जाता है पटियाला घराने का। और बड़े गुलाम अली खां साहब जो हैं वो इस घराने से बिलोंग करते हैं, तो पटियाला घराने में आप इनके जो जन्मदाता हैं उनके नाम याद रख सकते हैं। बनारस घराना, अब ये जो बनारस घराना है एट प्रेजेंट पंडित राजन साजन मिश्रा और श्रीमती गिरजा देवी etcetera are are the representative artist of this gharana. मतलब इसमें अगर रिप्रेजेंटेटिव आर्टिस्ट के तौर पे देखें तो कुछ लोगों के नाम आते हैं, जैसे राजन साजन है और गिरजा देवी हैं। अब यहाँ पे प्रेजेंट कहाँ है तो उसमें से कुछ जने का स्वर्गवास भी हो, हो गया हो सकता है, तो उसे आप अपडेट कर सकते हैं। फिलहाल बनारस घराना जो है ये एक काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट घराने के तौर पे देखा जाता है, क्योंकि इसमें बहुत सारी शैलियों का हम मिक्सचर देखते हैं एक ही जगह पे। और इसमें जब शैलियों का मिक्सचर है तो जितनी भी हिंदुस्तानी स्टाइल में स्टाइल्स मतलब सब स्टाइल्स डेवलप हुई हैं, जैसे कि धमार है, टप्पा है, ख्याल है, ठुमरी है, ध्रुपद है, तराना है, ये सभी जो संगीत के अंग हैं वो सब इसमें पाए जाते हैं। ये इसकी सबसे बड़ी विशेषता है। अब इसमें जो मेन आर्टिस्ट हैं उनके नाम तो आपने ऊपर देख लिए, उसके अतिरिक्त जो अन्य आर्टिस्ट हैं उसमें पन्नालाल मिश्रा आते हैं, छन्नू मिश्रा आते हैं, गुरु प्रसाद मिश्रा आते हैं, सितारा देवी भी इसी में आती हैं, इनका नाम पूछा गया था एक बार एग्जाम में, किशन महाराज का पूछा गया था, गुदई महाराज का पूछा गया था, गुदई इनका नाम नहीं था, वो बाद में इन्होंने रख लिया था, समता प्रसाद मिश्र इनका नाम था, ठीक। और मोतीबाई, रसूलन बाई, सिद्धेश्वरी, इस प्रकार के महिला जो संगीतकार हैं, आर्टिस्ट हैं, वो इसमें शामिल हैं। ठीक नीचे एक और छोटा सा घराना है जो कि है भिंडी बाजार घराना, नाम काफ़ी अच्छा है, और छज्जू खां इसके ईजाद करता है, नाजिर खां, इसके अलावा खादिस हुसैन, ये सब इसके घराने के संस्थापक माने जाते हैं। तो ये बहुत ज़्यादा फेमस तो नहीं है, लेकिन हाँ नाम के तौर पे आप इसे याद कर सकते हैं, पूछा जा सकता है। अब यहाँ तक तो हमने संगीत को देखा, गाना बजाना देख लिया, लेकिन अभी हम देखते हैं पपेट को, कठपुतली, ठीक। तो पपेट फॉर्म ऑफ इंडिया, अब ये जो पपेट है मतलब कठपुतली शैलियाँ, इसमें शुरुआत होती है पहले तो वर्ल्ड पपेट डे से, जो कि सेलिब्रेट किया जाता है एवरी ईयर ट्वेंटी फर्स्ट मार्च को। 21 मार्च को ये प्रत्येक वर्ष मनाया जाता है विश्व स्तर पर। तो इसका मतलब क्या है कि सिर्फ भारत में ही नहीं बल्कि पूरे दुनिया भर में कठपुतलियाँ अभी भी फेमस हैं। इनका प्रचलन पहले भी था और लोग अभी भी इसके बारे में अवेयर रहना चाहते हैं, हालांकि ज़्यादा लोग इससे अवेयर नहीं हैं। अब देखिए इसमें कहा गया कि the earliest reference of puppetry is found in Tamil Nadu या तमिल स्कल्पचर शिलप्पाधिकारम। शिलप्पाधिकारम नाम का जो प्रसिद्ध तमिल ग्रंथ था, ठीक है, इसे तमिल का या संगम साहित्य का महाकाव्य की श्रेणी दी गई है। तो इसमें सबसे पहली बार जो कठपुतली शैली है या कठपुतलियों का उल्लेख है वो दिखाई देता है। और भारत में मेनली चार प्रकार की पपेट पाई जाती हैं, जिसमें कि थ्रेड पपेट है, यहाँ आप इसके नाम देख सकते हैं, यहाँ पर क्लासिफाइड इनटू फोर कैटेगरीज। पहली तो कठपुतली है, यहाँ चूंकि जो वेराइटी है वो पहले बताया नहीं है, उसको अलग-अलग करके क्षेत्रवार बताया है, लेकिन आप अलग-अलग नाम पहले सुन लीजिए। देखिए थ्रेड पपेट है, इसके अलावा जो अगली है वो शेडो पपेट है, इसे छाया कठपुतली कहा जाता है। रॉड पपेट होती है और ग्लव्स पपेट होती है, जिसमें कि ग्लव्स के तौर पे कठपुतली को हाथ में पहनकर और उससे एक्टिंग करते हैं। और जो धागा वाली होती है ना थ्रेड पपेट, उसमें गुड़िया होती है, मतलब डॉल होती है, लकड़ी से उसको बनाया जाता है, बढ़िया कपड़ा स्त्री पुरुष बनाए जाते हैं, पीछे से उसमें प्रत्येक जो उनके बॉडी पार्ट्स होते हैं उसमें धागे बंधे होते हैं और पर्दे के सामने उनको रखा जाता है, पर्दे के पीछे वो धागा पकड़कर कलाकार बैठे रहते हैं। जैसे जैसे कहानी आगे बढ़ती है वैसे वैसे वो धागा हिलाते हैं, एक्शन करवाते हैं, तो ऐसा लगता है कि कठपुतलियाँ अपना हाथ पैर हिला रही हैं। और छाया कठपुतली में क्या होता है, पीछे से एक जो कटआउट है या स्टैचू है उसको खड़ा करके उसे हिलाते डुलाते हैं और उस पर प्रोजेक्टर से रोशनी डाली जाती है, तो ऐसा लगता है कि छाया, जो छाया बनी हुई है या शेडो है वो आपस में वार्तालाप कर रही है, उसमें जो बातचीत है वो चल रही है, इस प्रकार का होता है। और छड़ कठपुतली में वही रॉड से बनाते हैं। तो ये सब अलग-अलग प्रकार हैं। अब सबसे पहले देखते हैं स्ट्रिंग पपेट या थ्रेड पपेट को। तो इसमें कठपुतली, देखिए कठपुतली शब्द कहाँ से आया है? कठ मतलब होता है काठ अर्थात लकड़ी, यानी वुड की बात हो रही है, और पुतली मतलब उससे बना हुआ पुतला, मतलब गुड़िया, आदमी का एक शक्ल। तो ये राजस्थान से प्रचलित हुई है। दुनिया में कहाँ से आई वो अलग बात है, और जिक्र कहाँ मिला वो भी अलग बात है। ये तमिल साहित्य में मिला तो इसका मतलब नहीं कि तमिल साहित्य की देन है, उसमें रही होगी पहले से प्रचलन में तो उल्लेख कर दिया गया। ये देन किसकी है? ये राजस्थान राज्य की। कठपुतली की जो कला है वो भारत में राजस्थान से ही शुरू हुई है और वहीं से फिर धीरे धीरे जो दुनिया, देश के और हिस्से हैं वहाँ पे फैल गई। तो कठपुतली जो है वो राजस्थान की है, शब्द ही वहीं से आया है। इसके अलावा कुंडेरी को आप देख रहे हैं, इसे कुंढेई भी कहा जाता है, ये उड़ीसा की है। और गोम्बे यट्टा जो है ये कर्नाटक की है। इसके अतिरिक्त बोम्मा लट्टा को आप देख रहे हैं, ये तमिलनाडु की है। तो ये लट्टा पट्टा जो है ये तमिलनाडु और कर्नाटक वाला हो गया, ठीक है। इसके नाम आप याद कर सकते हैं, प्रश्न आते हैं इसके बाद। और यूपीएससी जो है वो कुछ ज़्यादा ही इस प्रकार के जो साउथ इंडियन नाम होते हैं उसमें काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्ट रखता है। शेडो पपेट को देखते हैं।
शैडो पपेट में तोंगलू या तोगलू गोम्बेलेट्टा है, ये कर्नाटक में फेमस है। इसके अलावा तोलू बोमालट्टा है और ये आंध्र की है। क्षेत्र आपको याद रखना है कि कौन सी जो पपेट है वो किस एरिया की है। इसके अतिरिक्त एक और है रावण छाया। चूंकि ये शैडो है ना, तो यहाँ रावण छाया का मतलब क्या है कि वो पूरा जो भगवान राम रावण का वध करते हैं वो वाला सीन यहाँ शैडो के माध्यम से शो करते हैं। काफ़ी इंटरेस्टिंग होता है, ऐसा नहीं कि छाया है तो नीरस होगा। इसके बाद रॉड पपेट है, जैसा कि छड़ कठपुतली आपने देखा था, इसमें पुतुल नाच पहला है, पुत्तल नाच इसको कहा जाता है, वेस्ट बंगाल का है। और यमपुरी, यमपुरी कहाँ की है? ये बिहार की है। ग्लव पपेट को अगर देखा जाए तो इसमें इसका प्रचलन देखिए, ग्लव पपेट जो है इसका प्रचलन कहाँ से हुआ है? जैसे कठपुतली जो है उसका प्रचलन अगर देखा जाए तो राजस्थान से हुआ है, शब्द ही वहीं से आया है, परंपरा वहीं से स्टार्ट हुई है। लेकिन ये जो ग्लव्स वाला प्रचलन है, हाथ में दस्ताने के तौर पे जो गुड़िया होती है उनको पहनकर और हाथों की जो अंगुलियां हैं उसे हिलाकर एक्शन करना, ये प्रचलन साउथ में आया। साउथ में केरला से स्टार्ट होता है, तो इसीलिए यहाँ पे पवा कुत्थू का नाम आता है। ये जो पवा कुत्थू है ये केरल की है, ग्लव पपेट के तौर पे इसे इस्तेमाल करते हैं। अब इसके बाद जो अगला हमारा टेबल यहाँ पे नीचे दिखाई दे रहा है, इसमें डांस और उसके कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, मतलब मेजर ट्राइबल डांसेज ये हैं और उनके जो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं उन्हें हम देखने वाले हैं। सबसे पहला डांस आप देख रहे हैं सरहुल, सरहुल डांस है और ये छोटा नागपुर वाला जो एरिया था, मतलब प्लेटू है पूरा रीजन, वहाँ पे फेमस है। इसके अलावा छत्तीसगढ़ की जो संथाल, मुंडा और ओरांव ट्राइब हैं उनके द्वारा भी ये किया जाता है। तो सरहुल का क्षेत्र थोड़ा बड़ा है, छोटा नागपुर का पूरा जो पठारी क्षेत्र है वो इसमें शामिल हो जाता है। इसके अलावा छत्तीसगढ़ में भी ये फेमस है। इसके बाद आगे चलते हैं चरकुला। चरकुला को आप देखिए ये उत्तर प्रदेश का है, तो यूपी वाले जो है वो यूपी पीसीएस के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट तरीके से इसे देख सकते हैं। अब यहाँ पे चरकुला जो है ये उत्तर प्रदेश में किस एरिया में है, तो ब्रज एरिया जो है, मतलब ब्रज क्षेत्र है, वहाँ पे ये प्रचलित है। फोल्क डांस है, इसमें कोई डाउट नहीं है। इसके बाद कीर्तन या जात्रा देख लीजिए, मतलब दो अलग-अलग चीज़ें हैं, इसीलिए यहाँ पे ये अलग-अलग लिखा हुआ है। तो यह कीर्तन या जात्रा जो है ये वेस्ट बंगाल का है, सबसे पुराने जो लोक नृत्य हैं उसमें ये देखा जाता है। कीर्तन का मतलब ये हुआ कि भजन कर करके नृत्य करते हैं। चैतन्य महाप्रभु का नाम आपने सुना होगा, तो वो नाचते रहते थे, भजन करते रहते थे ईश्वर का, ऐसा उनका था, मतलब नृत्य करते हुए वो कीर्तन करते थे हाथ में करताल लेकर। तो वो वाली जो विधा है वो यहाँ दिखाई देती है, वो बंगाली थे तो वेस्ट बंगाल में इसका प्रचलन है। अगला जो है वो लांगी नृत्य है या लांगी डांस। ये जो लांगी डांस है इसका प्रचलन अगर देखा जाए तो मूल रूप से एमपी में दिखाई देता है, हालांकि छत्तीसगढ़ चूंकि एमपी से ही सेपरेट हुआ है तो उसमें भी कभी कभार कभी कभार दिख जाता है। इसमें जो बंजारे होते हैं वो राखी की पूर्णिमा, मतलब जो रक्षाबंधन का फेस्टिवल होता है, उस दिन इसको नृत्य को करते हैं। और ऐसा माना जाता है कि जो गॉडेस काली हैं, मतलब काली देवी हैं, उनको खुश करने के लिए ये किया जाता है, उनकी उपासना के लिए किया जाता है। इसके बाद बिहू डांस को आप देख रहे हैं, ये भी फेमस फोल्क डांस है, इसमें कोई डाउट नहीं है। असम जो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट है वहाँ पे ये फेमस है। और इस डांस की परफॉर्मेंस करने के लिए जो जनजातियाँ यहाँ काम करती हैं तो उसमें मूल रूप से दो ही हैं ट्राइब, एक तो कचारी है, दूसरी खासी है। यहाँ आप इनके नाम भी देख रहे हैं, कचारी और खासी, जो कि इसे करती हैं या करने की क्षमता रखती हैं।
और there are mainly three form of this dance. अब ये जो बिहू डांस है इसमें वेराइटी है, तो तीन इसके मुख्य प्रकार हैं। ये समय के हिसाब से होता है, जो बिहू पर्व है वो अलग अलग समय पर मनाया जाता है तो उसके अवसर पे इसे किया जाता है। इसमें बोहाग बिहू वाला होता है, माघ बिहू वाला होता है और बैशाख बिहू वाला होता है। ये आपने देखा, इनके नाम आप नीचे क्रम से देख रहे हैं, ठीक है। इसके बाद नौरानी डांस को देखते हैं, ये गोंड ट्राइब के द्वारा किया जाने वाला काफ़ी फेमस डांस है। जदूर को देखिएगा, जदूर यहाँ नीचे है, ठीक। तो जदूर डांस जो है इसकी परफॉर्मेंस कौन करता है, ये भूइया ट्राइब जो है वो करती है। भूमिया या भूइया इसको कहा जाता है, तो ये जनजाति इसको करती है, जदूर नाम है। इसके बाद सुआ नृत्य है या सुआ डांस है, इसको देखिएगा, तोते की तरह से शक्ल बनाकर हरे हरे कपड़े पहनकर लोग डांस करते हैं। और इसमें ये भी जो डांस डांस होता है ये मध्य प्रदेश का ही है। इसमें बैगा ट्राइब की जो स्त्रियां होती हैं वो इसको करती हैं। ये फीमेल डांस है, इसमें मेल्स जो होते हैं उनका कोई रोल नहीं होता है। सैला डांस को देखिएगा, ये एक फेमस डांस है, सभी फेमस ही हैं तभी यहाँ दिए गए हैं। तो इनकी परफॉर्मेंस सिर्फ पुरुष करते हैं बैगा ट्राइब के, और ये भी एमपी का है। तो कुछ जो है वो महिला स्पेशल है और कुछ जो है वो पुरुष स्पेशल है, तो उसको आपको दिमाग में रखना है। इसके अलावा मुद्रिका डांस है, तो मुद्रिका डांस इसका मूल प्रचलन है उड़ीसा में जो उरांव ट्राइब है वहाँ पे मेनली वही लोग करते हैं। हालांकि उड़ीसा में कई क्षेत्रों में और जो ट्राइब्स हैं उसे करती हैं, लेकिन मुख्य यहीं से इसको उत्पन्न हुआ माना जाता है। तो उरांव ट्राइब जो उड़ीसा की है वहाँ से आप इसे जोड़कर देख सकते हैं। इसके बाद कर्मा और कोल डांस को आप देख लीजिए। तो कर्मा और कोल डांस जो है वो यहाँ पे है, और इस डांस की परफॉर्मेंस करने वाली जो जनजातियां हैं उसमें गोंड और कोल आती हैं। इसे आप एक क्रम से देख रहे हैं। घूरमा डांस को यहाँ नीचे देखिएगा, ये जो डांस है इसको परफॉर्म करने वाले घोरा और सावा ट्राइब्स होती हैं जो कि यहाँ क्रम से दिखाई दे रही हैं। इसी क्रम में आगे चलते हैं तो दखलाई नृत्य आप देख सकते हैं, ये उड़ीसा की सौरा, बिछाल, इसके अलावा कुदा, नीडो, ये सब जनजातियाँ करती हैं। कोसा कोड़सा बड़ी डांस यहाँ नीचे आप देख लीजिए, और इस डांस की परफॉर्मेंस करने वाली भुइयां जनजाति होती है। और इसमें गोंड जो ट्राइब होती है, इसके अतिरिक्त इसमें दो तरह की ट्राइब है, ध्यान दीजिएगा, एक तो गोंड है, दूसरी गोंड है, दोनों में अंतर है, मिलते जुलते नाम है लेकिन दो अलग अलग यहाँ ट्राइब्स की बात की जा रही है। तो उड़ीसा के तीन अलग अलग ट्राइब्स, जिसमें कि भुइयां आपने देखा, गोंड देखा और गोंड देखा, इन तीनों के द्वारा इसको किया जाता है और नाम है इसका कोरसा बड़ी, तो इसको ध्यान से देख लीजिएगा। इसके बाद अगला है बोद्धा या ढाल डांस इसको कहा जाता है। तो ये जो ढाल ढाल डांस होता है इसकी परफॉर्मेंस नागा, जो नागा लोग होते हैं उनके द्वारा की जाती है, नागा जनजाति के द्वारा ये असम में किया जाता है मेनली। काठी या बाउल, तो आपने बाउल वाला पीछे भी देखा था, ये वेस्ट बंगाल का है, वहाँ पे जो धार्मिक संप्रदाय है उनके द्वारा इसे किया जाता है। इसके बाद अब इंडियन सिनेमा को देख लेते हैं, जो फिल्म इंडस्ट्री है उसकी शुरुआत, तो इसमें कुछ फिल्मों के नाम दिए हैं मोटे तौर पे, वो पूरी फिल्म इंडस्ट्री और जितने भी अवार्ड वगैरह हैं वो सब नहीं, सीधा सीधा यहाँ फिल्मों का नाम दिया है, उनके रिलीज़ होने का ईयर दिया है और उससे रिलेटेड जो इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं वो दिए हुए हैं। तो वैसे तो न जाने कितनी फिल्में बनी हैं बॉलीवुड से लेकर पूरा जो टॉलीवुड है और पूरे भारत के एरिया में क्षेत्रीय आधार पर जो क्षेत्रीय भाषाएं हैं उनमें भी फिल्म बन चुकी हैं। तो उन सब की गिनती यहाँ करनी नहीं है, जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, जिनमें कि कुछ खास बातें थी, उनको देखना है। तो सबसे पहले मदर इंडिया है, 1957 में ये रिलीज़ हुई थी। इसके निर्देशक कौन थे? डायरेक्टर का नाम था महबूब खां और ऑस्कर में जाने वाली ये फर्स्ट इंडियन मूवी थी। ऑस्कर अवार्ड मिलना किसी भी मूवी के लिए बहुत बड़ी बात होती है, तो उसमें ये नॉमिनेट होने वाली या जाने वाली पहली मूवी थी, भले ही ऑस्कर मिला हो या ना मिला हो अलग चीज़। ठीक, इसके बाद अगली है किसान कन्या, 1937 काफ़ी पुरानी है और इसके जो निर्देशक हैं उनका नाम मोती पी गिडवानी है और भारत की अपनी मतलब पहली जो स्वदेशी रंगीन फिल्म है, कलर फिल्म है, उसके तौर पे देखी जाती है। कलर्ड फिल्म थी ये, इसकी बड़ी बात। सैरंध्री, यहाँ आप देख लीजिए 1933, डायरेक्टर इसके हैं वी शांताराम और जर्मनी में इसको प्रोसेस किया गया था और भारत में रिलीज़ किया गया था, तो ये भी कलर्ड मूवी थी, इसको आप याद रखिएगा। सैरंध्री ये द्रौपदी को कहा जाता है। आलम आरा 1931 की है और आर्देशिर के द्वारा इसको डायरेक्ट किया गया था। आर्देशिर ईरानी इनका नाम था। भारत की पहली ये बोलती फिल्म थी, मतलब ये एक तरह से साइलेंट नहीं थी। इससे पहले जो फिल्में होती थी उसमें आवाज़ नहीं होती थी, चित्र दिखाई देता था, आवाज़ नहीं आती थी, आप सिर्फ एक्टिंग से समझिए। लेकिन ये जो आलम आरा थी ये पहली बार साउंड इसमें दिया गया था। इसके बाद अबाना को आप देख रहे हैं, तो अबाना जो है इसका अगर आप समय देखिए तो 1958 का है और ये पहली सिंधी मूवी थी। इसके बाद यहाँ देख लीजिएगा, ये मातंगी है और मातंगी जो है ये मणिपुर की मूवी है, पहली मणिपुरी ये मूवी कही जाती है, 1972 की है। इसके बाद नीचे आप देखिए एक और जो फिल्म है उसका नाम दिखाई दे रहा है, गंगा मैया तो के पियरी चढ़ैबो। इसकी भाषा जो है उससे आप समझ सकते हैं कि ये कौन सी लैंग्वेज है, भोजपुरी है और बिहार के भोजपुर से निकली हुई जो लैंग्वेज है जिसमें कि हिंदी के अंश पाए जाते हैं, हिंदी और मैथिली का मिक्सचर है, तो उसे भोजपुरी कहा जाता है। ठीक, अब ये जो यहाँ मूवी आप देख रहे हैं ये फर्स्ट भोजपुरी फिल्म है और ये आजकल की भोजपुरी फिल्मों की तरह भदेसर नहीं थी। जो आजकल की भोजपुरी मूवी है उन्हें तो देखकर आंख मूंद लेनी चाहिए और नहीं देखना चाहिए, नहीं तो चरित्र भ्रष्ट हो जाएगा, इसमें कोई डाउट नहीं। लेकिन उस समय की जो भोजपुरी फिल्में होती थी वो वाकई अच्छी होती थी और ये भी अच्छी। ठीक है, पियरी का अच्छा क्या मतलब होता है, तो ये रंगी हुई साड़ी होती है। पहले की जो औरतें होती थी ना वो जो पुरुषों की धोती होती है उसको हल्दी से रंग कर पीला बना के पहन लेती थी और किसी मांगलिक अवसर पर देवी देवताओं को भी चढ़ाती थी, तो गंगा को देवी माना जाता है। अच्छा, इसके बाद नजराना, यहाँ आप देख रहे हैं ना नजराना, ये 1942 की है, तो इसका जो समय है वो आप ध्यान दीजिएगा। साथ में ये पहली राजस्थानी फिल्म है। इसके बाद अगली देखिएगा, ये कोंकणी है, तो कोंकण भाषा की फिल्म कौन सी है, मोगैचो अनवड्डो, अच्छा नाम है ना इसका, ये वाला, ये कोंकणी फिल्म है पहली। इसके बाद सीता विवाह, तो सीता विवाह जो है ये पहली ओडिया मूवी है और 1936 में ये रिलीज होती है। इसके बाद जॉय मोती है, इसे जॉय मोती कहा जाता है, तो ये 1935 की है, असम मतलब पहली असमिया फिल्म है। शीला पिंड की कुड़ी, तो पिंड और कुड़ी ये जो वर्ड है ये कहाँ आते हैं, ये पंजाब में आते हैं, तो ये पहली पंजाबी मूवी है, 1936 में रिलीज होती है। इसके बाद अगला है नरसिंह मेहता, तो ये नरसिंह मेहता जो मूवी है ये 1932 में रिलीज हुई थी, पहली गुजराती फिल्म है, किसी के कैरेक्टर पे बनी थी, नरसिंह मेहता नाम के जो चरित्र हैं उन पर बनाई गई थी। अगली है बालन, माफ कीजिएगा, बालन तो यहाँ पे है, बीच में दो और हैं, उसे पहले देख लेते हैं। बिल्व मंगलम या बिल्व मंगलंग, ये जो है ये असल में 1919 में रिलीज होती है। आप देखिए इसका समय कितना पीछे का है और ये पहली साइलेंट बंगाली फिल्म थी। उस समय बोलती हुई, मतलब साउंड के साथ मूवी नहीं बनती थी। ये जो 1919 का समय है, काफ़ी पिछड़ा हुआ समय है पीछे का। तो ये बंगाली फिल्म है, साथ में साइलेंट है। और इसके बाद यहाँ विगत कुमारन को आप देख रहे हैं, तो ये विगत कुमारन जो है ये 1928 में बनती है शायद, हाँ ठीक है, 1928 में बनती है। और ये पहली साइलेंट मूवी थी मलयालम लैंग्वेज की, मलयालम भाषा की ये पहली मूक फिल्म थी, यानी इसमें साउंड नहीं था। अब आता है बालन। तो बालन जो है ये असल में यहाँ आप देखें 19, इसका जो समय है वो 1938 है। मलयालम की ये पहली बोलती हुई फिल्म थी। आपने देखा पीछे वाली साइलेंट थी और ये वाली जो थी ये साउंड मूवी थी, 1938 में आती है, 10 साल बाद। सती सुलोचना को आप देख रहे हैं, तो सती सुलोचना जो है ये पहली कन्नड़ मूवी थी, 1934 में आती है। भीष्म प्रतिज्ञा ये पहली साइलेंट मूवी थी तेलुगु लैंग्वेज की, 1921 में आती है। भक्त प्रहलाद 1932 में आती है, ये तेलुगु की ही बोलती हुई फिल्म थी। कीचक वधम को आप यहाँ नीचे देख रहे हैं, 1918 में ये रिलीज होती है और 1918 में आई है तो ये कैसी होगी, साइलेंट होगी। तो ये पहली साइलेंट तमिल मूवी थी। कीचक कौन था? ये महाभारत का एक पात्र था। और आप देखते हैं कि विराट साम्राज्य जो था, मतलब गुजरात और राजस्थान का पूरा इलाका, मत्स्य देश, वहाँ पे पांडव अपना अज्ञातवास गुजारने के लिए छिपते हैं, अपना नाम बदल लेते हैं, वेश बदल लेते हैं। तो द्रौपदी वहाँ रानी की सेविका बन जाती हैं छिपने के लिए, ताकि दुर्योधन पहचान न पाए, और उन्हें सैरंध्री कहा जाता है। और कीचक जो था वो रानी का भाई था, वो द्रौपदी की सुंदरता पर मुग्ध हो जाता है और उनकी इज्जत पर हाथ डालने का प्रयास करता है और भीम उसकी गर्दन तोड़ देते हैं। तो जो कीचक वध का प्रसंग है वो यहाँ पर दिखाई देता है। ठीक, भीम अपनी गदा से उसके सिर को चूरा बना देते हैं। अगला देखते हैं कालिदास। तो कालिदास जो है ये 1931 में, यहाँ पे देखिएगा 1931 में रिलीज होती है और ये पहली तमिल भाषा की बोलती हुई फिल्म थी। बाल योगिनी को देखिए 1936 में रिलीज होती है, ये पहली तमिल बाल फिल्म थी, मतलब बच्चों की फिल्म थी। इसके बाद जगवाल, जगवाल जो है ये गढ़वाली मूवी है, मतलब पहली गढ़वाली मूवी है, 1983 में आती, 1983 में आती। और अन्ना धानगढ़ी ये 1971 में रिलीज होती है, ये तुलु भाषा की पहली मूवी थी, मतलब तुलु लैंग्वेज में ये रिलीज की गई थी, 1971 में ही आती है, तो सबसे बाद वाली। इतना हमने देखा। इसके बाद फ्यूजन ऑफ क्लासिकल और फोल्क को देख लेते हैं। तो इसमें पहला आप देख रहे हैं अभंग है, जो कि महाराष्ट्र क्षेत्र से इसका ओरिजिन माना जाता है, और भगवान विठोबा की प्रशंसा में इसको तुकाराम नामदेव जैसे जो भक्तिकालीन संत थे उनके द्वारा गाया जाता है। इसके बाद आप देख लीजिए अगला है इसमें भटियाली। भटियाली जो है ये पश्चिम बंगाल का है, वेस्ट बंगाल में इसका प्रचलन है, और इसमें नेचर और डेली लाइफ के बारे में जो बोट ड्राइवर्स होते हैं वो इसे गाते हैं, मतलब ये जो मल्लाह या नाविक होते हैं उनके द्वारा गाया जाता है नाव खेते समय। तेवरम ये तमिलनाडु का है, इसमें अड़ियार और शैव जो सेक्ट है उन समुदाय के लोगों के द्वारा इसे गाया जाता है। कीर्तन ये वेस्ट बंगाल का है, चैतन्य महाप्रभु ने इसको शुरू किया था। इसमें गाना नाचना एक साथ होता है जैसा कि पीछे बताया गया था, और जयदेव का जो गीत गोविंद है वहाँ से इसे प्रेरणा यहाँ पे ली गई। इसके बाद अगले प्रश्न को देखते हैं, माफ कीजिएगा यहाँ प्रश्न नहीं है बल्कि टेबल का अगला पार्ट है। तो इसमें आप देखिए कि सोपान संगीतम, ठीक, सोपान संगीतम ये केरला का है और इसका ओरिजिन जो है वो टेंपल में हुआ था, मतलब मंदिरों से ये शुरू हुआ था। सोपान संगीत जो है ये मंदिरों से स्टार्ट होता है और निश्चित रूप से जब इसकी शुरुआत मंदिरों से होती है तो इसमें जितनी भी रिलीजियस चीज़ें हैं वो शामिल होंगी। तो इसका जो नेचर है वो कैसा होता है, रिलीजियस होता है। अगला देखते हैं, यहाँ रविंद्र संगीत है और वेस्ट बंगाल यानी बंगाल रीजन, यहाँ पे अविभाजित बंगाल का जो हिस्सा था वहाँ से इसका जन्म माना जाता है। और ये कंपोजिंग म्यूजिक, मतलब बंगाल में कंपोज हुए म्यूजिक का एक फेमस फॉर्म माना जाता है। इसमें जितने भी म्यूजिक की विधाएं थी उनको रिक्रिएट करके एक तालबद्ध किया गया और एक नई शैली को डेवलप किया गया। आपने पीछे फ्यूजन देखा था ना, तो उसमें रविंद्र स्टाइल का नाम आया था, उसे हम लोग यहाँ देख रहे हैं। मतलब सामाजिक संदेश देने के लिए, चूंकि ये जो समय था रविंद्रनाथ टैगोर का जमाना या वो वाला टाइम, तो उस समय बंगाल पूरा क्रांति का अड्डा बना हुआ था। क्रांतिकारी यहाँ पे एकदम गढ़ बनाए हुए थे, ज़्यादा पढ़े लिखे बुद्धिजीवी लोग यहीं पर पाए जाते थे। तो यहाँ पर जितनी भी चीज़ें होती थी उसमें समाज सुधार का पुट जरूर होता था, सोशल सर्विस होती थी, इसके अलावा पैट्रियोटिज्म होता था, मतलब देशभक्ति का पूरा उसमें समावेश होता था। तो रविंद्र संगीत में भी आप, आपको इन चीज़ों के दर्शन होंगे। इसके अलावा आप देखिए गण संगीत, ठीक है, तो गण संगीत जो है वो इसके ठीक नीचे है और ये भी जो है फ्यूज़न के आधार पे ही बना हुआ है। इसमें फ्यूज़न म्यूजिक में अगर देखा जाए तो जो शैलियाँ हैं इसमें अगर देखें आप तो देशभक्ति का जो अंश है वो सबसे ज़्यादा दिखाई देता है, मतलब देशभक्ति की भावना दिखाई देती है, समाज की जितनी बुराइयां हैं उसका विरोध दिखाई देता है, सामाजिक संदेश देने का इसमें भी प्रयास किया जाता है। इसके अलावा जो वुमेन वेलफेयर है उसको यहाँ दर्शाने की कोशिश की जाती है। और गण संगीत का सबसे अच्छा एग्जाम्पल आपको कहाँ दिखता है, ये हमें दिखाई देता है जो वंदे मातरम नाम का गीत है हमारा, मतलब राष्ट्रीय गीत है, नेशनल सॉन्ग जिसे हम कहते हैं, उसमें दिखाई देता है। आनंद मठ नाम का उपन्यास था बंकिम चंद्र चटर्जी का और उसमें इस गीत को लिखा गया था, उन्हीं के द्वारा इसकी रचना की गई है। तो इसमें गण संगीत का हम भली भांति दर्शन कर सकते हैं। इसके बाद हवेली संगीत को देखिएगा, ये राजस्थान और गुजरात का है। और ये वाला जो जेनर या जोनर है इसमें अगर देखा जाए तो देश के कई भागों में ये दिखाई देता है, लेकिन मूल रूप से राजस्थान, गुजरात और मूल रूप से मंदिर परिसरों से ही शुरू हुआ था, मतलब टेम्पल से स्टार्ट होता है, लेकिन अब मंदिर के बाहर भी इसको शो किया जाता है, इसका शो होता है। इसमें पुष्टि मार्ग संप्रदाय जो होता है वो मेनली मेन फैक्टर होता है और जो इनलाइटमेंट होता है, मोक्ष की प्राप्ति होती है, निर्वाण वगैरह होता है, उसमें ये लोग विश्वास रखते हैं। इतना हमने देखा। इसके बाद म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स को देख लेते हैं कुछ छोटे-छोटे। तो सबसे पहला जो इसमें म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है उसे आप यहाँ देखें, ये अवनद्ध वाद्य है। ये कोई बाज, बाजा नहीं है या इंस्ट्रूमेंट नहीं है, ये एक वेराइटी है। यहाँ पर हम अलग-अलग जैसे सितार है, बांसुरी है, तबला है या मृदंग है, वैसे नहीं देखेंगे। पहले हम उनके क्लासिफिकेशन को देखेंगे, जैसे म्यूजिक का क्लासिफिकेशन हमने देखा था। तो अवनद्ध वाद्य जो है ये एक तरह से मेम्ब्रेनोफिक मेम्ब्रोफोनिक जो बाजे होते हैं या म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट होते हैं उसके तौर पे देखे जाते हैं। कुल मिलाकर इसमें मेम्ब्रेन पाई जाती है। और मेम्ब्रेन किसमें किसमें होती है? तबले में होती है, ड्रम जो होते हैं उसमें होती है, ढोल में होती है, कॉन्गो में होती है, मृदंग में होती है, इन सब में मेम्ब्रेन होती है, उसी पर तो थाप दी जाती है और वहीं से आवाज़ निकलती है। तो ये जो होते हैं ना, ये म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट, इसमें कैटेगरी बनी होती है। और उसके बाद अगला जो है वो सुशीर वाद्य है। और ये जो सुशीर वाद्य है इसमें अगर आप देखें तो एरोफोनिक जो शैली है उसमें इन्हें बनाया जाता है, मतलब हवा के फूंक के सहारे या हवा के आवाजाही के सहारे इसे बजाया जाता है। इसमें अगर देखें आप तो बांसुरी आएगा, सहनाई आएगी, इसके अलावा पुंगी, पुंगी मतलब बीन होती है, तुरही होती है, और डमरू, ये सब बाजे जो है ना, हालांकि डमरू जो है उसमें दोनों का अंश पाया जाता है। डमरू में आप मेम्ब्रेन को भी देख सकते हैं, ऊपर नीचे मेम्ब्रेन लगी रहती है और बीच में, बीच का जो हिस्सा होता है ऐसे ड्रम, डमरू का आकार होता है। शिव जी का डमरू आपने देखा होगा, यहाँ पे एक ऐसे मोती लगा हुआ होता है और यहाँ ऐसे लगा हुआ होता है। हाथ में पकड़कर जब इसे हिलाया जाता है तो ये इस पर थाप देता है और वहीं से ध्वनि निकलती है। तो डमरू दोनों में आता है, मतलब ये जो अवंध शैली है उसमें भी आता है और सुशीर में भी आता है। इसके बाद गणवाद्य को आप देखें, इसे जरा साफ कर लेते हैं। तो गणवाद्य में अगर देखा जाए, इसमें इसे घनवाद्य भी कहा जाता है, ठीक है, ये घनवाद्य है असल में, थोड़ा सा यहाँ बोलने का मिस्टेक हुआ। तो मोस्ट पॉपुलर एग्जाम्पल आप घनवाद्य, अब इसमें जो मोस्ट पॉपुलर एग्जाम्पल है इसमें मंजीरा को आप जोड़ सकते हैं। मंजीरा के अलावा जल तरंग आता है, कांच तरंग आता है, घुंघरू, घाटम। घाटम क्या होता है? ये मिट्टी का, मिट्टी के बर्तन पर बना हुआ ढोल होता है। करताल, ये सब घनवाद्य में आता है। तत्वाद्य जो होता है ये कार्डोफोन या स्ट्रिंग के तौर पे बजाया जाता है, मतलब धागे या जो तार होते हैं उनके सहारे इसका वादन किया जाता है। हाथ से उसे खींचा जाता है या डंडे से खींचा जाता है, इसमें दोनों वेराइटी होती है। तो इनमें तीन प्रकार दिए हुए हैं, ठीक है, इसको इसी आधार पर डिवाइड किया गया है। तो तीन इसके मेजर टाइप्स हैं। पहला तो इसमें बोर्ड है, मतलब धनुषाकार होता है। दूसरा प्लेक्टोरल है, ठीक, और इसके अतिरिक्त एक और इसमें दिया हुआ है जो इंस्ट्रूमेंट है वो छोटे आकार के हैं और उन्हें हैमर के सहारे या जो एक्स होती है उसके सहारे बजाया जाता है। तो आइए देखते हैं, या स्टिक्स से पीटा जाता है। बजाने के लिए कहीं ना कहीं तो आपको थाप देनी पड़ेगी, तो उसमें हैमर यानी हथौड़ा जो होता है उसके सहारे भी बजाते हैं। फिलहाल एक एक करके देखते हैं। तो जो बोर्ड वाला है उसे देखें, इसमें वो बजाने के लिए वाद्य यंत्र आते हैं, म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट, जिसमें कि ध्वनि का तार होता है, स्ट्रिंग होती है, उस पर हम धनुष चलाकर, मतलब एक बो शेप की, वो आप रॉड ही कह सकते हैं लेकिन देखने में वो धनुष जैसा लगता है, तो उसको चलाकर ध्वनि निकाली जाती है। जैसे कि सारंगी है, इसके अलावा ऐसराज है जिसको दिलरुबा भी कहा जाता है, वायलिन होता है, वायलिन में ऐसे ही बजाया जाता है। इसके अतिरिक्त प्लेक्टोरल को आप देख रहे हैं तो इसमें अंगुली से तार को खींचकर छोड़ा जाता है तो इससे ध्वनि निकलती है। इसमें सितार, वीणा, रुद्र वीणा ये सब आते हैं। और इस प्रकार के भी बाजे होते हैं जिसमें हथौड़ी या डंडे की चोट से उसको बजाया जाता है, जैसे गोटू वाद्यम है, स्वर मंडलम है, ये सब वाद्य जो है इसमें आते हैं। अब इसके बाद फोल्क म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स जो है उन्हें एक एक करके देख लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे कॉर्डोफोन का नाम आता है और कॉर्डोफोन्स में जो वेराइटी है, यहाँ अलग अलग बाजे दिए हुए हैं। कार्डोफोन का मतलब क्या होता है? ये तार वाले हैं, इसमें जितने भी तार या स्ट्रिंग वाले बाजे होते हैं वो सब शामिल किए गए हैं। तो पहला है तुम्बी, और तुम्बी जो है इसे पंजाब में भांगड़ा करने के दौरान बजाया जाता है। जब भांगड़ा होता है तब इसे बजाते हैं। एक तारा जो होता है वो एक तार वाला, मतलब उसमें एक ही स्ट्रिंग होती है, तार होता है, और उसी के सहारे उसे बजाते हैं। और जो भटकने वाले मॉन्क्स होते हैं, मतलब वॉन्डरिंग मॉन्क्स होते हैं, जो कि भटक भटक कर दरवेशी करते हैं, भिक्षा मांगते हैं, उनके द्वारा इसको बजाया जाता है। इसे टुनटुना भी कहते हैं, क्योंकि एक गाना आपने सुना होगा, एक तारा बोले टुन टुन टुन, तो उसी पर इसका नाम पड़ गया है टुनटुना। इसके बाद थोड़ा सा आर्ट एंड कल्चर को मजा लेके पढ़ेंगे ना तो ये आराम से तैयार हो जाएगा, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा टू द पॉइंट रहने की आवश्यकता है भी नहीं। टू द पॉइंट रहेंगे तो ये चीज़ बोझ बन जाएगी। ये साइंस नहीं है और न जियोग्राफी है कि इसमें आप सिर्फ जो डाटा है उसको समझ लेंगे और कॉन्सेप्ट क्लियर करेंगे। यहाँ आपको स्टोरी फॉर्मेट में पढ़ना ही पड़ेगा। अभी पिछला हिंदी का वीडियो था तो उसमें एक महोदय ने शिकायत की थी कि भाई आप कथा मत सुनाइए। देखिए, कथा सुनाने का मेन पर्पज़ क्या होता है? आपका समय बर्बाद करना नहीं होता है, आपको बेहतर समझाना होता है। और वो हर विषय में कथा नहीं सुनाई जाती है, जहाँ ज़रूरत होती है वहीं सुनाई जाती है। जैसे आर्ट एंड कल्चर वाला सेक्टर है, हिंदी साहित्य है, वहाँ लेखकों लेखकों की रचनाएं हैं, उसमें अगर आप थोड़ा सा डिस्क्राइब नहीं करेंगे तो वो रचनाओं का नाम आपको रट्टा मारना पड़ेगा, ठीक है। तो उससे तो बेहतर है कि थोड़ी कहानी सुन ली जाए। चलिए देखते हैं। अब इसके बाद यहाँ दो तारा है, जैसे एक तारा था तो उसमें एक ही तार था, वैसे ही दो तारा है। दो तारे में दो स्ट्रिंग्स होते हैं और इसमें जो बजाने का तरीका होता है इसे बाउल के द्वारा बजाया जाता है। बाउल नाम का जो रॉड होता है उससे बजाते हैं। चिकारा जो होता है ये एक मुड़ा हुआ यंत्र होता है, मतलब इसमें ट्विस्ट होता है और ये यूपी और एमपी दोनों में प्रचलित है। इसके अतिरिक्त राजस्थान से ये इजाद हुआ है मोटे तौर पे। दिलरुबा या ऐसराज भी इसको कहा जाता है, इसके दोनों नाम हैं, दिलरुबा भी कहते हैं, इसराज भी कहते हैं। तो ये पंजाब और पूर्वी भारत में रविंद्र संगीत जो होता है उसके दौरान जब कमेटी जुटती है, वहाँ मंडली इकट्ठी होती है तो उसमें बजाया जाता है। ओनाविल्लू ये केरल में इसका बजाने का काम होता है, बांस से बना हुआ होता है, बम्बू का बना हुआ होता है। सरिंदा जो होता है एक ट्राइबल इंस्ट्रूमेंट, मतलब म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट के तौर पे देखा जाता है। जो ईस्टर्न इंडिया है वहाँ पे संथाल ट्राइब के द्वारा मेनली इसको इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा राजस्थान और असम में भी इस्तेमाल होता है। हाँ, देखने में ये सारंगी जैसा होता है, सारंगी की ही शक्ल का होता है, लेकिन थोड़ा सा उससे डिफरेंट होता है। इसके बाद एरोफोन्स को देख लेते हैं, जिसमें फूंक मार कर बजाया जाए, मतलब आप मुंह से फूंक कर उसे बजा सकें। तो एक पुराना जो फूंक मार कर बजाने वाला वाद्य है वो तो बांसुरी के साथ शंख है, जो कि मंगल वाद्य माना जाता है। ये पूजा या जो धार्मिक अवसर होते हैं उस पर या विजय की घोषणा, युद्ध की घोषणा के लिए बजाया जाता है, तो वो भी एक वाद्य। उसके अलावा यहाँ पुंगी दिया हुआ है। सपेरों को आपने देखा है सांप को नचाते हुए या सांप का करतब दिखाते हुए, तो वो बीन बजाते हैं। और जितनी नागिन वाली फिल्में होती हैं उसमें आप देख सकते हैं बीन की जो आवाज़ है वो एकदम से कंपलसरी होती है। चलिए, तो पुंगी या बीन उसी को कहा जाता है। और इसमें स्नैक चार्मर्स जो होते हैं उनके द्वारा इसे मेनली यूज़ किया जाता है। मतलब उनका ऐसा मानना है कि भाई वो पुंगी बजाएंगे तो सांप जो है वो इनके इशारे पर नाचने लगेगा, जबकि एक्चुअली ऐसा कुछ नहीं होता है। हाँ, वाइब्रेशन का प्रभाव पड़ सकता है, ये अलग बात है।
इसके बाद एक तारा को आप देख रहे हैं, माफ़ कीजिएगा, इसमें आप देख रहे हैं अलगोजा को, ठीक है। अलगोजा जो है ये एक तरह का डबल फ्लूट होता है, मतलब इसमें दो तरह की बांसुरी होती है, दो तरफ से ऐसे रॉड जैसी बांसुरी की डिज़ाइन बनी हुई होती है। और उत्तर पश्चिमी भारत में ये खास तौर पे जो पंजाब वाला हिस्सा है वहाँ पे जब लोक संगीत गाँव गिराव के लोग इकट्ठे होते हैं और संगीत का आयोजन होता है तो उसमें इसको बजाया जाता है। तंगमुरी को आप देख लीजिए ठीक नीचे, ये भी एक फोल्क इंस्ट्रूमेंट है, तो वो तो हम देख ही रहे हैं यहाँ फोल्क सभी। ये खासी हिल के जो पीपल है, मतलब मेघालय वाली जो रेंज है वहाँ पे इसका इस्तेमाल होता है या इसे यूज़ करते हैं। इसके बाद तित्ती है या तिट्टी इसको कहते हैं। ये बैगई पार बैग पाइपर के समान होता है। बैग पाइपर जो होता है वो एक तरह का बाजा होता है जो कि स्विस बाजा कहा जाता है, मतलब स्विट्जरलैंड का ये म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट कहा जाता है, स्कॉटिश भी माना जा सकता है। कुल मिलाकर यूरोप वाला हिस्सा आप समझ सकते हैं, ठीक है। इसमें होता क्या है, एक कपड़े का ऐसे बैग होता है, मतलब एक पाउच होता है या थैला आप कह सकते हैं, और उससे बहुत सारे ऐसे फूंक मारने वाले पाइप जो है वो जुड़े रहते हैं। और एक पाइप जो होता है उससे फूंक मारने के लिए यहाँ से बना हुआ होता है, ये हवा निकलने के लिए होते हैं। यहाँ से बा, जो बाजा बजाने वाले हैं वो फूंक मारते हैं और इसमें ताल लगाते हैं, तो ये अलग अलग ध्वनियाँ यहाँ से निकल कर बाहर आती हैं और ये जो बैग है इसमें हवा भरती है तो ये फूल जाता है, ठीक है। तो इसको बैग पाइप कहते हैं। तो ये तिट्टी भी उसी तरह का होता है और विशेष रूप से साउथ इंडिया में जो केरल और आंध्र प्रदेश वाला हिस्सा है वहाँ पे इसका इस्तेमाल करते हैं। इसके बाद मशक है, मशक को आप यहाँ देखिएगा तो ये भी एक इंपॉर्टेंट फोल्क इंस्ट्रूमेंट है। गढ़वाल रीजन में जो उत्तराखंड का गढ़वाल वाला क्षेत्र है वहाँ पे इसका इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा राजस्थान और यूपी में भी फेमस है। इसके नीचे गोगोना को आप देख रहे हैं ये वाला, तो इसका इस्तेमाल किया जाता है। पहली चीज़ तो ये बना किस चीज़ से होता है, बम्बू से बना हुआ होता है, मतलब इसमें जो मेन फैक्टर होता है बनाने के लिए वो बांस होता है। असम में जो बिहू पर्व होता है ना उसी के अवसर पे इसे यूज़ करते हैं। तो इतना हमने देखा। अब इसके बाद जो मेम्ब्रेफोनिक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है उन्हें देख लेते हैं, मतलब उसमें मेम्ब्रेन पाई जाती है और इस पर हम लोग चोट करके उसे पीट कर बजाते हैं। तो पहला तो घुमोट है यहाँ, इसे आप देख लीजिए, ये ड्रम लाइक होता है, मतलब ड्रम जैसा ही होता है। और गणेश फेस्टिवल जो गोवा में आयोजित किया जाता है उसमें इसको बजाया जाता है। इसके बाद अगला जो है वो इदक्का है। इदक्का डमरू जैसा होता है, केरल में इस्तेमाल होता है। उदुकई जो है ये तमिलनाडु का है, बालू घड़ी जैसा ही, डमरू जैसा ही होता है, मतलब डमरू और उदकई में कुछ खास अंतर नहीं है। तो इदक्का और उदुकई ये दोनों डमरू जैसे होते हैं, बस क्षेत्र अलग है, ये केरल का है और ये तमिलनाडु का है। इसके नीचे आप देख रहे हैं संबल, ये ड्रम जैसा होता है, महाराष्ट्र का जो कोंकण वाला इलाका है वहाँ छड़ी के सहारे इसको बजाते हैं। तमक जो होता है संथाल जनजाति के द्वारा बजाया जाता है। ड्रम स्टिक इसमें भी यूज़ होती है। तो इसमें कुल मिलाकर मेम्ब्रेन पाई जाती है। तो ज़्यादातर का स्ट्रक्चर या तो डमरू जैसा होता है और नहीं तो ड्रम जैसा होता है। डिग्गी जो होती है इसको डुग्गी भी कहा जाता है। ये असल में जो घूम घूम कर मुनादी करने वाले लोग होते थे, अनाउंसमेंट कोई ज़रूरी घोषणा करनी होती थी, उसके अवसर पर लेकर जाते थे। इसको ढोंढी भी कहा जाता था कि नगर में ढोंढी पिटवा दो और लोगों को सूचना दे दो, तो उसके लिए इसका यूज़ किया जाता था। फिलहाल कभी-कभी इसको जो त्यौहार होते हैं उस पर भी बजाया जाता है। तो इसमें अगर देखा जाए तो जो घड़िया गांव है, ये यूपी का गांव है, वहाँ पे इसे बजाया जाता है ढोलक के तौर पे। अब इसके बाद अगला वाला कौन सा है? ये आइडोफोन्स है। इसमें पहला है चिमटा। तो चिमटा आप रोटी सेकने वाले चिमटे से आप इसे बेहतर समझ सकते हैं। चिमटे को करताल का रूप दे दिया गया, मतलब इसमें यहाँ यहाँ जो है वो दो घुंघरू जैसी संरचना लगा दी गई। तो जब ये दोनों सिरे आपस में जुड़ते हैं, रोटी के चिमटे को आप मिला दीजिए, दोनों जो रॉड होते हैं, तो आवाज़ होती है ना चिट चिट की या चिन चिन की, तो वैसी वाली ध्वनि थोड़ी और खनकदार होती है। ये वाद्य यंत्र हो गया चिमटा, ठीक है, पंजाब में इसका यूज़ करते हैं। और इसके बाद घड़ा, घड़े को अगर आप देखें तो इसमें मिट्टी का बर्तन, वही पानी भरने वाला घड़ा, उसको क्या करते हैं, उल्टा रख देते हैं, दो घड़े उल्टे रख दिए ऐसे। अब इसके बाद इनका जो पीछे का सिर होता है इस पर अपना थाप देते हैं तो बड़ी सुरीली आवाज़ टिक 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 की निकलती है, ठीक। अंडेलू को देख लीजिए तो इसका उपयोग जो है वो कीर्तन में होता है, मतलब कीर्तनिया का जो कमेटी है, भगतिया पच्छक है, वो बैठते हैं तो कीर्तन में इसका यूज़ होता है। और दो इसमें रिंग शेप की, या आप कह सकते हैं कि हॉलो रिंग्स होती हैं, और उसके सहारे से बजाया जाता है, मतलब उसमें भी वही ठोक कर ही बजाया जाता है, ये तरीका है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे संगीत में कुछ जो मॉडर्न डेवलपमेंट है उसको देखने की ज़रूरत है। तो मॉडर्न डेवलपमेंट में सबसे पहले तो आप गंधर्व जो महाविद्यालय है उसको देख लीजिएगा। अब ये गंधर्व महाविद्यालय, इसकी शुरुआत करने वाले बी डी पलुस्कर थे, ठीक। बी डी पलुस्कर ने इसको इस्टेब्लिश किया था 1901 में, वही चीज़ यहाँ बताई जा रही है। तो आइए एक क्रम से देखते हैं। इनका जो मेन पर्पस था वो आप यहाँ देख सकते हैं, express purpose of teaching and transmitting the knowledge of Indian classical music and dance to coming generation, मतलब आने वाली पीढ़ियों को जो भारतीय शास्त्रीय संगीत है उसकी हर विधा से परिचित कराना, ये इसका मेन पर्पस था। 1901 में इस्टेब्लिश होता है। पहले इसको शुरुआत में लाहौर में खोला गया था, लेकिन बाद में 1915 में ये मुंबई में शिफ्ट हो जाता है। और इसे आप देख लीजिए, ठीक है, 1915 में इसको मुंबई में शिफ्ट कर दिया जाता है। और ये जो महाविद्यालय है, ये जो हिंदुस्तानी और कर्नाटक शैली है दोनों को साथ में लेकर चलता है, मतलब ये अलग-अलग करके नहीं देखता है कि ये हिंदुस्तानी है और ये कर्नाटक है, वो एक क्लासिकल म्यूजिक के तौर पे दोनों को देखता है। तो इतना हमने देखा। इसके बाद प्रयाग संगीत समिति को देख रहे हैं आप, इसकी स्टैब्लिशमेंट होती है 1926 में इलाहाबाद में, मतलब अब प्रयागराज नाम है, to impart education in Hindustani classical music. अब ये जो है ये क्लासिकल म्यूजिक की जो ब्रांच है हिंदुस्तानी वाली, उसको बेस बना के खोला गया है, इसे हमने देखा। इसके बाद संगीत नाटक एकेडमी है, यहाँ आप देखिएगा। और इसकी अगर देखा जाए, इसके बारे में कहा गया है कि the Sangeet Natak Academy was the first national academy setup for परफॉर्मेंस या performing art by government of India in 1952। कहने का तात्पर्य यह है कि जो भारत सरकार है उसके सौजन्य से ये खोली जाने वाली पहली राष्ट्रीय अकादमी थी, मतलब 1952 में इसे स्टैब्लिश किया जाता है। और संगीत, नाटक और नृत्य तीनों की इसमें वेराइटी जो है वो शामिल है। इसके बाद मेरिस संगीत महाविद्यालय को आप ठीक नीचे देख रहे हैं, मेरिस कॉलेज ऑफ म्यूजिक इसको कहा जाता है। This is one of the premier institute for studying classical music in India. ये एक प्रीमियर इंस्टीट्यूट के तौर पे इंडिया में क्लासिकल म्यूजिक को देखने के लिए जाना जाता है। लीजेंडरी म्यूजिकोलॉजिस्ट और इनका नाम है विष्णु नारायण भातखंडे। ये इनका नाम आप याद रखिएगा, इनका नाम क्या है? विष्णु नारायण भातखंडे। उन्होंने इसे 1926 में इस्टेब्लिश किया था और स्थापना इसकी पहले होती है, होती है और उसके बाद ये इसमें इनके बारे में बताया गया है। ये अपने मूल जन्म स्थान लखनऊ की तरफ वापस लौट आए थे और इसकी स्थापना करने, करने का इनका मूल उद्देश्य था। इसके बाद आप देखें इसमें कहा गया कि it was later named as the Bhatkhande music institute deemed university. बाद में इसका नाम चेंज करके Bhatkhande music institute deemed university के तौर पे इसे डेवलप किया गया। अगला जो है उसमें आप देख लीजिए स्पिस मैके है, स्पिक मैके इसको कहा जाता है। तो किरण सेठ, इन्होंने 1977 में इस समुदाय की स्थापना की थी और इस संगठन का पूरा नाम यहाँ अगर आप देखें तो सोसाइटी फॉर, ये शॉर्टकट है, स्पिक जो है ना वो शॉर्टकट है, इसका फुल फॉर्म यहाँ दिया हुआ है society for promotion of Indian classical music and cultural culture amongst the youth, ये इसका पूरा नाम है। कहने का तात्पर्य ये है कि युवाओं के बीच में भारतीय शास्त्रीय संगीत और संस्कृति के लिए संवर्धन के लिए सोसाइटी, ये इसका टारगेट भी है, तो उद्देश्य वहीं से झलकता है। इतना हमने देखा, ये कुछ प्रयास हैं जो कि संगीत को डेवलप करने के लिए। अब इसके बाद कुछ कम्युनिटीज़ जो कि म्यूज़िक से रिलेट करती हैं उन्हें देखने की आवश्यकता है, तो कम्युनिटी दिया है, स्टेट दिया है और उनके बारे में डिटेल इन्फॉर्मेशन दी है। ये टेबल देखते हैं। पहला है लांघा। लांघा जो है एक मुस्लिम ट्राइब, ट्राइबल कम्युनिटी है। गुजरात और राजस्थान इसका रीजन है और मुस्लिम राजपूत, मुस्लिम जो है वो राजपूतों का उनके प्रशंसा, प्रशंसात्मक गीतों के द्वारा मनोरंजन करते थे। इसके बाद मंगनियार या मिरासी को आप देख रहे हैं तो ये भी मुस्लिम कम्युनिटी से जुड़े हुए थे, राजस्थान से बिलोंग करते थे। और इनका जो म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट था वो कमैचा होता था या कमाईचा होता था, जिसके सहारे ये लोक संगीत का गायन करते थे। करता भजन्स को देख रहे हैं आप, ये वेस्ट बंगाल का है। और इनके बारे में खास बात क्या है तो कि ये चार प्रकार का होता था, चार इसकी अलग अलग वेराइटी होती थी। और उनमें विश्वास के हिसाब से जो उनमें प्रचलित विश्वास था उसमें ऐसा कहा जाता था कि अगर मंत्रों का गाकर हम जाप करते हैं तो उससे हमें बहुत अच्छी सिद्धि प्राप्त हो जाएगी, ऐसा ये भरोसा करते थे। इसके बाद बाउल को देखा आपने, बाउल हालांकि हमने पीछे भी देख लिया है, तो ये वेस्ट बंगाल का है, मतलब एक रिलीजियस सेक्ट से इसका रिलेशन है और आध्यात्मिक गायन इसमें स्पिरिचुअल जो म्यूजिक है वो शामिल होता है। इसके बाद जोगी को देखिएगा तो जोगी जो है ये राजस्थान का है। इसके बाद भोपा है, तो ये जो भोपा है ये भी राजस्थान वाले ही क्षेत्र में प्रचलित है, ये दोनों राजस्थान के हैं, जोगी और भोपा।
अगला देखते हैं, अगला मतलब यहाँ से, तो ये बरोट है, बरोट या बरोत इसको कहा जाता है। चारण और गढ़वी भी इसी में शामिल है, तीन अलग अलग हैं। ये गुजरात के, ये सब कहाँ के हैं? गुजरात के हैं। मुरिया ट्राइब का जो अलग इसमें रोल है उसे अगर देखा जाए तो ये छत्तीसगढ़ का है और रेलो कहे जाने वाला जो गीत है इसे गाते हैं, ठीक। मुरिया ट्राइब जो है यहाँ पे आप देख रहे हैं, छत्तीसगढ़ वाले जो क्षेत्र हैं वहाँ पे इसका इस्तेमाल होता है। मतलब ये लोग रेलो नाम का एक गीत गाते हैं इसलिए फेमस है। कमार ट्राइब को देखते हैं, ये छत्तीसगढ़ की ये भी है, विवाह के अवसर पर ये लोग गीत गाते हैं। कमार समुदाय ये आपने देखा। बघेल को देख लीजिए मध्य प्रदेश का, तो बघेल जो है यहाँ पे ये मध्य प्रदेश में है और इनके बारे में अगर देखा जाए तो सेमी हिस्टोरिकल जो सॉन्ग है वो ये गाते हैं और ये हरदौल नाम के जो इनके डाइटी हैं उन्हें समर्पित है। हरदौल देवता की श्रेणी बाद में पा जाते हैं, पहले ये राजा रहते हैं और इनकी भाभी इन्हें पान में मिलाकर जहर दे देती है ईर्ष्यावश, ठीक है, और ये मारे जाते हैं। जानते रहते हैं कि उसमें जहर है, उसके बावजूद उसे खा लेते हैं और इनका देहावसान हो जाता है। तो वो सब कहानियाँ इसमें दिखाई देती हैं। पुलियार की जो, पुलियार जो माउंटेनियस ट्राइब है उसके बारे में देखें तो ये तमिलनाडु का है, ठीक है, पुलियार हिली ट्राइब से कहा जाता है, तमिलनाडु की है। और इनका जो परफॉर्मेंस है इसमें पारंपरिक जो तलम नाम का संगीत होता है उसको पेश किया जाता है, परंपरावादी होता है। इदू मिश्मी को देखिएगा, ये अरुणाचल प्रदेश के हैं, ठीक, और इसमें जो परफॉर्मेंस इनका होता है उसमें रिचुअल डांस ये करते हैं और फर्टिलिटी डांस करते हैं। अगला देखते हैं, इसके बाद मोकेन जनजाति या मोकेन ट्राइब ये अंडमान निकोबार में है और इनके पास अगर देखा जाए तो they have no religion and perform only ancestor worship. मतलब ये करते क्या है, इनका कोई धर्म नहीं होता है। जो मोकेन जनजाति है इनका अपना कोई रिलीजन नहीं है, ये अपने पूर्वजों की पूजा करते हैं। तो इससे बेहतर क्या हो सकता है, जिन्होंने आपको जन्म दिया, जिन्होंने आपको इस लायक बनाया कि आप जीवन जी सकें और रहने के लिए ज़मीन पुश्तैनी उपलब्ध कराई, तो आप उनकी पूजा करें तो इससे बेहतर क्या हो सकता है। मतलब ये अपने पूर्वजों का सम्मान करते हैं और उनके लिए अनुष्ठान वगैरह करते हैं, तो वो डांस हो गया। इसके बाद बाजीगर, ये गोवार समुदाय का है, गोवार कम्युनिटी भी इसको कहा जाता है। ये पंजाब का हो गया क्षेत्र, क्षेत्र आपको जरूर याद रखना है। और इनके बारे में खास बात यह है कि ये त्योहारों और उत्सवों में प्रस्तुति देते हैं, देते हैं और शक्ति संतुलन और साहस का प्रदर्शन करते हैं। रस्सी के सहारे चलना और तरह तरह के करतब दिखाना, म्यूजिक के सहारे डांस करते हुए रस्सी पर अपना करतब दिखाना और भी बहुत तरह का होता है, तो वो सब बंजारों के द्वारा किया जाता है, माफ़ कीजिएगा बाजीगरों के द्वारा किया जाता है। इसके बाद आगे चलते हैं, अगले वाले को देखते हैं। There are six main ragas under Hindustani music repertoire and all of these are time and season specific. मतलब इसमें क्या होता है, जितने भी राग आपने पीछे देखे हैं ना हिंदुस्तानी शैली में, वो सब सीजन के हिसाब से होते हैं, उनका अपना मूड होता है, सीजन होता है, बिना मौसम वो नहीं गाए जाते, तो वही दिया हुआ है। And evoke a particular type of emotion, जिसे कि रस कहा जाता है। इमोशन का जो एक पर्टिकुलर टाइप है उसे यहाँ काव्य शैली में रस कहते हैं। तो आइए देखते हैं इनकी वेराइटी को। एक तरफ हिंदुस्तानी जो राग हैं, रागाज हैं, उनके नाम दिए हैं, दूसरी तरफ उनका टाइम या सीजन दिया है, मतलब टाइम भी दिया है, सीजन भी दिया है। इस टेबल को ध्यान से देखिएगा, राग दिया है, टाइम दिया है, सीजन दिया है और रस दिया है। रस का मतलब यहाँ मूड से आप समझ सकते हैं, मन का जो भाव है वही रस को जन्म देता है। तो पहला है राग भैरव।
ठीक है, हिंदुस्तानी शैली में पहला राग भैरव है। ये सुबह के समय गाया जाता है, जो एकदम सुबह का टाइम होता है, भोर का समय होता है, ब्रह्म मुहूर्त, उस समय गाया जाता है। और ऋतु कोई भी हो सकती है, मतलब सीजन आप किसी भी समय गाइए, गर्मी में गाइए, जाड़े में गाइए, बरसात में गाइए, कभी भी। हाँ, इसमें जो रस होता है वो शांति वाला होता है। सुबह के समय सन्नाटा रहता है, मन शांत रहता है, तो इसमें भी शांति होती है। मनोभाव पर ही आधारित है, मतलब मूड पे आधारित है। तो मूड सुबह कैसा होता है? ठंडा शांत होता है। आप कितना भी डिस्टर्ब रहिए, रात में सो जाइए, सुबह उठेंगे तो फ्रेश अच्छा लगता है। और इसके बाद हिंडोल है, तो हिंडोल जो है ये मॉर्निंग सॉन्ग होता है, मतलब जब सूर्योदय हो जाता है उसके बाद इसका गायन किया जाता है। स्प्रिंग टाइम में इसको विशेष रूप से गाते हैं, क्योंकि जो स्प्रिंग टाइम होता है वो काफ़ी ब्यूटीफुल होता है, खूबसूरत होता है। विशेष रूप से उसकी सुबह और शाम दोनों एकदम बेहतरीन होती है, तो उस समय मूड एकदम अच्छा हो जाता है। तो इसमें आप देखें कि स्वीटनेस ऑफ यंग कपल, मतलब जो नए नवेले जोड़े हैं, प्रेमी जोड़े या विवाहित जोड़े, उनके प्रेम या उनके जो प्रेम की मिठास है उसको इसमें दर्शाया जाता है। इसके बाद राग दीप को आप देख रहे हैं, दीपक राग कहा जाता है, रात के समय गाया जाता है। दीप कब चाहिए होता है? जब अंधेरा होता है, तो अंधेरा रात में होता है। और समर सीजन में इसको विशेष रूप से गाया जाता है। कंपेशन इसमें होता है, मतलब शांति का भाव तो होता ही है, साथ में करुणा होती है, ठीक है, करुण भाव होता है। और तानसेन का जो राग मेघ और राग दीप था, कहा जाता था कि जब वो गाते थे तो राग दीप से दीपक जल उठते थे। इसका नाम ऐसे नहीं रखा गया है। इन रागों को अगर सही फ्रीक्वेंसी के साथ गाया जाए तो जो फ्रीक्वेंसी है वो एम्पलीट्यूड के साथ मिलकर यहाँ कुछ इस प्रकार का साइंटिफिक कलाकारी करेगी कि जैसे राग मेघ है तो बादल घिराएंगे और वर्षा होने लगेगी और बुझे हुए दीपक जो है वो राग दीप के गाने से जल जाएंगे, ऐसा माना जाता है। तो स्वामी हरिदास और उनके जो शिष्य थे बैजू बावरा और तानसेन, उनके संगीत में ऐसी ऊर्जा थी, ये माना जाता है। अब ये कितना सत्य था ये पीछे जाकर रिसर्च करने का विषय है। खैर, तो यहाँ राग मेघ को आप देखेंगे तो राग मेघ का यहाँ नीचे जिक्र किया गया है। लेट नाइट, जब एकदम रात, देर रात हो जाती है तब इसे गाया जाता है। इसमें वर्षा ऋतु में इसको विशेष रूप से गाया जाता है। साहस का इसमें प्रदर्शन किया जाता है, करेज इसमें मूल भाव होता है, मतलब वीर रस होता है। इसके बाद श्री को देखिएगा, सायंकाल इसको गाया जाता है। संध्या बेला जो है वो लक्ष्मी की बेला होती है, ऐसा मानते हैं, तो इसीलिए राग श्री जो है वो सायंकाल में गाया जाता है, इवनिंग टाइम में, ठंडी के मौसम में विशेष रूप से। और इसमें खुशी का भाव होता है, हर्ष होता है, आह्लाद होता है, ग्लैडनेस यहाँ लिखा हुआ है, उसे आप देख सकते हैं। इसके बाद मालकोस है, तो मालकोस जो है ये एकदम जब मध्य रात्रि होती है, रात के बारह बजे, तो उस समय गाया जाता है ठंडी के मौसम में। हो सकता है किसी को ठंडा लग रहा हो भाई, तो वो रजाई में से इसको ईजाद किया हो। खैर, तो यहाँ पे राग मालकोस जो है ये ठंडी के मौसम में गाया जाता है। और हाँ, इसमें वीर रस होता है, वीरता का भाव होता है, मतलब उत्साह होता है। तो यहाँ तक हमने देखा। आगे बढ़ते हैं। यहाँ देखिए कुछ और चीज़ें, जैसे कि नृत्य के स्वरूप दिए हुए हैं, एस्पेक्ट्स ऑफ डांस। तो डांस में आप वेराइटी देखना चाहेंगे तो दो मेन वेराइटी है, एक तो लास्य है, दूसरा तांडव है। ये नाट्य शास्त्र के हिसाब से डिवीजन है।
जो भरत मुनि का नाट्य शास्त्र है उसी के आधार पे हम इंडियन क्लासिकल जो म्यूजिक है या जितनी भी चीज़ें हैं उसको डिवाइड करते हैं। तो दो इसकी वेराइटी हो गई, एक तो लास्य और दूसरा तांडे। अब तांडे को तांडव भी कहा जाता है। अब इसमें देखिए पहले लास्य को। लास्य में ये कहा गया कि इसमें लालित्य का भाव होता है, ग्रेस होता है, इसके अलावा भाव होता है, रस होता है, अभिनय होता है और ये सिंबॉलिक होता है। सबसे बड़ी बात यह है कि ये सिंबॉलिक होता है और इसमें जितनी भी नारी विशेषताएं होती हैं, मतलब फेमिनाइन फीचर्स होते हैं, वो सब पेश किए जाते हैं, उनका ये प्रतीक है। कुल मिलाकर इसमें कमनीयता होती है, मुलायमपंथी होती है, इसमें कड़ापन या रूखापन नहीं होता है। और जो तांडव होता है ये नर प्रधान यानी पुरुष प्रधान नृत्य होता है। मतलब पहले के समय के जब भरत मुनि रहे होंगे तब उनका ऐसा मानना रहा होगा या उस समय के लोग मानते ही थे कि महिलाएं जो हैं वो कमसिन परी होती हैं, जरा सा उन्हें आघात लगा तो वो टूट कर बिखर जाएंगी, और पुरुष जो होते हैं वो चट्टान के देवता होते हैं, उन पर आप हथौड़ा चलाइए कुछ नहीं होगा, ऐसा माना जाता है। अब ये परंपराएं टूट रही हैं तो अब उसका अस्तित्व नहीं है। फिलहाल ये वर्गीकरण हमें देखना था तो यहाँ देखते हैं। अब तांडव को देखते हैं तो तांडव जो है ये नर अभिमुखता जो है उसका चित्रण देता है। क्रोध इसमें मूल भाव होता है, लय और गति पर ज़्यादा बल दिया जाता है। जो रिदम होती है और मूवमेंट होता है वो इसमें महा most important होता है। शिव जी का तांडव आपने देखा है ना, तो बिल्कुल वैसे ही उग्र प्रदर्शन यहाँ पे हाथ पैर की ताल के साथ किया जाता है। अगला देखते हैं, नटराज की प्रतिमा पे बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं, तो वो तांडव मुद्रा में ही तो है। अगले वाले को देखते हैं, यहाँ अभिनय अभिनय दर्पण के बारे में कहा गया है, जो कि फिफ्थ से लेकर फोर्थ सेंचुरी बीसी के बीच में इसका रचना किया गया था। मतलब ये एक ग्रंथ है, ठीक है, नंदिकेश्वर के द्वारा इसको रचा गया था और इसमें अभिनय की तीन अलग-अलग जो ब्रांचेज हैं उसको दिखाया गया। अभिनय भी अलग-अलग तरह का इसलिए होता है क्योंकि उसमें आप क्या कर रहे हैं इस पर वो डिपेंड करता है। गा रहे हैं, नाच रहे हैं, मुंह बना रहे हैं, हाथ पैर चला रहे हैं, क्या कर रहे हैं, ठीक। तो यहाँ नृत्य, इसके जो बेसिक एलिमेंट है उसे दर्शाया गया है। नृत्य है, नाट्य है और नृत्य है। मतलब एक नत्ता होता है, नृत्य उसको कहा जाता है, तो नृत्य एक अलग चीज़ है। दूसरा जो है वो उसका समावेश होता है, तो उसे यहाँ आप देख रहे हैं, पहले एक एक करके देखिए। तो नृत्य जो होता है इसमें लयबद्ध रूप से अगर आप नृत्य कर रहे हैं तो उसके पद संचालन से इसका कनेक्शन होता है। अभिव्यक्ति और मनोदशा इसमें मेन फैक्टर होती है, मूड पर ध्यान दिया जाता है और जितनी भी बड़ी-बड़ी कहानियाँ होती हैं उसमें एक्सप्रेस किया जाता है उन्हें, मतलब कुल मिलाकर ये मूड का एक्सप्रेशन होता है, सीधी बात है, और रिदम इसमें होता है। नाट्य में क्या होता है, नाट्य जो होता है इसमें पूरा नाटिका प्रस्तुत की जाती है, मतलब ये ड्रामेटिक होता है, रिप्रेजेंटेशन इसकी पूरी ड्रामा वाली होती है, स्टोरी कोई होती है और उसी को इलिबरेट करने का जो काम होता है वो डांस के जरिए किया जाता है। जो नृत्य है उसमें आप दोनों काम करते हैं, मतलब गाते भी हैं नाचते भी हैं। कभी-कभी क्या होता है कि जो साइलेंट एक्टिंग है वो भी की जाती है, मुद्राएं जो हैं वो नर्तक बनाता है, पीछे से गाना चल रहा होता है। तो ये सब है method of, methods of expression including mudras in the dance, इसमें मुद्राओं का भी महत्व होता है।
तो ये तीन वेराइटी हमने देखी। There are nine rasas और emotions that are express through the dance. मतलब जो रसों के बारे में आपने पीछे देखा था तो उनकी टोटल संख्या कितनी होती है? नौ होती है। नौ रस होते हैं और इन्हें आपने हिंदी में भी पढ़ा होगा। नाइन्थ टेंथ की जो हिंदी की बुक होती है या एट्थ क्लास में भी कभी कभी मिल जाता है, तो उसमें आप देखते हैं कि रसों के बारे में दिया हुआ है। परीक्षा में कैसे पूछता है तो रस परिभाषा पूछ लेगा, उसका एग्जाम्पल देने के लिए कहेगा, या फिर उसका जो स्थायी भाव है वो पूछा जाता है। अब इसमें देखिए पहले श्रृंगार है, तो श्रृंगार रस जो होता है ये रसराज कहा जाता है, मतलब ये किंग ऑफ रस कहा जाता है। इसमें मूल भाव क्या होता है? रति। रति मतलब आकर्षण, तो अट्रैक्शन यहाँ होना चाहिए था जो कि लव दिया है, तो लव में भी अट्रैक्शन ही होता है। अब इसकी भी दो वेराइटी होती है, एक वियोग श्रृंगार होता है, दूसरा संयोग श्रृंगार होता है। वियोग श्रृंगार में जो प्रेमी प्रेमिका होते हैं वो बिछड़ जाते हैं, मतलब एक दूसरे से दूर हो जाते हैं और एक दूसरे के विरह में रोते रहते हैं, विलाप करते रहते हैं। तो वहाँ भी आकर्षण तो होता है, लेकिन जो विरह का दुख है वो शामिल रहता है। और संयोग श्रृंगार में दोनों का मेल हो जाता है, संयोग हो जाता है, तो वो खुशी वाला भाव होता है। अच्छा, इसके बाद रुद रौद्र रस है, इसमें एंगर होता है, क्रोध इसका मूल भाव होता है, ठीक, स्थायी भाव यहाँ महत्वपूर्ण होता है। इसके बाद आप देख लीजिए यहाँ हास्य रस या विनोद है, ठीक है, ये क्रम से नहीं दिया है, क्रम गड़बड़ कर दिया है, नहीं तो रसों का क्रम होता है, खैर कोई बात नहीं। तो रुद्र या रौद्र रस जो है, रौद्र से ही बना हुआ है रुद्र, शंकर भगवान का जो रौद्र अवतार, एंगर इसमें मेन होता है। इसके अलावा बीभत्स जो है इसमें डिस्गस्ट होता है, मतलब घृणा का भाव होता है, कहते हैं ना डिस्गस्टिंग, तो वही चीज़ है। बीभत्स रस में ऐसी चीज़ें प्रस्तुत की जाती हैं या ऐसा भाव सामने आता है जिसमें घृणा होती है, घिन आती है उस चीज़ को देखकर। वीर रस, इसमें हीरोइज्म होता है, मतलब वीरता, शौर्य का भाव होता है। और स्थायी स्थायी भाव की अगर बात करें तो इसमें स्थायी जो भाव है वो उत्साह होता है, ठीक है, उत्साह का इसमें मूल समावेश होता है, क्योंकि उत्साह के बिना वीरता नहीं हो सकती। शांत या जो पीस वाला इसमें रस है उसे आप देखिएगा, इसमें जो ट्रांसइक्वलिटी है वो देखी जाती है। अगला देखते हैं, ये हास्य रस है, मतलब लाफ्टर, इसमें कॉमेडी और लाफ्टर का जो अंश है वो मिला हुआ होता है, हास्य इसका मूल भाव होता है। करुण रस जो है इसमें ट्रेजेडी होती है, और भयानक रस में डर होता है, डरावना ही होता है, और अद्भुत रस में आश्चर्य होता है। तो ये हमने देखा, ये कुल मिलाकर नौ रस हैं, इन्हें आपने हिंदी में पढ़ा होगा, वही चीज़ है। मूल रूप से ये हिंदी की चीज़ें हैं, तो इन्हें हिंदी में ही समझें तो ज़्यादा बेहतर है। आगे बढ़ते हैं, देखिए इंडियन क्लासिकल डांस फॉर्म जो है वो यहाँ पर दिए हुए हैं, मतलब क्लासिकल डांस के प्रकार दिए हैं, और उसके साथ साथ जो अन्य चीज़ें जैसे स्टेट है, इंपॉर्टेंट फैक्ट है, ये सब चीज़ें दी हुई हैं, तो इन्हें एक एक करके देखने की ज़रूरत है। देखिए संगीत नाटक एकेडमी जो है उसके हिसाब से अगर प्रेजेंट टाइम में इंडिया में देखें तो आठ प्रकार की जो क्लासिकल डांस की विधाएं हैं वो प्रचलन में है, अस्तित्व में। बाकी अगर रही भी होंगी तो वो विलुप्त हो चुकी हैं, जो एग्जिस्ट करती हैं वो यहाँ दी हुई है, और मजबूरन इसे छोटा करना पड़ रहा है, अदरवाइज ये पूरा दिखेगा नहीं। अब दिख रहा है।
तो इसमें हम देख सकते हैं कौन कौन सी विधाएं शामिल हैं। आठ का नाम तो हमने देख लिया, आठ के नाम यहाँ पे मौजूद हैं। पहला तो भरतनाट्यम है जो यहाँ कोने में दिया हुआ है, ठीक है। इसके अलावा कुचिपुड़ी है, कथकली है, मोहिनीअट्टम है, यहाँ आप देख रहे हैं, ओडिशी है, मणिपुरी है और कथक है, सत्रिया है। ये सब आठ अलग अलग क्लासिकल डांस के फॉर्म है जो कि अभी एग्जिस्ट करते हैं, जो विलुप्त हो चुके हैं उनको छोड़ दीजिए। अब नृत्य की जो विधाएं हैं उन्हें एक एक करके देखते हैं। जो आठ हमने देखा है ना उनको यहाँ डिवीजन करके देखेंगे। तो सबसे पहले भरतनाट्यम है, इसका मूल राज्य है तमिलनाडु और ये ओल्डेस्ट है, जितने भी क्लासिकल डांस हैं उनमें सबसे डांस फॉर्म जो है ये ओल्ड ओल्डेस्ट के तौर पे देखा जाता है। इसका ओरिजिन अगर देखें तो ये जो मंदिर होते हैं, मूल रूप से जितने भी क्लासिकल सॉन्ग है या डांस है ना, वो मंदिरों से निकले हुए हैं। और बात अगर दक्षिण भारत की हो रही हो तो वहाँ तो अनिवार्य रूप से मंदिरों से इनका इजाद होता है। तो भरतनाट्यम का भी वैसे ही आविष्कार हुआ है। जो तमिलनाडु के मंदिर होते थे, देवालय होते थे, वहाँ पे जो डांसर होते थे या देवदासियाँ होती थी, उनके द्वारा इसे पेश किया जाता था। देवदासी कौन होती थी? तो ये छोटी उम्र में मंदिर को ही सौंप दी गई, मंदिर को या देवताओं को के चरणों में सौंप दी गई लड़कियाँ होती थी। उनके माता पिता जन्म लेते ही उसे मंदिर को दान कर देते थे कि अब ये मंदिर की संपदा है, इससे हमारा कोई लेना देना नहीं है, भगवान भरोसे ये पलेगी, भगवान के सेवा में हम इसे अर्पित कर रहे हैं। तो पहले का समय तो अच्छा था कि पवित्रता थी, मतलब उन बालिकाओं को एक साध्वी की भांति सम्मान मिलता था, उनका सतीत्व बना रहता था, वो आजीवन अविवाहित रहती थी और देव उपासना में अपना जीवन व्यतीत करती थी, मतलब एक संन्यासी का जीवन। लेकिन बाद में यही परंपरा जब मध्यकाल आता है तो बहुत विभत्स से हो जाती है। जो मंदिर के ठेकेदार धर्म के पुजारी थे, जो कि कहने के लिए पुजारी थे, असल में वासना के पुजारी थे, वो क्या करते हैं, इनका दैहिक शोषण शुरू कर देते हैं और इससे ये जो मंदिर का पूरा पवित्र क्षेत्र था ये कुरीतियों का अड्डा बन जाता है। तो जब नवजागरण काल आता है, आप देखते हैं मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री में, तो वहाँ पर इस देवदासी प्रथा को समाप्त करने का पुरजोर प्रयास किया जाता है और इसको दूर किया जाता है। तो अच्छी बात है। चलिए फिलहाल देखते हैं, यहाँ पर ये देवदासियों और जो नर्तक होते थे, मतलब पुरुष नर्तक होते थे, उनके द्वारा किया जाता था। और इसमें जो नृत्य प्रस्तुति होती है उसे सादिर कहा जाता है, इसीलिए यहाँ पे सादिर दिया हुआ है। अब इसमें यह है कि दाशी अट्टम भी इसको कहा जाता है, दाशी अट्टम के नाम से भी जानते हैं। अब देखिए भरतनाट्यम जो है इसको तंजौर नाट्यम के नाम से भी जानते हैं, तो इसके अन्य नाम भी आपको पता होने चाहिए। इसका जो नाम है ना तंजौर नाट्यम, तंजौर क्षेत्र के हिसाब से नाम रखा गया है। इसके बाद अगला है कुचिपुड़ी। तो कुचिपुड़ी जो है ये कहाँ का है? आंध्र का है, आप जानते ही हैं। इसमें कुसेलवा के नाम से विख्यात जो गांव-गांव जाकर प्रस्तुति देने वाले एक्टर्स होते थे, उनका पूरा ग्रुप होता था, वो इसे रिप्रेजेंट करता था। और इस डांस के फॉर्मेट में होता क्या है, तो आंध्र का एक गांव है जिसका नाम है कुसेलवापुरी या कुचेलापुरम, उसी के नाम पर इसका नाम रखा गया है। आप देख रहे हैं ना कुचिपुड़ी, तो ये कुचिपुड़ी नाम कहाँ से आया? ये कुसेलवापुरी जो नाम है उसी का बिगड़ा हुआ रूप है। इसके बाद अगला देख रहे हैं आप कथकली। तो कथकली जो है ये केरल का है और इसमें केरल के जो टेम्पल्स होते हैं वहाँ पे सामंत लोग होते थे, जो नाइट्स होते थे, उनका प्रोटेक्शन होता था राजाओं के। सामंत मतलब मुख्य सचिव या सभासद आप कह सकते हैं। इनके क्षेत्र में रियासतें होती थी अधिकार में, जमींदार टाइप के। तो इनके संरक्षण में ये नृत्य नाटिका होती थी। इसमें रामानट्टम, कृष्णानट्टम जो है वो डेवलप हुए थे। महाभारत और रामायण का इसमें डेवलपमेंट किया जाता था, मतलब प्रेजेंटेशन किया जाता था। यहाँ आप देख रहे हैं ना, ये कथकली है। तो कथकली में रामायणम और कृष्णायटम, कृष्णायटम में महाभारत की पूरी कथा होती थी और रामायणम जो होता था उसमें रामायण का पूरा जो गुणगान होता था वो दिखाई देता था। आगे बढ़ते हैं और कथकली में एक खास बात यह है कि इसको पुरुष करते हैं, महिलाएं नहीं करती। इसके ट्रेडिशन में यही। अब अगला देखते हैं, हालांकि नृत्य संगीत में ऐसा महिला पुरुष होना नहीं चाहिए, लेकिन यहाँ डिवीजन पहले से किया हुआ है। ओडिशी को देखते हैं और ओडिशी जो है ये नाम से स्पष्ट है, इसमें आपको जगह बताने की ज़रूरत है नहीं, ठीक है। लेकिन उससे पहले एक छूट गया है ना, मोहिनी अट्टम। चलिए अच्छा ओडिशी को देख लेते हैं, उसके बाद मोहिनी अट्टम को देखते हैं। तो ओडिशी जो है वो ओडिशा क्षेत्र का है और इसमें उदयगिरी की जो गुफाएं हैं, मतलब उदयगिरी खंडगिरी की गुफा आपने कहते हैं, वहाँ से इसके कुछ जो शुरुआती उदाहरण हैं वो दिखाई देते हैं। और ओद्रा डांस के तौर पे इस नृत्य रूप को नाम मिला है, मतलब ओद्रा इसका पहले का नाम था, बाद में ये नाम बिगड़ते बिगड़ते ओडिसी हो गया है। और महारी नाम की जो महारी नाम के जो लोग होते हैं, समुदाय होता है, उनके द्वारा इस डांस को किया जाता है। और खारवेल का इन्हें प्रोटेक्शन प्राप्त था, खारवेल किसी परिचय का मोहताज नहीं है, ठीक। तो इतना हमने ओडिसी के बारे में देखा। इसके बाद अब मोहिनी अट्टम को ऊपर वाले को पहले देख लेते हैं। केरल में ये प्रचलित है और ये स्त्रियों के द्वारा किया जाता है। महिन, इसमें मोहिनी नाम की जो लड़कियां हैं, अब देखिए मोहिनी कौन है यहाँ पे, ये भगवान विष्णु का नारी अवतार है। जब समुद्र मंथन हो रहा था, मतलब इंडियन ओशियन को मथने का काम हो रहा था, उसमें से रत्न प्राप्त करने थे। मूल रूप से मूल उद्देश्य था अमृत प्राप्त करना, ठीक है, क्योंकि देवताओं की शक्ति क्षीण हो रही थी और राक्षस हावी हो रहे थे। तो ऐसे में भगवान विष्णु ने और सभी देवताओं ने मिलकर फैसला लिया कि समुद्र को मथा जाए, जिससे कि जो अमृत अंदर दबा हुआ है महासागर में वो बाहर आए और उसको पीकर देवता मजबूत हो जाएं और वो शत्रुओं का मुकाबला कर सकें, ये आवश्यक था। तो इसके लिए फिर मंथन का आयोजन होता है। तो भाई समुद्र मथना है तो ऐसी वैसी बात तो है नहीं कि उसमें आप एक मथानी मक्खन मथने वाली ले जाएंगे। तो एक पर्वत को इसमें डाला जाता है और उस पर एक सर्प की रस्सी बनाई जाती है। पर्वत और सर्प का नाम क्या था वो लंबी कहानी है। फिलहाल सांप की रस्सी बनाकर उसका जो सिर वाला पार्ट होता है वो राक्षसों को थमा दिया जाता है, क्योंकि उसमें से आग निकल रही होती है, तो आग जो है वो राक्षसों को देवता थमा देते हैं। देवता चालाक होते हैं ना, और राक्षस सीधे साधे बेवकूफ़ होते हैं, ताकतवर तो होते हैं लेकिन उनके पास बुद्धि कम होती है, मोटी अक्ल होते हैं। तो वो लोग जो है वो सिर वाला हिस्सा थाम लेते हैं और आग में झुलसते रहते हैं, और पूंछ वाला जो ठंडा पार्ट होता है उसको देवता थाम कर खींचते रहते हैं। तो मंथन होता है, मतलब पर्वत जो है वो उसमें गोल गोल ऐसे राउंड राउंड घूमता है और नीचे उसको बेस देने के लिए भगवान विष्णु जो है वो कछुए का अवतार बना के उस पर पर्वत को टिकाए रहते हैं तली में। तो मंथन होता है तो सिर्फ अमृत नहीं निकलता है, अमृत से पहले तो जहर निकलता है, हलाहल। तो महादेव जैसे जो यहाँ महादेव थे, मतलब महादेव जैसे महादेव का मतलब क्या है कि महापुरुष थे जो कि जहर को पीने की ताब रखते थे और किसी देवता के अंदर वो सामर्थ्य नहीं था, तो वो उसे धारण कर लेते हैं, तो प्रलय होने से बच जाती है। उसके बाद जब अमृत निकलता है और भी बहुत सारी चीज़ें जैसे घोड़े निकलते हैं, बहुत सारे रत्न निकलते हैं, चौदह प्रकार के रत्न, उसमें अलग अलग हैं, जैसे वाजश्रवा नाम का घोड़ा है और ऐरावत हाथी है, लक्ष्मी जी भी वहीं से निकलती हैं, भगवान विष्णु से बाद में उनका विवाह हो जाता है। तो अमृत जब निकलता है तो वही मेन उद्देश्य था और उसको देखकर राक्षस एकदम बेकाबू हो जाते हैं। देवता तो बेकाबू रहते ही हैं, लेकिन राक्षस एकदम अधीर होकर उसको छीन लेते हैं। धन्वंतरी उसे हाथ में लेकर निकलते हैं, धन्वंतरी के हाथ से वो छीन लेते हैं और उसमें छोड़ा छीनी शुरू हो जाती है कि पहले हम पियेंगे, पहले हम पियेंगे, और अमृत जो है वो छलकने लगता है। तो जहाँ जहाँ उसकी बूंद गिरती है ना, वहाँ वहाँ कुंभ मेला लगता है, ये आपने सुना होगा। खैर, तो अब देवताओं के सामने समस्या ये रहती है कि राक्षसों से अमृत कैसे छीना जाए। तो भगवान विष्णु यहाँ नारी रूप धारण करते हैं, वही मोहिनी वाला, और राक्षसों को अपने सुंदरता के माया जाल में फंसाते हैं और उनसे कलश ले लेते हैं, उन्हें समझाते हैं कि शांति से बैठो, मैं अपने हाथ से तुम्हें पिलाऊंगी। तो एक सुंदर नारी के हाथ से अमृत पीना ये राक्षसों के लिए बहुत सौभाग्य की बात रहती है। उनके लिए दो ही चीज़ें इंपॉर्टेंट रहती हैं, एक तो सुरा, दूसरी सुंदरी, दोनों यहाँ उपस्थित हो जाती हैं। तो वो एकदम खुश होकर बैठ जाते हैं हाथ रोप कर, और देवताओं की भी पंक्ति लग जाती है। मोहिनी का उद्देश्य देवताओं को अमृत पिलाना रहता है, तो वो देवताओं को पिलाती है और राक्षसों को वंचित कर देती है। फिर राहु केतु का वध होता है, वो अलग चीज़ है। तो यहाँ मोहिनीअट्टम उसी का पूरा वर्णन है, मतलब वही कहानी यहाँ प्रस्तुत की जाती है। और इसमें आप देख रहे हैं कि नाइनटीन सेंचुरी जो है वहाँ से इसकी शुरुआत होती है, मतलब मूल रूप से। ऐसा नहीं है कि नाइनटीन सेंचुरी में ईजाद होता है, रहता तो पहले से ही है, लेकिन जो त्रावणकोर के राजा थे, मतलब प्रेजेंट स्टेट ऑफ केरला आप समझ सकते हैं, उन्होंने इसे काफ़ी ज़्यादा संरक्षण दिया था। इसके बाद अगले को देखते हैं मणिपुरी को। तो मणिपुरी जो है ये मणिपुर क्षेत्र में फेमस है, और मणिपुरी डांस में अगर माइथोलॉजिकल ओरिजिन को हम लोग मिलाकर देखें तो इसमें गलत बात नहीं होगी, सही बात है, ठीक है। गंधर्वों और भगवान शिव पार्वती का ये मिला जुला नृत्य है, दैवीय नृत्य से कहा जाता है, और इसमें जितनी भी चीज़ें हैं वो पौराणिक है। अब फिफ्टीन सेंचुरी का जो समय था उसमें वैष्णविज्म के आगमन के बाद ये काफ़ी ज़्यादा फेमस हो जाता है। तो मणिपुरी को आपने देखा। कथक जो है वो यूपी का है, यहाँ ठीक नीचे आप देख रहे हैं, और इसका अगर ओरिजिन देखा जाए तो ब्रजभूमि से माना जाता है। रासलीला जो वहाँ की है, मतलब गोपियों के साथ भगवान कृष्ण का नृत्य, उसमें इसको उत्पन्न हुआ माना जाता है। कथक ही उत्तर प्रदेश के जो ट्रेडिशनल डांस है उनमें से एक विधा के तौर पे देखा जाता है। इसमें कथिका होती है, कहानियाँ होती हैं और भावभंगिमा होती है। संगीत तो होता ही है जो कि हिंदुस्तानी संगीत की मेन विशेषता है। और जितने भी हमारे एपिक्स हैं, मतलब महाकाव्य हैं जैसे रामायण और महाभारत, उनकी कथा को यहाँ संदर्भ के तौर पे लेते हैं। इसके बाद नीचे आप देख रहे हैं सत्रिया। सत्रिया असम का है और इस डांस में जो पंद्रहवीं शताब्दी का समय था, वैष्णव संत थे शंकर देव, उनके द्वारा इसे मॉडर्न तरीके से शुरू किया गया। प्रचलित तो पहले भी था, लेकिन इसे एक तरह से कंपाइल करके इसका जो मॉडर्न फॉर्मेट है वो पेश किया गया। अब आगे चलते हैं और कुछ जो फोल्क डांसेस हैं भारत के उसे देख लेते हैं। तो सबसे पहला है छहू, और ये जो छहू है इसमें राज्य अगर आप देखें तो झारखंड, उड़ीसा और पश्चिम बंगाल तीन जगह पे ये किया जाता है और इसीलिए यहाँ पे नाम एक साथ नहीं दिया है, ठीक। यहाँ आप एक साथ देखें इसे, the word Chhau originate from छाया, मतलब शेडो से ये निकला हुआ शब्द है, छाया शब्द से ये छऊ बना हुआ है। अब इसमें होता क्या है तो मुखौटा पहन के लोग डांस करते हैं। तीन प्रमुख शैलियाँ होती हैं, झारखंड में इसको सरायकेला छऊ कहा जाता है, उड़ीसा में मयूरभंज छऊ कहा जाता है, वेस्ट बंगाल जो है वहाँ पे पुरुलिया छऊ कहा जाता है, पुरुलिया छऊ कहा जाता है। और 2010 में यूनेस्को की जो मानवता की अमूर्त सांस्कृतिक विरासत वाला पूरा ग्रुप है, मतलब वर्ल्ड हेरिटेज साइट के तौर पे, उसमें इसको शामिल किया गया। ये साइट तो है नहीं, तो यहाँ विरासत के तौर पे इसे शामिल किया गया। देखिए हेरिटेज किसी भी प्रकार का हो सकता है, वो एक साइट भी हो सकती है और एक कला भी हो सकती है। तो जो कलाएं होती हैं उनको अमूर्त सांस्कृतिक विरासत के तौर पे शामिल किया जाता है। कुल मिलाकर ये यूनेस्को की लिस्ट में शामिल है, इतना आपको पता होना चाहिए। इसके बाद गरबा को देखते हैं। गरबा कहाँ का है? गुजरात का है। और अगला देखते हैं, अगला है तरंगमेल। गरबा के बारे में आप जानते हैं, नवरात्र के अवसर पे किया जाता है, ये गुजराती नृत्य है। और तरंगमेल जो है ये गोवा का है, दशहरा और होली के अवसर पे इसे पेश किया जाता है। घूमर, घूमर और गंगोर कहा जाता है इसको, दोनों नाम एक ही है। तो ये राजस्थान का है, राजस्थान में जो भील ट्राइब है वहाँ की लेडीज़ इसे करती हैं और ये एक लोक नृत्य है, इसमें कोई डाउट नहीं है। कालबेलिया जो है ये भी राजस्थान का है। कालबेलिया वहाँ पे सपेरों को कहा जाता है, ठीक है, जो बीन बजाते हैं। और उस समुदाय की जो महिलाएं मतलब सपेरिन होती हैं वो इसे करती हैं। इसमें काफ़ी ज़्यादा इमोशंस होते हैं, मतलब एक्टिंग ज़्यादा होती है, चेहरे की एक्टिंग ज़्यादा होती है। पोशाकें इसमें काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होती हैं क्योंकि वो सांप जैसी होती हैं। इसके बाद देखिए चारबा। चारबा को आप नीचे देख रहे हैं, हिमाचल प्रदेश का है। ये भी एक पॉपुलर फोल्क डांस है हिमाचल प्रदेश में। परफॉर्मेंस इसकी कब होती है? दशहरे के फेस्टिवल पे होती है। हिमाचल का दशहरा काफ़ी फेमस है, तो वो हमने देखा। इसके बाद आप भांगड़ा को देख रहे हैं, भांगड़ा और गिद्दा। तो इसमें भांगड़ा और गिद्दा है तो एक ही डांस, लेकिन उसमें एक महिला वाला है और एक पुरुष वाला है। भांगड़ा जो होता है उसको पुरुष करते हैं, काफ़ी एनर्जी उसमें होती है, मतलब बहुत एनर्जेटिक होता है, बहुत ऊर्जा के साथ इसको किया जाता है। और गिद्दा जो होता है उसी का फीमेल करेक्शन संस्करण आप कह सकते हैं, एडिशन, तो वो चीज़ दिया हुआ है। देखिए यहाँ पे बता दिया गया है, Giddha is the female counterpart of the male Bhangra. ये हमने देखा, पंजाब रीजन है। दादरा, अब ये दादरा कहाँ का है? ये यूपी का है, ठीक। यूपी में ये एक नृत्य है जो कि अर्धशास्त्रीय रूप में दिखाई देता है, मतलब ये सेमी या पार्शियल क्लासिकल म्यूजिक का ही एक फॉर्मेट है। इसमें जुगलबंदी होती है और लखनऊ क्षेत्र के जो दरबारी नर्तक थे, मतलब नवाबों के दरबार में नाचने वाले नर्तक थे, वो इसे करते थे। जवारा ये एमपी का है, ये बुंदेलखंड रीजन जो मध्य प्रदेश का है वहाँ पे किया जाता है। फसल कटाई के समय इसको अक्सर करने का प्रचलन दिखाई देता है। इसके बाद मटकी को आप देख रहे हैं, ये मालवा क्षेत्र की है। तो अ, मटकी का जो रीज़न है वो तो मालवा है, इसकी परफॉर्मेंस महिलाओं के द्वारा होती है, ये एक बड़ी बात है। और शादी ब्याह के अवसर पे या कोई त्यौहार है तो उस पर इसे किया जाता है। इसके बाद गौर मारिया, बिशन हॉर्न, ये आप देख रहे हैं, तो ये छत्तीसगढ़ का है। गौर मारिया छत्तीसगढ़ का जो बस्तर जिला है वहाँ पे मुरिया ट्राइब के द्वारा किया जाने वाला एक लोक नृत्य है। भैंसे की सींग इसको कहा जाता है, इसीलिए यहाँ पे बिशन हॉर्न लिखा हुआ है। तो असल में देखिए यहाँ शब्द में थोड़ा गलत है, गौर भैंसा नहीं होता है और न ये बाइसन है। इसको इंडियन बाइसन लोग कहते हैं, लेकिन वो गलत चीज़ है। ये गोवंशी है, मतलब ये जो गाय का कुल है उससे बिलोंग करता है और जितने भी गोवंशी पशु होते हैं उसमें सबसे बड़े आकार का और सबसे हट्टा कट्टा होता है। इसको वेजिटेरियन बॉडी बिल्डर भी कहते हैं, ठीक। तो गौर एक अलग चीज़ है जो कि छत्तीसगढ़ का ऐसे आम दिखने वाला पशु है, कुछ रा, जो राजकीय पशु है उसका दर्जा भी इसे प्राप्त है। तो यहाँ आपने देखा कि गौर इसमें इंपॉर्टेंट होता है, गौर के जो सींग होते हैं वैसा डिज़ाइन बना के ये नृत्य करते हैं। इसके बाद अलकप को आप देखिए, ये झारखंड वेस्ट बंगाल दोनों में दिखाई देता है, आलकाप इसको कहा जाता है। तो आलकाप झारखंड की जो राजमहल की पहाड़ियाँ हैं वहाँ भी होता है, और पश्चिम बंगाल में जो मुर्शिदाबाद वाला क्षेत्र है, मालदा वाला क्षेत्र है, वहाँ पे ग्रामीण नृत्य नाटिका के तौर पे इसे किया जाता है। इसके बाद आप बिरहा देखिए तो बिहार का है बिरहा, और इसमें कई सारे वेरिएंट होते हैं। मतलब जो भिखारी ठाकुर थे उनके नाम को आप जानते होंगे, इन्हें भोजपुरी का शेक्सपियर कहा जाता था। तो उनके द्वारा एक विदेशिया नाम का एक प्रचलन किया गया, मतलब पुस्तक लिखी गई और उसमें काव्य शैलियाँ थी। तो विदेशिया की जो पंक्तियाँ हैं या गीत हैं उसी को बिरहा में अलापा जाता है। विरह गीत है इसीलिए इसका नाम है बिरहा, मतलब इसमें वियोग होता है, श्रृंगार रस का जो वियोग वाला फॉर्मेट है ना वो यहाँ पर दिखाई देता है। तो इसमें वो महिलाएं इस बिरहा को अलापती हैं जिनके कि पति घर से दूर चले गए होते हैं, और पहले के ज़माने की जो महिलाएं होती थी उनका सब कुछ उनके पति ही होते थे, अगर पति नहीं है तो फिर उनका कोई न तो इज्जत होती थी न कद्र होती थी, ऐसी बुरी कंडीशन थी। तो उनके लिए इससे ज़्यादा दुखदाई कुछ नहीं हो सकता था कि उनका पति जो है वो विदेश चला गया, अब सास ननदें जो है उन्हें सताएंगी। चलिए पाइका को देख लीजिए, उड़ीसा। तो उड़ीसा में इसका प्रचलन है और पाइका जो है ये एक मैटेरियल फोल्क डांस है, मतलब विवाह के अवसर पे किया जाता है। एक चीज़ और है कि यहाँ देखिएगा, माफ़ कीजिएगा यहाँ थोड़ा सा बोलने में मिस्टेक हुआ, उड़ीसा का ये मुख्य रूप से है और ये मूल रूप से फोल्क डांस है, युद्ध का समावेश इसमें होता है, ये विवाह वाला जो सॉन्ग है या डांस है उसके तौर पे नहीं देखा जाता है। इसमें पाइका एक भाले का नाम होता है, ठीक, लंबा भाला होता है और युद्ध का पूरा सीन इसमें पेश किया जाता है। आगे चलते हैं, बारूगुम्बा नृत्य को आप देख लीजिए, बागुम्बरा नृत्य भी इसको कहा जाता है, असम का है, बोडो जनजाति इसको करती है और इसमें प्रकृति और पर्यावरण का काफ़ी मेल होता है। जाट जटिन ये बिहार का है, मतलब इसमें उत्तरी भाग जो है वहाँ पे मिथिलांचल वाले रीजन में किया जाता है, विवाहित जो जोड़े होते हैं वो इसे करते हैं। इसके बाद झूमर या झमुहर को आप देख रहे हैं, ये क्रम से है, ठीक है, झमुहर इसको कहा जाता है। झारखंड और उड़ीसा दोनों जगह ये प्रचलित है और झारखंड और उड़ीसा के जो जनजातीय लोग हैं उनके द्वारा इसे पेश किया जाता है। ये फसल कटाई के समय करने वाला नृत्य है। डंडा जात्रा जो है ये उड़ीसा की है, ये भारत के जो प्राचीन लोक कलाएं हैं उसमें से एक है और उड़ीसा में ये नृत्य जो है ये नृत्य, नाटक, संगीत सब कुछ इसमें मिला हुआ होता है। बिहू असम का है, ये आपने पीछे देखा, स्त्री पुरुष दोनों इसको करते हैं। थांगटा को आप देख लीजिए यहाँ नीचे, ये मणिपुर का है और ये भी जो है ये युद्ध नृत्य है, ठीक, थांगटा भी एक प्रकार का युद्ध नृत्य है। थांग का मतलब होता है तलवार, और टा मतलब होता है भाला, तो दोनों को मिलाकर यहाँ पे बना है थांगटा, यानी तलवार और भाला दोनों इसमें यूज होते हैं। रंगम या रंगमा को देख लीजिए तो ये नागाओं के द्वारा किया जाता है, नागालैंड वाले एरिया की तरफ होता है। रंगीन इसमें कपड़े होते हैं, काफ़ी कलरफुल आभूषण होते हैं, सिर पर कवच पहने रहते हैं, काफ़ी सजे धजे रहते हैं और तरह तरह के युद्ध जो होते हैं उनका ये सीन पेश करते हैं, तो बहुत अच्छा आकर्षक नृत्य होता है। इसके बाद एक और यहाँ नीचे आप देखेंगे सिंगी छम, कई सारे हैं। तो सिंगी छम जो है ये सिक्किम का है, ठीक, यहाँ आप देखें। और इसमें होता क्या है, ये सिक्किम में मुखौटा डांस के तौर पे किया जाता है। जो फर वाले कपड़े होते हैं उसको यहाँ के जो डांसर होते हैं वो पहने रहते हैं, पशुओं के खाल से ये बने रहते हैं। और बर्फ़ के शेर का एक स्टैचू वहाँ पे बनाते हैं, शेर की मुद्राएं बनाते हैं। और खान चेंग जोंग जो होते हैं, मतलब यहाँ पे खान चेंग जोंग का मतलब क्या है, कंचनजंगा की जो पीक है उसको कहा जाता है, उसको ये पूजा करते हैं, श्रद्धांजलि देते हैं, ठीक। इसके बाद कुम्मी को देखिएगा, कुम्मी यहाँ नीचे ही है, ये पॉपुलर फोल्क डांस है तमिलनाडु और केरला का। और इसके बाद मईलट्टम को देख लीजिए, ये केरल तमिलनाडु में फेमस है। मईलट्टम जो है ये केरल तमिलनाडु में जो यंग गर्ल्स होती हैं उनके द्वारा अच्छे अच्छे कपड़े पहनकर, मतलब मोरनी बनकर किया जाता है। काफ़ी ज़्यादा इसमें जो कलरफुल पगड़ियाँ होती हैं, बेग्स होती हैं, फेदर्स होते हैं, मतलब पूरी मोर की वेशभूषा बनाकर इसे करते हैं। इसके बाद भुट्टा बोमलू को देख लीजिएगा, ये बुट्टा है असल में, बुट्टा बोमलू इसको कहा जाता है। तो ये शाब्दिक अर्थ इसका मतलब क्या होता है, टोकरी वाले खिलौने। बुट्टा बोमलू का मतलब होता है टोकरी वाले खिलौने। आंध्र वाले क्षेत्र में ये फेमस है, जो पश्चिमी गोदावरी डिस्ट्रिक्ट है वहाँ का ये प्रसिद्ध नृत्य है। कराई कोट्टिली को देख लीजिए, कोट्टिल कली भी इसको कहा जाता है, कराई कोट्टी कली। तो ये केरल में है और केरल में ये मंदिर नृत्य के तौर पे देखा जाता है। ओणम के समय जब बढ़िया फसल हो जाती है तो उस अवसर पे इसे किया जाता है। हार्वेस्टिंग लोग कर लेते हैं तो उसके बाद इसे करते हैं। इसमें महिला और पुरुष दोनों खुशी मनाते हैं। पड़ियनी को देखिए, यहाँ पे ये साउदर्न केरला जो है वहाँ पे फेमस है और ये भी एक मार्शल आर्ट पे ही बेस्ड डांस है, मतलब इसमें युद्ध का जो दृश्य है वो पेश किया जाता है। इसके अलावा लक्षद्वीप के भी कुछ इलाकों में ये फेमस है। और इसके बाद अगला देखते हैं, ये को, कोलकली परिचा कली है, ठीक, कोलकली परिचा कली है और ये पार, ये भी एक तरह का युद्ध नृत्य है, मतलब इसमें भी युद्ध का ही सीन पेश करते हैं। अब इसमें आप देखिए कि केरल और लक्षद्वीप के इलाकों में इसको भी करते हैं। आगे चलते हैं, पट्टा कुनीथा को देखिए, ये कर्नाटक का है, मैसूर क्षेत्र में इसका प्रसिद्ध जो प्रदर्शन है वो होता है। चकियार कुथु को आप देख सकते हैं, यहाँ पे है, देखिए इसे, ये पट्टा कुनीथा है और पट्टा कुनीथा में कर्नाटक वाला जो क्षेत्र है वो आता है, मैसूर क्षेत्र का ये लोकप्रिय नृत्य है। इसके अलावा चकियार कुथु, कुथु जो है ये केरल का है, ठीक। झूमर जो है ये पंजाब का है, परफॉर्मेंस इसकी जो सिख लोग हैं वो करते हैं और इसमें जो आसपास के एरिया है वहाँ हार्वेस्टिंग हार्वेस्टिंग जो सीज़न होती है उसमें किया जाता है इसे। इसके बाद आगे चलते हैं, कर्मा नाच को देखिए, ये कर्मा नाच है। इसकी जो परफॉर्मेंस है ये भी ट्राइबल फेस्टिवल पे ही होता है। कर्मा नाम का फेस्टिवल होता है, उस पर जो अलग अलग तरह की जनजातियाँ होती हैं ईस्टर्न इंडिया में, वो इसको परफॉर्म करती हैं। छोटा नागपुर का प्लेटू वाला जो पूरा रीजन है वहाँ पे इसका प्रचलन है। राउत नाच को देखें तो राउत नाच जो है ये छत्तीसगढ़ का है। इसमें जो परफॉर्मेंस है इसमें यादव कम्युनिटी शामिल होती है और specially during the festival of Diwali, Diwali के जो त्यौहार का अवसर होता है उस पर इसको किया जाता है। दुम दुमहल को देख लीजिए, ये जम्मू कश्मीर का है। इसमें जो परफॉर्मेंस है वो वहाँ की वत्तल ट्राइब के द्वारा होता है, मतलब वत्तल जनजाति जो है वो इसे पेश करती। फुगड़ी जो है ये महाराष्ट्र और गोवा दोनों में प्रचलित है। कोंकण क्षेत्र में महिलाएं इसको करती हैं। चेराव ये मिजोरम का है, यहाँ आप देख रहे हैं, ये भी एक तरह का फोल्क डांस है। मिजोरम में इसकी परफॉर्मेंस बम्बू स्टिक्स के माध्यम से होती है। दलखई को देखिए, यहाँ पे उड़ीसा क्षेत्र इसका है। Mostly performance perform during the festival of Dussehra, मतलब दशहरे के त्यौहार के अवसर पे इसको आयोजित किया जाता है। और हुली वेशा है, तो हुली वेशा ये कर्नाटक का है, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं। इसमें जो परफॉर्मेंस है ये कोस्टल कर्नाटक में होती है, मतलब तटवर्ती जो कर्नाटक का क्षेत्र है वहाँ पे होती है। और इसमें बाघ की तरह के दिखने वाले जो मुखौटे हैं और वेशभूषा है उसको पुरुष लोग धारण करके नृत्य करते हैं। टिप्पणी यहाँ आप देखिए, टिप्पण या टिप्पणी ये गुजरात का है, originating from Saurashtra region of Gujarat, जो गुजरात का सौराष्ट्र प्रांत है वहाँ से इसका ओरिजिन माना जाता है। तेरा ताली ये राजस्थान का है, इस पर कई बार क्वेश्चन बन चुका है। कमार नाम की जो ट्राइब है राजस्थान की, उसके द्वारा इसका परफॉर्मेंस दिया जाता है। होजागिरी जो है ये त्रिपुरा का है, ठीक, इसे हमने देखा। तो यहाँ तक हमने कुछ जो डांस है उनके बारे में प्रश्न परिचय परिचय प्राप्त किया। अब इसके बाद फोल्क थिएटर को देख लेते हैं एक बार। तो लोक नाट्य कला में अगर देखें तो to better understand folk theatres across India let us classified them into three category. बेहतर समझ के लिए इनको तीन भागों में बांटा गया है, मोटी बात है। एक तो रिचुअल्स हैं, मतलब अनुष्ठानिक होते हैं। दूसरे जो है वो मनोरंजन के आधार पे, मतलब इंटरटेनमेंट बेसिस पे बनाए जाते हैं। और तीसरी जो वेराइटी यहाँ पे है वो दक्षिण भारतीय नाट्य कला की हो गई, मतलब साउथ वाला अपना एक अलग ही स्टाइल है, तो साउथ इंडियन थिएटर। अब इन्हीं के नाम के आधार पे देखते हैं तो सबसे पहले देखते हैं रिचुअल्स को। इसमें अंकिया नाट है, यहाँ आप देख रहे हैं, रामलीला है, रासलीला है और भूत भूत आराधना इसको कहा जाता है, ठीक है, यहाँ सिर्फ भूत दिया हुआ है तो भूत आराधना कहा जाता है, और रमन, ये सब जो है ये रिचुअल थिएटर है। और इसके बाद आप देख रहे हैं यहाँ पे ये इंटरटेनमेंट वाला सेक्टर है, तो इंटरटेनमेंट वाले सेक्टर में भवई, दसकठिया, इसके अलावा गरोड़ा, जात्रा, करियला और मांच भी है, मांच मध्य प्रदेश में फेमस है। नौटंकी, ओजापाली, पंडवानी, पोवाडा, स्वांग, तमाशा, बिल्लू, पाटू, भांड पाथेर, माओना, दशावतार, भांड, बहुत सारे नाम हैं, बहुत सारे नाम हैं, इसमें तो कुछ ही दिए हुए हैं। और साउथ इंडियन जो नाट्यकला है उसमें थिएटर वाले क्षेत्र में यक्षगान आता है, सबसे पुराना यही है यक्षगान। इसके अलावा बुर्रा कथा है, पगती, बेशालू, बायलता, ताल मड्डाले है, थेयम है, कृष्णट्टम है, कुरुवंजी है। कुरुवंजी पर प्रश्न आ चुका है तो इनसे आप सतर्क रहिएगा, नाम जानते रहिए, क्षेत्र जानते रहिए। अब नीचे जो फोल्क थिएटर है उन्हें दिया हुआ है, स्टेट दिया है और उसके जो इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक्स हैं वो दे रखे हैं। तो सबसे पहले हमने देखा था अंकिया नाट को, वहीं से शुरू होता है।
अंकिया नाट का जो क्षेत्र है वो असम है। नाम तो आपने पहले ही देख लिया है, अब इसमें इंपॉर्टेंट वही है कि आप इसके जो फैक्ट हैं उसे जानिए और जो स्टेट इसका फेमस है उसे जानिए। तो अंकिया नाट ये असम का है और ये एक तरह का ट्रेडिशनल वन एक्ट प्ले है, असम में प्रचलित है। मतलब एक ही आदमी इसमें, माफ़ कीजिएगा, इसमें एकांकी जो कला विधा है उसका पेश, जो मंचन है वो पेश किया जाता है। एकांकी का मतलब ये होता है कि उसमें एक ही अंक होता है, वो नाटक बहुत बड़ा नहीं होता है, छोटी सी कहानी होती है, जल्दी समाप्त हो जाती है। और इसकी शुरुआत करने वाले वैष्णविज्म के एक बड़े संत थे, इनका नाम था शंकर देव, उनके शिष्य थे माधव देव। तो दोनों गुरु शिष्य जो है वो अंकिया नाट को शुरू करते हैं फिफ्टींथ सिक्सटीन सेंचुरी के आसपास। इसके बाद रामलीला है, तो ये यूपी का है और दशहरे से पहले भगवान राम का जो पूरा जीवन चरित है, विशेष रूप से तुलसीदास का जो रामचरितमानस नाम का महाकाव्य है, उससे, उससे आधार बनाकर या उसकी कहानी को आधार बना के कभी-कभी क्या होता है कि वाल्मीकि रामायण जो मूल महाकाव्य है, रामायण के नाम से जिसे हम जानते हैं, उससे कथा ली जाती है, लेकिन ज़्यादातर उसमें अंश जो होता है या चौपाइयाँ गाई जाती हैं वो रामचरितमानस की होती हैं, तो उसी को आधार बना के पूरा भगवान राम का जो चरित्र है उसको यहाँ प्ले किया जाता है। अब इसमें टाइम पीरियड होता है, दस दिन का होता है, उसमें भगवान राम का जन्म होता है, उसके बाद वो बड़े होते हैं, शिक्षा ग्रहण करते हैं, वन को जाते हैं, विवाह होता है उससे पहले, फिर वन को जाते हैं, वहाँ पे सीता जी का हरण होता है, वो सारा चीज़ें जो घटनाएं मुख्य मुख्य हैं वो दर्शाया जाता है। हनुमान जी लंका जलाते हैं, फिर वहाँ से सीता जी को लोग बचा कर ले आते हैं, मतलब रावण का वध होता है, विभीषण को राजा बनाया जाता है, वो सारी कहानियाँ इसमें आती हैं। तो रामलीला का प्रचलन उत्तर प्रदेश में शुरू किसने करवाया था? ये तुलसीदास जी के द्वारा ही स्टार्ट किया जाता है। इसके बाद भूत आराधना को देखिए, ये कर्नाटक का है, ठीक। भूत आराधना में क्या होता है, इसमें आत्माओं की पूजा की जाती है। तो भूत का मतलब यहाँ भूत प्रेतों से नहीं है, जो मृतक पूर्वज हैं, मतलब मर चुके माता पिता या उनसे पहले के पूर्वज हैं, तो उनकी उपासना यहाँ पे की जाती है, उन्हें एक श्राद्ध तौर, तौर पे अर्पित किया जाता है। रमन को देखिएगा, ये उत्तरांचल या उत्तराखंड वाले क्षेत्र में प्रचलित है और गढ़वाल रीजन जो है वहाँ पे मेनली मतलब एक रिचुअल ड्रामा के तौर पे देखा जाता है। अब इसमें स्थानीय जो भूमियाल देवता है, डाइटी है, उनको ये पूरी तरह से समर्पित होता है। मानवता की अमूर्त जो सांस्कृतिक विरासत है, मतलब यूनेस्को की लिस्ट में ये भी शामिल है, ठीक है, यूनेस्को की लिस्ट में रमन को भी शामिल किया गया है, तो इसको आप याद रख सकते हैं। इसके बाद यहाँ आप देखिए भावई, भावई जो है ये राजस्थान का है, ठीक। और अगला कौन सा है, दशकठिया, ये उड़ीसा का है। गरोड़ा जो है ये गुजरात का है और ये जो पॉपुलर आर्ट है ये गरोड़ा नाम के ब्राह्मण कम्युनिटी जो गुजरात की है वहाँ से निकल कर आया है। जात्रा ये ईस्टर्न इंडिया का है। अब इसके बाद करैला को आप देख रहे हैं, ये करीला या करीला जो है ये हिमाचल प्रदेश का है। माच ये मालवा रीजन जो मध्य प्रदेश का है वहाँ का है और ये मध्य प्रदेश का राजकीय लोक नाट्य है, मतलब वहाँ पे इसे राजकीय नाट्य का दर्जा प्राप्त है। अगला देखते हैं नौटंकी। नौटंकी जो है ये एक स्वांग का ऑफशूट मान सकते हैं आप इसे। इसमें मो, मोस्ट पॉपुलर फॉर्म ये पूरे थिएटर का देखा जाता है। थिएटर की अगर बात आती है तो नौटंकी उसमें पहले, ये हम लोग ऐसे भी कह देते हैं क्या नौटंकी चालू है, तो नौटंकी का मतलब क्या है कि आप कोई ड्रामा कर रहे हैं।
नॉर्थ इंडियन जो पूरा रीजन है वो इससे भली भांति परिचित है और अबुल फजल की जो आईन अकबरी थी उसमें इसका भली भांति मेंशन भी किया गया है, तो आप वहाँ से संदर्भ ले सकते हैं। इसके बाद अगला है ओजापाली। ओजापाली असम का है, यूनिक ये नैरेटिव थिएटर कहा जाता है। असम में प्राइमरली इसको एसोसिएट करने वाले, मतलब इसको जो वहाँ का फेस्टिवल है उससे एसोसिएट करके देखा जाता है। तो कोई भी जो सॉन्ग होता है या फोल्क डांस होता है उसको हम लोग फेस्टिवल से ज़्यादा अटैच करके देखते हैं, वहीं से वो पैदा ही हुआ रहता है। मतलब किसी भी नृत्य को करने का उद्देश्य क्या होता है? अपनी खुशी को जाहिर करना, मेन पर्पज़ तो वही है। तो त्यौहार के अवसर पर लोग अपनी प्रसन्नता जाहिर करते हैं, वही चीज़ यहाँ दी हुई है। तो इसमें हमने देखा ओजापाली जो है ये वर्णनात्मक नाट्य कला विधा होती है, मनसा देवी और नाग देवी की इसमें पूजा की जाती है। और इसके बाद पोवाडा को आप देख रहे हैं, पोवाडा यहाँ पे है महाराष्ट्र में, और इसमें शिवाजी ने अफजल खां को मारा था, बगनखा पहनकर वो गए थे अफजल खां से मिलने के लिए, क्योंकि उन्हें पता था कि अफजल खां उन्हें घेर कर मरवाना चाहता है। तो शिवाजी पहले से ही दूरदर्शी व्यक्ति थे, वो जानते थे, तो वो हाथ में नुकीले नाखून पहनकर जाते हैं और उसे चीर देते हैं अफजल खां को वहीं। तो वो घटना यहाँ दिखाई देती है, मतलब उसका पूरा वर्णन किया जाता है पोवाडा। इसके बाद देख लीजिए यहाँ स्वांग, यहाँ राजस्थान और हरियाणा दोनों क्षेत्रों में इसका प्रचलन है स्वांग का। ये नौटंकी जैसा ही है तो इसमें ज़्यादा एक्सप्लेनेशन की ज़रूरत है नहीं। इसके बाद तमाशा देख लीजिए, तमाशा भी नौटंकी की ही एक विधा है जो कि क्षेत्रवार विकसित हुई है, तो महाराष्ट्र में इसका डेवलपमेंट हुआ है। भांड पाथेर ये जम्मू कश्मीर का है, भांड पाथेर ये जम्मू कश्मीर का है, ठीक। और भावना कहाँ का है? भावना असल में भावना शब्द से बना हुआ है, तो ये माजुली द्वीप जो एकमात्र द्वीपीय जिला है असम का, काफ़ी बड़े साइज का है, ब्रह्मपुत्र में बीच में बना हुआ है, तो वहाँ पे फेमस है। दशावतार यहाँ नीचे आप देख रहे हैं, ये कहाँ का है? इसका रीज़न आपको पता है, महाराष्ट्र का है। यहाँ वैसे दे दिया है लेकिन यहाँ होना चाहिए था उसे। तो ये एक पॉपुलर डांस या ड्रामा, आप डांस कम ड्रामा कह सकते हैं। गोवा वाले क्षेत्र में भी नॉर्थ वाला जो पार्ट है ना, वहाँ कुछ कुछ दिखाई देता है, लेकिन ज़्यादा नहीं। मेनली ये महाराष्ट्र का ही है। विशेष रूप से जो सिंधुदुर्ग है ना महाराष्ट्र का, वहाँ पे इसको किया जाता है, किसानों के द्वारा किया जाने वाला ये कोंकण क्षेत्र का लोकप्रिय रूप है। इसके बाद भांड को आप देखें तो पंजाब और यूपी दोनों में नकल, मतलब नकल शब्द जो है वो भांड का ही एक दूसरा रूप कहा जाता है। यहाँ आप इसे देख रहे हैं, नकल जो है ये पंजाब में कहा जाता है और भांड जो है वो यूपी में कहा जाता है। कहते हैं भांडागिरी लगा के रखी हुई है। तो किसी की हम नकल उतारते हैं, मतलब कोई व्यक्ति है उसको हम लोग चिढ़ाने के लिए या उसको हंसाने के लिए नकल उतारते हैं, तो देखने में बड़ा आनंददायक होता है। इसके बाद विल्लू पट्टू को देख रहे हैं, तो विल्लू पट्टू जो है ये केरल तमिलनाडु दोनों में फेमस है। अब इसमें अगर आप देखें पूरा विल्लू पट्टू को तो ये धनुर्गीत है, इसमें धनुष और बाण का जो जिक्र है वो दिखाई देता है। केरल और तमिलनाडु के कुछ हिस्सों में जो लोकप्रिय संगीत नाट्यकला है उसके तौर पे इसे देखा जाता है। रामायण की कहानियों को एक धनुष के आकार का बाजा होता है, मतलब म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट होता है, उसकी सहायता से, मतलब उसे बजाकर वर्णित किया जाता है। यक्षगान यहाँ पे है, ये कर्नाटक का है यक्षगान।
इसके बाद आगे बढ़ते हैं, बुर्रा कथा को आप देखिए, ये आंध्र की है। और पगति, ये आप देखिएगा, पगति वेशालू, ये तेलंगाना और आंध्र प्रदेश का है, मतलब पहले दोनों एक ही में था तो ये एक साथ था, यहाँ दिया नहीं है, यहाँ दे दिया है बल्कि, तो इसे इस जगह पे होना चाहिए था। मूल रूप से ये आंध्र क्षेत्र जो है कृष्णा डिस्ट्रिक्ट, वहाँ पे डेवलप हुआ है और तेलंगाना रीजन भी अब इसमें आ जाता है, ट्रेडिशनल ये पॉपुलर वहाँ का फोल्क डांस है। इसके बाद अगला वाला क्या है, ये बायलता है, ये कर्नाटक का है। और ताल मड्डाले ये कर्नाटक और केरल दोनों में फेमस है। थेयम को देखिए, थेयम जो है वो केरल का है और इसकी परफॉर्मेंस केरल में जो भूत कोल नाम की प्रथा है उसके आधार पर किया जाता है। कर्नाटक में भी फेमस है, कर्नाटक में भी वो जो रिचुअल है वो दिखाई देती। कृष्णाट्टम को देखें तो ये केरल में फेमस है, सत्रहवीं शताब्दी के बीच में रंगारंग ये नृत्य नाट्य कला के तौर पे डेवलप होता है। और कुरुवंजी जो है ये तमिलनाडु का है। तो इसे हमने यहाँ तक देखा। अब इसके बाद जो मार्शल आर्ट भारत की है उसको एक बार देख लेते हैं। तो सबसे पहले हम मार्शल आर्ट में देखेंगे कलारी पट्टू को। और ये जो कलारी पट्टू है ये भारत के सबसे पुराने मार्शल आर्ट में से देखा जाता है, ओल्डेस्ट है, ठीक। अब इसका अभ्यास दक्षिण भारत के जो अधिकांश हिस्से हैं वहाँ पे होता है, लेकिन जो तीसरी शताब्दी ईसा पूर्व का समय था उसमें केरल स्टेट में ये सबसे पहले स्टार्ट होता है। इसके बाद अगला वाला है शिलंबम, ये तमिलनाडु का है। और आप देख रहे हैं थांगता है, सरिक सरक इसको कहा जाता है, मतलब इसमें दो अलग अलग वेराइटी होती है, एक ही डांस के दो प्रकार होते हैं, तो मणिपुर में ही होता है। चेबी गदगा या छीबी गदगा इसको कहते हैं, ये मणिपुर का है। परिखंडा को आप देख रहे हैं ये बिहार का है, राज्य आपको याद रखने हैं। तोड़ा जो है ये हिमाचल प्रदेश का है। और मर्दानी खेल ये आपका है महाराष्ट्र का। लाठी जो है ये पंजाब और बंगाल का है। और इम्बुआई कुश्ती जो है ये मिजोरम का है। कुट्टू वरिसाई जो है ये सबसे पहले संगम साहित्य में इसका जिक्र हमें दिखाई देता है, मतलब पहली या दूसरी शताब्दी ईसा पूर्व की बात है। और कुट्टू वरिसाई का मतलब क्या होता है, खाली हाथ से युद्ध करना, इसमें कोई आ, मतलब औजार नहीं होता है, ये ऐसे ही इम्पटी हैंड से इसको युद्ध को किया जाता है, ये बड़ी बात है। साथ में मुष्टि युद्ध को आप नीचे देख रहे हैं तो ये जो मुष्टि युद्ध है ये मल्ल युद्ध का प्रकार है, वाराणसी में इसका प्रचलन ज़्यादा है। पाइका अखंडा कहा जाता है, ये पा, पाइका अखाड़ा होता है असल में, तो पाइका अखाड़ा जो है ये उड़ीसा का है। इसके बाद आप देखिए स्काई है, स्काई जो है वो जम्मू कश्मीर का है। और काठी सामू जो है वो आंध्र का है, ठीक। इसके बाद बंदेश को आप देख रहे हैं, ये भारत मतलब जो पूरा इंडिया का क्षेत्र है उसमें अलग अलग जगह दिखाई देता है। मल्ल युद्ध जो है ये साउथ इंडिया का है। इसके बाद आप मल्लखंब को देख रहे हैं तो ये महाराष्ट्र क्षेत्र में प्रचलित था, लेकिन वैसे अगर देखा जाए तो ये मध्य प्रदेश का राष्ट्रीय खेल है। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं, मतलब वहाँ का राजकीय खेल कहना ज़्यादा सही रहेगा। बारहवीं शताब्दी में महाराष्ट्र में ये शुरू हुआ था, शुरुआत वहाँ से होती है। मिजोरम का एक और यहाँ पे दिया हुआ है, इसे देखिए, ये है ईशु कन्वर, ईशु नावर इसको असल में कहा जाता है, मिजोरम का है। और किरिप साल्डू ये दोनों जो है ये निकोबार के हैं, जबकि वर्मा आती जो है ये तमिलनाडु का है। यहाँ तक हमने देखा।
अब यहाँ देखना है रिप्रेजेंटेटिव लिस्ट को, जो कि इंटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज की है ह्यूमैनिटी वाली, मतलब वही मानवता की अमूर्त सांस्कृतिक विरासत जो यूनेस्को की लिस्ट है उसके हिसाब से। तो तेरह अमूर्त विरासतों के नाम यहाँ हम एक क्रम से देखेंगे। पहला आप देख रहे हैं कुडियट्टम, ये संस्कृत का नाट्य कला है, मतलब संस्कृत थिएटर के तौर पे आप इसे समझ सकते हैं। 2008 में इसे इंक्लूड किया गया। केरल में जो चकियार है, ये हिंदुओं की एक सब ट्राइब होती है, तो उनके द्वारा किया जाने वाला नृत्य और नाटक है। इसमें पुरुषों की भूमिका वो निभाते हैं। और रामलीला को शामिल किया गया था 2008 में, भी शामिल हुआ था। ये पॉपुलर फोल्क ड्रामा मतलब अभिनय कला के तौर पे देखा जाता है। दशहरे से पहले वही भगवान राम का पूरा जीवन चरित्र जो है वो अभिनय के माध्यम से, गीत के माध्यम से, नृत्य के माध्यम से और संवाद के माध्यम से पेश किया जाता है। वेद पाठ की परंपरा मतलब वैदिक चैंटिंग जो है वो उसको इंक्लूड किया गया था 2008 में। ओरल ट्रेडिशन ये वेदों से लिया गया है और इसमें कई सारे जो पथ हैं वो देखे जाते हैं। रीतिगत ये होता है मूल रूप से, ठीक, पाठ किए जाते हैं इसमें ढेर सारे। और रमन को इंक्लूड किया गया था 2009 में और ये एक रिलीजियस फेस्टिवल और रिचुअल थिएटर के तौर पे देखा जाता है। उत्तराखंड में चमोली जिले में जो पैखंडा घाटी है वहाँ के सलूर डंगरा गांव में ये हिंदू लोगों के द्वारा किया जाता है। और इसके बाद अगला वाला है ये मुडी एटू है, यहाँ पे है, इंक्लूड किया गया था 2010 में यूनेस्को की लिस्ट में। और ये एक धार्मिक उत्सव है, गढ़वाल वाला पूरा क्षेत्र, माफ़ कीजिएगा, जो रीतिगत नाट्य है उसके तौर पे इसे देखा जाता है। धार्मिक तो है ही है क्योंकि देवी काली और राक्षसों के बीच में जो युद्ध हुआ था उसका इसमें पूरा ब्यौरा होता है। लेकिन इसका राज्य दक्षिणी है, केरल राज्य, ठीक है, केरल राज्य का ये लोक नृत्य और नाटक है। मतलब देवी काली ने दारिका नाम के एक राक्षस के साथ युद्ध किया था, तो उसकी जो कथा है, मतलब ये डेमोन दारिका था, तो इसके साथ युद्ध का जो वर्णन है वो दिखाई देता है। इसके बाद कालबेलिया ये राजस्थान का है, इसमें बताने की जरूरत नहीं है। वहाँ की जो सपेरों की जनजाति है उसकी महिलाएं करती हैं और ये सपेरों जैसे जो वस्त्र हैं उसको, मतलब सांपों जैसी या सांपों की केचुली जैसे जो वस्त्र हैं उसको धारण कर लेती, ठीक, उनके द्वारा ये प्रदर्शित किया जाता है। और छऊ को आप देख रहे हैं 2010 में इसको भी इंक्लूड किया गया था। ट्राइबल ये मार्शल आर्ट डांस है, इसका परफॉर्मेंस होता है स्टेट ऑफ उड़ीसा में, झारखंड में और वेस्ट बंगाल में, तीन राज्य इसमें संबंधित हैं, तो आप याद रखिएगा। इसके बाद बुद्धिस्ट चैंटिंग को आप देख रहे हैं, तो Buddhist chanting of Ladakh included in 2012। ये जो बौद्ध पाठ है ये लद्दाख में ही फेमस है, वहाँ ढेर सारे बौद्ध मठ हैं, ये भी आप जानते ही हैं। तो वहाँ पे जो पवित्र बौद्ध मठों में बौद्ध या बुद्धिस्ट टेक्स्ट का पाठ किया जाता है, वाचन किया जाता है, उसको इसमें शामिल किया गया है। आप जानते हैं कि बौद्ध धर्म में दो मेन सेक्ट हैं, एक तो महायान है, दूसरा हीनयान है। लेकिन इसमें महायान और जो नई शाखा डेवलप हुई थी वज्रयान, जादू टोने वाली, उन दोनों का समावेश दिखाई देता है। और मठ के भीतर या घर के भीतर भी जो पुजारी होते हैं उनके द्वारा किया जाता है। संकीर्तन को देखिएगा, इसको इंक्लूड किया गया था 2013 में। रिचुअल सिंगिंग, ड्रमिंग और डांसिंग आर्ट इसमें देखी जाती है मणिपुर की, और इसका ओरिजिन हुआ था फिफ्टीन सेंचुरी एडी में। इसके बाद अब ट्रेडिशनल जो पीतल के बर्तन हैं और ठठेरों की कला होती है, मतलब यूटेंसिल बनाने वाले जो यूटेंसिल मेकर्स होते हैं उनका जो आर्ट है इसको शामिल किया गया, और ये पंजाब की लोकल आर्ट है।
मतलब जडियाला गुरु के ये ठठेरे कहे जाते हैं। जडियाला गुरु कोई संत नहीं थे, ये मास्टर थे, मतलब इन्होंने ईजाद किया था और उसके बाद जो बाकी इनके चेले हैं वो इस कला को आगे बढ़ाते हैं। तो पीतल और तांबे के बर्तन इसमें बनते हैं। 2014 में इसको शामिल किया गया था। ये एक मौखिक कला है, मतलब गुरु शिष्य परंपरा में ही चलती, गुरु अपने चेलों को सिखाता है फिर ये आगे चलती। इसके बाद अगला वाला नवरोज है जो कि पारसियों का त्यौहार है। यहाँ आप देख रहे हैं न्यू ईयर ये पारसियों का होता है, सेलिब्रेट किया जाता है स्प्रिंग फेस्टिवल के तौर पे। और कश्मीरी जो है, मतलब कश्मीरी समुदाय वो इसे स्प्रिंग फेस्टिवल के तौर पे सेलिब्रेट करता है। पर्यावरण के प्रति पारसी समुदाय वैसे भी काफ़ी जागरूक रहता है, तो नौरोज उसी का प्रतीक। इसके बाद योग को शामिल किया गया था 2016 में। देखिए नौरोज को भी 2016 और योग को भी 2016। तो योग को 2016 में शामिल किया गया। इसमें मुद्राएं, ध्यान, श्वास की जो गति, ताल, लय है उसका ध्यान रखा जाता है। गुरु शिष्य परंपरा में ये भी आगे चलता है, तो इसको अमूर्त विरासत में स्थान दिया गया। कुंभ मेले को शामिल किया गया 2017 में, जबकि इसको बहुत पहले हो जाना चाहिए था। और कुंभ मेला जो है ये हिंदू पिलग्रिमेज जो स्थान होते हैं वहाँ पे नहाने के लिए लोग, स्नान का महत्व इसमें होता है, तो अलग-अलग स्थानों पे लगता है। मतलब ऐसा माना जाता है, पीछे आपने अमृत वाली कहानी सुनी थी, तो जहाँ अमृत कलश छलका और बूंदें गिरी नीचे पृथ्वी पर, वहाँ वहाँ पवित्र स्थान माने गए और कुंभ मेला वहीं वहीं आयोजित होता है। तो इसमें कुछ अंतराल होता है और कुछ जगहें होती हैं। कुल मिलाकर चार स्थानों पर इसका आयोजन होता है। प्रयागराज है, हरिद्वार है, नासिक है और उज्जैन है। ठीक, अब इसमें ये क्षेत्रवार घूमता रहता है, तो इसमें से किसी भी स्थान पर प्रत्येक बारह वर्ष के बाद इसका आयोजन होता है। नासिक और उज्जैन में इसे सिंहस्थ कहा जाता है और प्रयागराज और हरिद्वार में कुंभ के नाम से जाना जाता है। छः साल बाद भी जो अर्ध कुंभ होता है वो छः साल के बाद होता है, और जो महाकुंभ होता है या कुंभ पहले कहा जाता था, अभी बीजेपी गवर्नमेंट ने उसका नाम महाकुंभ रख दिया है, तो वो बारह साल के अंतराल पे होता है। और इसमें एक गैप होता है, उसको आप ऐसे समझ सकते हैं कि जो प्रयागराज वाला कुंभ होता है वो हरिद्वार में कुंभ के तीन साल बाद आता है, और नासिक और उज्जैन में जो कुंभ होता है वो तीन साल पहले हरिद्वार वाले कुंभ के मनाया जाता है, ऐसे होता है। ठीक है, नासिक और उज्जैन में कुंभ एक ही वर्ष में या एक वर्ष के अंतराल पे आयोजित होता है। तो ये पूरा इसका आयोजन का मामला है। इसके बाद फोल्क पेंटिंग्स को देख लेते हैं। तो भारत में जो लोक चित्रकारी है उसमें मधुबनी पेंटिंग सबसे पहले आप देखेंगे। अब ये जो मधुबनी पेंटिंग है ये बिहार राज्य में फेमस है, ठीक, traditionally done by women of village around Madhuban town. ये मधुबन टाउन मिथिला रेंज का आता है, ये मैथिली पेंटिंग कही ही जाती है, तो वहाँ की जो महिलाएं हैं उनके द्वारा इसे किया जाता है। और unique art from Bihar word tikuli is local term of bindi worn by women between their eyebrows. मतलब जो भ्रिकुटी होती है ना, मतलब दोनों भौं के बीच का स्थान, वहाँ बिंदी लगाने की जगह होती है, टीका लगाने की जगह होती है, तो वहाँ महिलाएं जो लगाती हैं बिंदी, उसका जो ट्रेडिशनल आर्ट है उसको टिकुली आर्ट कहा जाता है, तो वो भी इसी में शामिल है। ये दोनों कलाएं कहाँ की हैं? बिहार की। इसके बाद पट्टचित्र, पट्टचित्र कला जो है ये ओडिशा की है, और पटुआ कला जो है ये बंगाल की है। सन पटुआ मतलब वही पाट जूट की बात हो रही है।
जूट के जितने भी सामान होते हैं वो यहाँ डेवलप किए जाते हैं। पैटकार चित्रकला जो होती है ये झारखंड की है और कलमकारी पेंटिंग जो है वो आंध्र प्रदेश की है। कलमकारी में क्या होता है, ये जो कला हस्ती है वो इसमें पूरी दिखाई जाती है और इसमें मछलीपट्टनम या मसूलीपट्टनम वाला जो एरिया है वो शामिल होता है। इसके बाद वर्ली चित्रकला है, ये महाराष्ट्र की है, वर्ली से आप वैसे भी गेस कर सकते थे। थांका चित्रकला जो है ये थांका आ, मतलब थांका जनजाति होती है, उसके द्वारा सिक्किम, हिमाचल और लद्दाख रीजन में मनाई, मतलब इसको किया जाता है और अरुणाचल प्रदेश से भी ये संबंधित है। मंजूषा चित्रकारी जो है, पेंटिंग आप देख रहे हैं यहाँ बिहार की है। ये जो मंजूषा है, मंजूषा का मतलब क्या होता है, पेटी या डब्बा। तो भागलपुर वाला जो रीजन है ना, जो अंग महाजनपद किसी ज़माने में जाना जाता था, वहाँ की अंगिका कला के तौर पे इसे देखा जाता है। इसमें जूट के, जूट या कागज़ के डिब्बे बनाए जाते हैं और उस पर कसीदाकारी की जाती है, तो ये मंजूषा पेंटिंग कहलाती है। यहाँ उसके बारे में दिया हुआ है। अंगिका इसको क्यों कहते थे, क्योंकि ये अंग क्षेत्र में डेवलप हुई थी। इसके बाद फड पेंटिंग को आप देख रहे हैं, ये फड पेंटिंग है, राजस्थान की है। और चेरियल पेंटिंग को देखिएगा, चेरियल लपेटन इसको कहा जाता है, स्क्रॉल पेंटिंग भी कहते हैं, तेलंगाना की है। तेलंगाना की ये लोकल आर्ट है और इसमें नक्काशी होती है काफ़ी ज़्यादा, जो एम्ब्रॉयडरी है और नक्काशी आर्ट है वो की जाती है। इसके बाद नीचे आप देख रहे हैं यहाँ पिथोरा पेंटिंग है, ठीक है, पिथोरा पेंटिंग गुजरात और मध्य प्रदेश की है और इसमें गुजरात और मध्य प्रदेश के जो आदिवासी लोग हैं, ट्राइबल लोग हैं, उनके द्वारा इसे किया जाता है, धार्मिक और आध्यात्मिक जो पर्पज़ है उसके तौर पे। सौरा चित्रकला जो है ये उड़ीसा का है और सौरा जनजाति के द्वारा इसको मनाया जाता है। वर्ली चित्रकला के समान ही ये होती है और इसमें जो दीवार पे वॉल पेंटिंग होती है वो की जाती है, भित्ति पर चित्र बनाया जाता है, प्लास्टर लगा के तब उस पर जो ड्राइंग का काम है वो करते हैं। इसके बाद अब कपड़ा की जो कलाकारी है, मतलब उसमें आप देखेंगे कि डाई ट्राई और टाई डाई और इसके अलावा क्लोथ पेंटिंग, क्लोथ प्रिंटिंग, इस तरह की जो वेराइटी है वो आती है। तो एक तरफ जो टाई डाई या फिर क्लोथ पेंटिंग है, क्लोथ प्रिंटिंग है, इसके नाम दिए हैं, अलग-अलग क्षेत्रों में नाम भी भिन्न-भिन्न है, डिटेल उसके बारे में इंफॉर्मेशन है और कहाँ से वो बिलोंग करती है बीच में दिया है, तो इसे देख लेते हैं। सबसे पहले क्या है, ये पागडू बंडू है, ये असल में टाई डाई वाली वेराइटी है, आंध्र प्रदेश की है। इंडोनेशिया आ, मतलब इसका जो इंडोनेशियन नाम है वो इकत है, ठीक है, इकत से ये ईजाद हुआ है। टाई डाई जो टेक्नोलॉजी होती है उसमें कपड़े को पहले बुना जाता है, ठीक है, और उसके बाद फिर उसकी रेजिस्ट बॉन्डिंग की जाती है, फिर उसके बाद उसको रंगा जाता है। इसके नाम से आप वैसे भी गेस कर सकते हैं, टाई डाई मतलब पहले तो उसकी जो बुनाई का काम है वो हो जाता है, उसके बाद उसे टाई यानी बांध देते हैं, कस के बांध देते हैं, फिर रंगते हैं और उसके बाद जब खोलते हैं तो उसमें सलवटें होती हैं। तेलिया रुमाल ये भी रजिस्ट जो डाई टेक्सटाइल है उसके तौर पे देखा जाता है, मतलब ये आंध्र प्रदेश का है और लिटरली इसका जो मतलब क्या आ, मतलब होता है उसे आप देख रहे हैं, मतलब ऑयली हैंडीक्राफ्ट। ये जो हैंकी होती है ना, मतलब रुमाल, इसमें जो धागे इस्तेमाल होते हैं उन्हें तेल में लपेट कर तब बीना जाता है। कपड़े को तैलीय बनाने के लिए जो एल्जरीन रंग होते हैं, असल में तेल में रंग मिला हुआ होता है, ये रंग को पक्का करने का तरीका होता है, तो उससे इसको बीना जाता है।
अजरक छपाई को आप देख रहे हैं, अजरक पेंटिंग ये गुजरात की है, ये ब्लॉक पेंटिंग टेक्सटाइल के तौर पे देखा जाता है और इसमें इंडिगो और मैडर सहित जो जितने भी नेचुरल कलर होते हैं उसको यूज़ करके रजिस्ट डाई जो है वो किया जाता है। और मेनली ये जो कच्छ रीजन है वहाँ पे खत्री जो कम्युनिटी है उसके द्वारा इसे किया जाता है। मातानी पछेड़ी ये गुजरात की है, ठीक है, रिचुअल क्लोथ पेंटिंग के तौर पे इसे हम देख रहे हैं, गुजरात वाले रीजन में है। लिटरली इसका मतलब क्या होता है, बिहाइंड द मदर गॉडेस, मतलब मदर गॉडेस जो हैं अर्थात मातृदेवी जो है उनके पीछे पछौरी, पीछे से ओढ़ाने वाला जो वस्त्र होता है उसको पिछौरी या पछौरी कहते हैं। लाल रंग का होता है, देवी की चुनरी जैसी होती है वैसा, ठीक है, ये चुनरी आप समझिएगा। इसके बाद थिंगमा, ये रजिस्ट डाइंग वाला होता है, जम्मू कश्मीर वाले क्षेत्र में प्रचलित है। ऊनी कपड़े को रंगने के लिए जितने भी नेचुरल हर्बल कलर होते हैं उनको यूज़ करते हैं। जैसे कि आपको काला रंग चाहिए तो उसके लिए फिर जो कोयला होता है उसका यूज़ करते हैं, भूरा रंग अगर चाहिए तो उसके लिए सेब के छिलके का इस्तेमाल करते हैं, प्याज के छिलके को यूज़ करते हैं, डिफरेंट टाइप के कलर डेवलप करते हैं। इसके बाद जदू पटुआ जो पेंटिंग है उसको देख लीजिए, जदू पटुआ इसको कहा जाता है, झारखंड वाली है और जदू समुदाय इसको बनाता है इसलिए इसका नाम है जदू। और पटुआ जो है इसका मतलब होता है, इसमें आप देख लीजिए, Patua means scroll on which the painting are painted by Jadu community. इसका मतलब क्या है पटुआ का मतलब स्क्रॉल। इसके बाद पिछवारी पेंटिंग को देख लीजिएगा, पिछवारी पेंटिंग या पिछवई पेंटिंग दोनों नाम है इसके। राजस्थान इसका मूल क्षेत्र है। पोर्ट्रेट पेंटिंग के तौर पे ये मेनली जानी जाती है। कपड़ा या कागज दोनों ही इसमें यूज होता है। भगवान कृष्ण से रिलेटेड बहुत सारे इसमें चित्र वगैरह बनाए जाते हैं। दाबू छपाई या दाबू प्रिंटिंग को देख लीजिएगा, ये पेंटिंग नहीं प्रिंटिंग है। तो चित्तौड़गढ़ राजस्थान में फेमस है। मड रजिस्ट हैंड ब्लॉक के तौर पे ये प्रिंटिंग जो प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी जो है ये फेमस होती है। मतलब इसमें अनोखापन होता है, कीचड़ से पेंटिंग की जाती है, ये इसकी सबसे बड़ी बात है। कीचड़ के ब्लॉक जो होते हैं वो दाब के लिए दाब के तौर पे यहाँ डेवलप किए जाते हैं, जिससे कि वहाँ स्पॉट, जैसे जिस कपड़े पे रखा गया कीचड़ वहाँ उस जगह पे धब्बा बनेगा, तो उसको फिर उकेर कर चित्रकारी करते हैं। अगली जो चित्रकारी की विधा है या पेंटिंग की यहाँ टेक्नोलॉजी है उसे हम देखेंगे, ये मुथंगी है, पर्ल स्टब्ड एटायर इसको कहा जाता है। ये तमिलनाडु वाले रीजन में है। मूल रूप से मूर्तियों के लिए इसका इस्तेमाल होता है। और सुंगड़ी जो है ये टाई रेजिस्ट डाइंग के तौर पे देखी जाती है, ये टाई डाई जो टेक्नोलॉजी है उसके तौर पे डेवलप हुई है, मतलब पारंपरिक है और तमिलनाडु रीजन में प्रचलित है। ढाला पत्थर पर्दा जो है और कपड़े ये उड़ीसा के हैं, मतलब वहाँ के रंगानी जो कम्युनिटी है उसके द्वारा इसे किया जाता है। कानी शाल जो है इसको जीआई टैग मिल चुका है। और जंगली तिब्बत, इसके अलावा जो लद्दाख पर्वत वाला क्षेत्र है वहाँ जो बकरियाँ होती हैं, चीरू बकरियाँ होती हैं, उनके पेट के बाहरी भाग के जो नाजुक ऊन जैसे बाल होते हैं, उनके बालों से ही ऊन प्राप्त किया जाता है। पश्मीना बकरी होती है, उनसे ऊन प्राप्त करते हैं, तो जो पश्मीना ऊन होता है उससे शॉल बुनते हैं, इसको पश्मीना शॉल भी कहा जाता है, काफ़ी कीमती होता है। कोटपाड़ हैंडलूम को आप देख रहे हैं, यहाँ पे फैब्रिक होता है, मतलब कपड़ा, जीआई टैग इसको भी मिला हुआ है, ओडिशा का है। इसमें बत्तख के डिज़ाइन, हाथ के पंखे, इसके अलावा फूल, पालकी, मछली, जानवर, इस तरह के जो ज्यामिति मतलब ज्योमेट्रिकल पैटर्न वगैरह हैं वो सब इसमें बनाए जाते हैं। और तंगड़िया शाल जो है ये बिंदीदार होता है, इस पर मतलब बॉबी प्रिंट्स बने हुए होते हैं, गुजरात का है। और इस पर बिंदीदार होना मतलब डॉटेड हैंड वोवन जो टेक्सटाइल है वही इसकी विशेषता है।
इसके बाद ट्रेडिशनल रीजनल जो साड़ीज़ है भारत की उसको देख लेते हैं। तो पोचमपल्ली है सबसे पहली, और पोचमपल्ली आंध्र की है। जटिल रूपांकन इसमें होता है, मतलब जितनी भी ज्योमेट्रिकल डिज़ाइन होती है वो इस पर बनी हुई होती है। रेशम का इस्तेमाल होता है, मतलब सिल्क से इसमें जो बिनावट का काम है वो होता है, और सूत भी इस्तेमाल होता है। तो खास बात यह है कि ये जो पोचमपल्ली प्रकार की साड़ी है जो कि आंध्र की मूल रूप से है, ये इंडियन एयरलाइंस की जो महिला कर्मचारी होती हैं वो पहनती हैं। पटोला, पटोला ये पाटन क्षेत्र गुजरात से जुड़ा हुआ है, वहाँ की समृद्ध हस्तशिल्प की साड़ियाँ हैं। इसके बाद अगली है आपकी बालूचरी, यहाँ पे आप देख रहे हैं बालूचरी, और ये मुर्शिदाबाद जो वेस्ट बंगाल वाला रीजन है वहाँ पे फेमस है, इसे आपने यहाँ देखा। अब ये वाला जो है बालूचरी, इसमें पल्लू और किनारा जो होता है ये काफ़ी फेमस होता है, मतलब जो इसके पल्लू होते हैं, मतलब आंचल होता है, उस पर तरह तरह की पेंटिंग होती है जो कि एंशियंट जो हिस्ट्री वाली हिस्टोरिकल टेल्स हैं उसको दर्शाती हैं या पौराणिक कथाओं को दर्शाती हैं। और रेशम के धागों का पूरा जो बड़ा पैमाने पर इस्तेमाल है वो यहाँ किया जाता है। तंचोई जरी का काम जो है ये वाराणसी का है, ठीक है। ये जो तंचोई जरी होती है ये वाराणसी की है और इसमें बनारसी साड़ी में इसका यूज़ किया जाता है। बनारसी साड़ी के बहुत सारे टाइप होते हैं, तो उसमें से ये एक है। और रेशम के कपड़े की बुनाई की जो टेक्नोलॉजी होती है इसमें एकहरा या दो, दोहरा जो ताना है वो इस्तेमाल किया जाता है। और जो बाना होता है, ताना बाना का मतलब समझ रहे हैं, ताना जो है ऐसे होता है, बाना जो है ऐसे होता है, इस प्रकार से। तो बाने जो होते हैं उसमें कई सारे रंग होते हैं। चंदेरी को देखिएगा, ये मध्य प्रदेश की है। सिल्क जरी और कॉटन को मिलाकर इसमें आप एक साथ बुना जाता है। ये जो फैब्रिक है ये काफ़ी ज़्यादा हल्का होता है, हल्के फेदर वाला होता है, और इन्हें हम साड़ी में देख सकते हैं। इसके अलावा आप देखिए इसमें इलकल है, ये कर्नाटक का है, तो रथ और हाथी के इस पे चित्रांकन होते हैं, कसूती कढ़ाई होती है। तांत जो है वेस्ट बंगाल का है, कड़कीला कपास होता है, कटाई की हुई, छपाई की हुई साड़ी होती है। इसके अलावा नौवारी को आप देख लीजिए, यहाँ पे है नौवारी, ये वाला है, ठीक है, महाराष्ट्र रीजन है। सिंगल नाइन यार्ड साड़ी होती है और इसको यहाँ पे अलग ढंग से इसका जो प्रचलन है वो दिखाई देता है। मतलब नौवारी में क्या होता है, नौ गज की पूरी साड़ी होती है, कशाता साड़ी भी इसको कहा जाता है। और बोमकाई जो है ये ओडिशा की है, यहाँ पे दिया हुआ है। सिल्क और कॉटन की साड़ी मतलब मिक्स होता है, और इसमें इकत होता है, एम्ब्रॉयडरी होती है, मतलब कढ़ाई भी होती है, कसीदाकारी होती है। रेशम इसमें मेनली होता है, ये बड़ी बात है। कोनरॉड जो है ये तमिलनाडु का है। कपड़े में आमतौर पे जो धारियाँ होती हैं और चारखाने होते हैं वो पाए जाते हैं। किनारा काफ़ी चौड़ा होता है और किनारे पर पशुओं और प्राकृतिक जो दृश्य होते हैं उनका चित्रांकन किया जाता है। इसे मंदिर साड़ी भी कहा जाता है। कोसा को देखिए, ये छत्तीसगढ़ की है, सिल्क की साड़ी होती है। और पैठनी, ये जो पैठनी या पैठनी है ये महाराष्ट्र की है और इसमें सोने के रंग के धागे जो हैं उससे कढ़ाई करके तोतों के रूपांकन वाली जो साड़ी है उसको डेवलप किया जाता है। कलमकारी को देख लेते हैं, आगे है।
तो देखिए इसे, कलमकारी जो है वो आंध्र प्रदेश का है। इसमें पेन और मतलब पेन का यूज़ करके पेंटिंग बनाते हैं और पेंटिंग के ऊपर तब एम्ब्रॉयडरी करते हैं, ये कलमकारी होती है। इसके साथ ये क्षेत्र जो है ये आंध्र का है, इसको याद रखेंगे। और कसावू है, कसावू इसको कहा जाता है या कसबू कहा जाता है, तो केरल इसका क्षेत्र है। मोटे सुनहरे किनारे की ये बॉर्डर वाली साड़ी होती है। और दाबू जो होती है ये चित्तौड़गढ़ वाला जो क्षेत्र है, मतलब राजस्थान का, वहाँ फेमस है। मड आर्ट ये कही जाती है, मड रजिस्ट जो हैंड ब्लॉक पेंटिंग होती है टेक्नोलॉजी, उसका इसमें कॉटन फैब्रिक पे यूज़ करते हैं दाब के द्वारा। और जमावार को देख लीजिएगा, तो ये जो जमावार है ये जामवार भी कही जाती है, जम्मू कश्मीर की है। कपड़े का बेस होता है और इस पर कपास या जो ऊन होता है, मतलब फैब जो फेदर होते हैं उनका यूज़ करते हैं, ऊपर से कपड़े पर चिपकाते हैं और उसी से कढ़ाई करते हैं। इसमें ब्रोकेट होता है, यानी जड़ी जरी वाला भाग होता है, जिसमें रेशम या पश्मीना ऊन डालकर उसे बुना जाता है। तो काफ़ी जटिल होती है, इसमें बहुत ज़्यादा समय लगता है, कई महीने लग जाते हैं। इसके बाद अगली वाली कौन सी है, ये वेंकटगिरी साड़ी है और इसे आपने देखा तो वेंकटगिरी साड़ी जो है वो आंध्र की है, बीच में दो छूट गया है उसे देखेंगे, ठीक है, ये दोनों। तो वेंकटगिरी साड़ी जो है ये जीआई टैग प्राप्त किया है, आंध्र का है। और इसके बारे में विशेषता यह है कि पल्लू और किनारा इसमें बेस मुख्य होता है, बेस होता है इसका, और उसमें काफ़ी जरी द्वारा अलंकरण किया जाता है। बुनाई वाले जो डिज़ाइन होते हैं उसमें जैकवार्ड्स का इस्तेमाल किया जाता है, एक बड़ी बात है। नरम और पेस्टल रंगों का इस्तेमाल किया जाता है, तो रंग बहुत चटकीले तो नहीं होते लेकिन आकर्षक होते हैं। इसके बाद बीच में दो छूटा हुआ था, एक तो उपत जामदानी है, ये आंध्र की थी, तो ये शुद्ध जरी की होती है और सबसे अच्छे रेशम का इसमें इस्तेमाल करते हैं। तो जामदानी जो है एक फारसी वर्ड है और जाम का मतलब होता है फूल, दानी का मतलब है वास करना, तो उसी से बना हुआ है, फूल इस पर काढ़े जाते हैं, ये आपने देखा। और जामदानी जो है ये ठीक नीचे वेस्ट बंगाल का है, ठीक है। जामदानी के भी कई सारे रीज़न है, तो जैसे आपने देखा कि ये साउथ वाला है और ये जो है ये ईस्ट वाला पार्ट हो गया, वेस्ट बंगाल का पार्ट हो गया। ये एक तरह से मलमल के कपड़े से पहले बनता था, तो अभी ओरिजिनल मलमल तो मिलता नहीं है, जो मलमल के वास्तविक कलाकार थे उनके तो हाथ ही कटवा दिए गए। तो ये जो है ये मलमल का जो वर्तमान स्वरूप है उससे बुनी जाती है, पारदर्शी पृष्ठभूमि होती है और अपारदर्शी इसमें जो कढ़ाई है वो देखी जाती है। सबसे अच्छा मलमल यूज़ करते हैं। इसके बाद वेंकटगिरी तक हमने देख ही लिया था। कोटपाड़ को देख लेते हैं, जीआई टैग इसको मिला है, ओडिशा की ये है और इसमें भी जो प्राकृतिक मड्डार है उसका इस्तेमाल करते हैं। कोटपाड़ उत्पादों की काफ़ी ज़्यादा इसमें पहुंच होती है और डिज़ाइन में मुख्य रूप से बत्तख होती है। इसके अलावा मतलब बत्तख का जो चित्र है वो काटते हैं, हाथ के पंखे बनाते हैं इससे, फूल पालकी और मछली का जो चित्र है वो सब बनाते हैं। आगे चलते हैं। अब यहाँ पर कुछ जो इंडिया की फेमस एम्ब्रॉयडरीज हैं उनके नाम देखने की आवश्यकता है। तो सबसे पहला है चिकनकारी, ये लखनऊ का है, यूपी का। इसमें जो ब्लॉक छपाई है उसका पैटर्न होता है और उसके ऊपर फिर जो कढ़ाई के टाँके हैं वो लगाए जाते हैं और टुकड़े को, टुकड़े का छपाई का निशान हटाने के लिए फिर उसे धो दिया जाता है, ठीक है। धो देते हैं तो जो निशान हमने लगाया था उसे टाँका बनाने के लिए वो मिट जाता है और कढ़ाई रह जाती है। तो चिकनकारी इसको कहा जाता है, लखनऊ चिकन। और कांथा है तो कांथा जो है ये वेस्ट बंगाल का है, उड़ीसा रीजन इसका मेन मेनली देखा जाता है, लेकिन बंगाल में भी फ़ेमस है। इसमें होता क्या है, जो कांथा होता है इसका इस्तेमाल मतलब धागे को आमतौर पे इसमें इस्तेमाल जो किया जाता है, किनारे पर यूज़ करते हैं और रूपांकन इसे बनाते हैं, धागे से कढ़ाई होती है। फुलकारी ये पंजाब का है, फूल की कढ़ाई होती है और इसमें विशेषता ये होती है कि आप कपड़े को चाहे सीधा ओढ़िए चाहे उल्टा ओढ़िए, उसमें दोनों तरफ जो है नए नए डिज़ाइन दिखाई देते हैं। ऐसा नहीं है कि आपने उल्टा कपड़ा पहन लिया तो वो उल्टा दिखाई देगा। बाग पेंटिंग जो है ये पंजाब की है, मतलब पेंटिंग क्या है, ये एम्ब्रॉयडरी की बात हो रही है। तो बाग जो है ये पंजाब का है, सिमिलर होता है ये फुलकारी के ही, लेकिन इसमें जो एम्ब्रॉयडरी वर्क होता है वो काफ़ी दूसरे ढंग का थोड़ा सा होता है। फुलकारी का मतलब क्या है कि फूल काढ़ा जाता है, वो दो, दोनों तरफ एक जैसा दिखाई देता है, लेकिन इसमें जो बाग में होता है तो इसमें कहा गया है कि work throughout the whole surface of the fabric, ये पूरे जो फैब्रिक का सरफेस होता है उस पर किया जाता है, ठीक है। इसके बाद जरदोजी को देखिए, जरदोजी जो है ये यूपी का है और इसमें कॉम्बिनेशन होता है गोल्ड, सिल्वर और कॉपर वायर का, और इसमें जो गोल्डन या सिल्वर पॉलिश होता है सिल्क थ्रेड पर वो किया जाता है और उसके बाद ये जो जरदोजी होती है इसको बीना जाता है। इसके बाद कशीदाकारी है, तो ये जम्मू कश्मीर का है। पुष्पी प्रतिमान वाले जो टाँके होते हैं वो चैन स्टिच वाला जो मामला होता है, मतलब कढ़ाई की भी बहुत सारी वेराइटी होती है ना, तो चैन स्टिच से इसको तैयार किया जाता है कशीदाकारी। और ह्यूमन और एनिमल फिगर्स इस पर जनरली नहीं दिखाई देते हैं, ये इसकी विशिष्ट विशिष्टता होती है। फूल पत्ती और डिज़ाइन नक्काशी कशीदाकारी में दिखाई देगी, लेकिन इसमें मानव और जानवरों के चित्र नहीं दिखते हैं। इसके बाद आरी है, ये गुजरात का है। तो आरी में क्या होता है, क्रोशिया का इस्तेमाल करते हैं, हुक वाली ये सुई कहलाती है, क्रोशिया आपने देखा होगा। और उसके सहारे फिर टाँके लगाए जाते हैं और फिर कई सारे छल्ले बनाए जाते हैं ऐसे ऐसे ऐसे, और फिर उनको बीन कर एक लेस टाइप का तैयार किया जाता है। तो ये जो कला है इसको आरी कहा जाता है। इससे मफलर वगैरह बीने जाते हैं या और भी चीज़ें तैयार होती हैं। मिरर वर्क जो है ये राजस्थान गुजरात में होता है। कढ़ाई में शीशे छोट या जो जेम स्टोन्स होते हैं या आकर्षक रंग बिरंगे पत्थर होते हैं उनको जोड़ दिया जाता है। छोटे छोटे जो मिरर्स होते हैं उनको भी लगाते हैं। तो ये गुजरात और राजस्थान दोनों में गरबे में जो ड्रेस पहनी जाती है उसमें बहुत सारे ऐसे मिरर्स लगे होते हैं। इसके बाद अगली वाली जो विधा है वो कौन सी है, ये धारणिया है और ये भी जो है ये गुजरात में ही फेमस है। इसमें कढ़ाई युक्त जो दीवार हैंगिंग मतलब वॉल हैंगिंग है उसको बनाया जाता है। हीर ये भी गुजरात की है। इसमें बोल्ड जो ज्योमेट्रिकल पैटर्न होते हैं वो सिल्क पर बनाए जाते हैं। गोटा जो है ये राजस्थान का है। Small pieces of golden zari ribbon are applied into fabric with the edges sweep down to create, यहाँ आप देखिएगा एलुबरेट पैटर्न। गोटा लगाना आप समझ रहे हैं ना, बॉर्डर लगाया जाता है, मतलब एक रेशमी पट्टी होती है जिसको कि कपड़े पर अपने हिसाब से एम्ब्रॉयडरी की आकृति में सिल दिया जाता है, तो ये गोटा लगाना कहा जाता है। सामान्य कपड़े को भी इससे आकर्षक बना दिया जाता है। इसके बाद अगला वाला कौन सा है, ये आपका अक्षीरा है और ये बिहार में प्रचलित है। बाग के समान ही इसका जो प्रचलन है या बनाने का तरीका है वो होता है। इसके बाद कसूती कढ़ाई है, पीछे आपने तेलिया रुमाल में इसका जिक्र सुना था। तो kasuti is done with a single thread and involve counting Of each thread on the cloth. The pattern are stitch without knot so that both side of the cloth look alike. मतलब इसमें विशेषता यही है कि दोनों तरफ एक जैसा दिखाई देता है। और इसमें कारण क्या होता है कि जो पैटर्न होता है उसको स्टिच किया जाता है बिना नॉट्स के, मतलब गांठ लगाए बिना इसको यहाँ पैटर्न डेवलप किया जाता है, ये बड़ी बात है। कर्नाटका इसका क्षेत्र है। इसके बाद रबारी आप देख रहे हैं, तो रबारी जो है ये गुजरात रीजन में है, रबारी जनजाति के द्वारा कढ़ाई ये की जाती है, पशुओं को मेनली इसमें काढ़ा जाता है। शामिला, शामिलामी या शामिला जो है ये मणिपुर का है, यहाँ आप देख सकते हैं ये वाला, ठीक है। इसमें एम्ब्रॉयडरी और बुनाई दोनों का मिक्सचर होता है। फूल पत्ती का काम जो है ये अलीगढ़ उत्तर प्रदेश का है। और इसके बाद नीचे है तोड़ा, तो तोड़ा जो है ये तोड़ा ट्राइब जो है, मतलब टोडा ट्राइब है तमिलनाडु की, नीलगिरी वाले क्षेत्र में, वहाँ पे होती है। और कंठा जो कांथा वर्क होता है उसी की तरह से इसको किया जाता है। इसके बाद बन्नी को देखिएगा, बन्नी जो है ये गुजरात का है और वहाँ की जो लोहाना कम्युनिटी है उसके द्वारा इसको किया जाता है। अब इसमें जो सिल्क के फ्लॉस होते हैं, एम्ब्रॉयडरी होती है, ज्योमेट्रिकल शेप होता है, उसमें इसको बिना जाता है। ग्लास वर्क भी इसमें एक विशेषता होती है, तो गुजराती जितनी कढ़ाइयाँ हैं उसमें प्रायः आपको ग्लास वर्क दिखाई देगा। बंजारा आर्ट जो है इसमें जो लंबाड़ा ट्राइब है आंध्र प्रदेश की और बंजारा ट्राइब है मध्य प्रदेश की, वो इसे करती है। इसमें अगर आप देखें तो जो मिरर और बीड्स का वर्क होता है वो किया जाता है, मोती, शीशे और जो पत्थर होते हैं रंग बिरंगे वो सब इसमें, और एप्लिक टेक्नोलॉजी यूज़ होती है, ये सब बड़ी बात है। मुकेश जो है ये यूपी का है, ठीक, आपने यहाँ देखा। इसमें जो ट्विस्टिंग थिन मेटालिक थ्रेड, मतलब जो मेटालिक थ्रेड होते हैं उसको ट्विस्ट करके और तब जाकर उससे पैटर्न बनाते हैं फैब्रिक पे, तो काफ़ी आकर्षक होता है। मतलब ये जरी के काम की तरह से ही होता है, लेकिन थोड़ा सा अलग है। इसके बाद कारचोबी है, तो ये कपास, ये पहनने वाला नहीं होता, पहली चीज़ ये गद्दे के लिए कढ़ाई होती है। जो गद्दे या कुशन होते हैं उनको आकर्षक बनाने के लिए उसमें जगह जगह टाँके लगाए जाते हैं। अब उस पर जड़ी जरी की कढ़ाई कर देते हैं तो वो बड़ा ही राजसी ठाट बाट वाला लगता है। तो राजस्थान वाले क्षेत्र में ये प्रचलित है। इसके बाद पिपली आप देखेंगे आगे, पिपली जो है ये उड़ीसा विलेज है, मतलब उड़ीसा का एक विलेज है। अब इसमें पैच वर्क होता है, जैसे कोई कपड़े का टुकड़ा है उसको पैच के तौर पे लगा देते हैं। अब जो पिपली है इसमें अगर आप देखें तो सादी पृष्ठभूमि होती है और जो पैच होता है उसी में सारा आकर्षण होता है, चमकीले रंग होते हैं। खटवा एप्लिक वर्क जो है ये जीआई टैग प्राप्त किया है, बिहार का है। पिपली और पैच वर्क की तरह से इसमें वॉल हैंगिंग और शामियाना बनता है, साड़ी दुपट्टे और कुशन बनता है, कवर बनता है, इसमें भी पैचेज ही लगाए जाते हैं। लंबानी जो है ये संडूर कर्नाटक का है, यहाँ आप देख रहे हैं ये वाला, ठीक है। और ये यूनिक निडल क्राफ्ट होता है जो कि वुमेन्स के द्वारा वहाँ किया जाता है। सुजनी या सुजनी कहा जाता है इसको, जीआई टैग इसको मिला हुआ है, ये जम्मू कश्मीर का है। ये एक तरह की एम्ब्रॉयडरी है जिसमें कि जो एम्ब्रॉयडरी की जाती है उस कढ़ाई को दो रुखा कहा जाता है। मतलब रूपांकन जो होते हैं इसको साटन स्टिच के साथ बनाया जाता है और दोनों तरफ एक जैसा काम किया जाता है, लेकिन रंग अलग-अलग होता है। जैसे कपड़े को आप पलट देंगे तो कलर चेंज हो जाएगा।
ये आपने देखा तो सुजानी और सुजनी दो चीज़ है, असल में वो एक ही कला है, अलग अलग क्षेत्र में डेवलप हुई है। तो बिहार में क्या होता है, बिहार में एक फैब्रिक जो चेन स्टिच है उसमें बुना जाता है, लाल और सफ़ेद रंग का होता है, मतलब कपड़ा ही लाल सफ़ेद होता है और उसमें चेन स्टिच से उसको काढ़ा जाता है। ये सुजनी की जो कला है ये बिहार वाली हो गई, जीआई टैग दोनों को मिला हुआ है। गारा जो है ये गुजरात का है, इसमें जटिल जो कार्य है वो पारसियों के द्वारा स्टार्ट किया गया था। चीन से वो ये टेक्नोलॉजी अपने अपने साथ भारत में ले आते हैं। गारा में पहले एक कागज़ पे ड्राइंग डिज़ाइन बनाया जाता है और उसे साड़ी पर ट्रेस कर दिया जाता है। किमखाब कहाँ का है? तो ये वाराणसी का है, जो यूपी वाले हैं उसको ध्यान दीजिएगा। अब इसमें क्या होता है, इसमें एक भारी प्रकार का ब्रोकेड होता है जो कि सोने और रेशम के धागों से बुना जाता है और सोने के धागों को कलाबट्टू कहा जाता है। ठीक, सोने के जो धागा होते हैं उसको कलाबट्टू कहते हैं। डोंगरिया स्कार्फ, कपड़ा गंधा, ये ओडिशा का है, जो कंधा जनता कंध जनजाति या कंधा जनजाति है उसके द्वारा इसको खोंड ट्राइब असल में होती है, इसको कंध जनजाति वहाँ पे कहा जाता है, क्षेत्रीय स्तर पे हम लोग खोंड कहते हैं। तो वहाँ की जो महिलाएँ होती हैं उनके द्वारा इसे किया जाता है। ठीक, और इसे कपड़ा गंधा भी कहा जाता है, लाल रंग के बॉर्डर वाली सफ़ेद साड़ी जो होती है उसके ऊपर इसे पहना जाता है। अब नीचे हम लोग देख रहे हैं currently every part of India specialises in a particular type of clay work, a brief list would be, मतलब यहाँ पे जो क्ले वर्क है उसकी लिस्ट दी हुई है कुल मिलाकर। पॉटरी का नाम है, ओरिजिन है और फीचर्स है। तो पहला जो खुर्जा पॉटरी है इसको देखिएगा, खुर्जा पॉटरी यूपी की है, यहाँ आप देख रहे हैं। अब इसमें कलरफुल जो स्टडी पॉट्स होते हैं वो डेवलप किए जाते हैं, घरेलू इस्तेमाल में इनको लाया जाता है। काले मृदभांड जो होते हैं, मतलब काली पॉटरी होती है, वो आजमगढ़ यूपी की है। डार्क इसमें जो टिंट है वो यूज़ किया जाता है, गहरा रंग यूज़ करते हैं। नीले रंग की जो पॉटरी होती है जयपुर राजस्थान की है, मुल्तानी मिट्टी से बने हुए नाजुक बर्तन होते हैं। और यहाँ आप देख रहे हैं कागजी पॉटरी, तो कागजी पॉटरी जो है ये अलवर राजस्थान की है, इसमें कमज़ोर मिट्टी के बर्तन होते हैं और थोड़े ये कमज़ोर होते हैं तो टूटने में आसान होते हैं। इसके बाद पोखरण पॉटरी आप देख रहे हैं, तो ये पोखरण क्षेत्र की है, यहाँ आप देख रहे हैं राजस्थान में है पोखरण, वहाँ परमाणु परीक्षण हुआ था तो बताने की ज़रूरत नहीं है। और हाउस होल्ड आइटम के तौर पर इसके जो पॉटरी है उसको यूज़ करते हैं। डल डलगेट पॉटरी को देखिएगा, ये मृदभांड है जम्मू कश्मीर का और इसमें शीशे के आवरण का इस्तेमाल किया जाता है। कारीगरी पॉटरी जो है ये तमिलनाडु की है, अरकाट वाला जो क्षेत्र है वहाँ फेमस है। सुराही जो है ये वेस्ट बंगाल की है और काले मृदभांड जो है ये अरुखल और मणिपुर वाला जो क्षेत्र है वहाँ भी फेमस है। शीशे का आवरण इसमें भी होता है, काला रंग होता है। और गोपी चंदन जो है ये सौराष्ट्र का है, गोपी चंदन पे क्वेश्चन आ चुका है। इसमें मिट्टी से बनी हुई जितनी भी डिज़ाइन होती है, मतलब आर्ट ऑब्जेक्ट होते हैं, वो डिज़ाइन किए जाते हैं। कुछ फोल्क ड्रामाज को देख लेते हैं। तो विदापत है, विदापत जो है ये मिथिला रीजन जो बिहार का है वहाँ फेमस है। दसकठिया जो है ये उड़ीसा में है, पाला जो है ये उड़ीसा में है, ख्याल जो है यहाँ आप देख रहे हैं, ख्याल जो है ये राजस्थान का है, रम्मत जो है ये बीकानेर राजस्थान का है। और भंडैती, भंडैती आप यहाँ देख रहे हैं बुंदेलखंड उत्तर प्रदेश का है। अंकिया नाट आपने देखा था पीछे असम का है। और नौला, नौला जो है ये चंबा वैली हिमाचल प्रदेश का है। करियाला जो है ये हिमाचल का है। और ये आप देख रहे हैं ये जूशिन है, ठीक है, जशिन या जूशिन इसको कहा जाता है, कश्मीर का है, जशिन कहते हैं वैसे। और इसके अलावा गवटी है, तो गवटी जो है ये मेवाड़ का है, राजस्थान रीजन। और इसके बाद करवंजी है, करवंजी तमिलनाडु का है। यहाँ तक हमने कुछ फोल्क ड्रामाज को देखा, मतलब कौन सा कहाँ पर होता है। अब दो चीज़ें यहाँ पर इंपॉर्टेंट हैं, ये करंट अफेयर से भी जुड़ी हुई हैं और वैसे भी हमारे आर्ट और कल्चर का हिस्सा है। मीनाक्षी टेम्पल का नाम आप, आप सभी ने सुना होगा, उसका चित्र भी देखा होगा, काफ़ी आकर्षक है। तो यहाँ उसी के बारे में, वो मंदिर है और उससे जुड़ा हुआ एक उत्सव है। तो मदुरै मीनाक्षी टेम्पल और चिरिथरई महोत्सव, ठीक है, चिरईथरई महोत्सव इसको कहा जाता है या चिथरई महोत्सव कहा जाता है, प्रोनाउंसिएशन अलग अलग होते हैं। तो मदुरै मीनाक्षी को पहले देखते हैं। देखिए मीनाक्षी टेम्पल जो है एक हिस्टोरिक हिंदू टेम्पल है, ठीक है, और तमिलनाडु का जो मदुरै शहर है वहाँ पे वैगई रिवर के बैंक पे ये स्थित है, मतलब साउथ बैंक पे स्थित है। अब यहाँ पे देवी पार्वती का ये मूल रूप से मंदिर है, मतलब ये मीनाक्षी नाम किसका है, ये गॉडेस पार्वती का एक अलग नाम है। और भगवान शिव का जो यहाँ पे स्वरूप है, देवी पार्वती भगवान शिव के बिना तो रहेंगी नहीं, तो भगवान शिव का जो स्वरूप है वो यहाँ पे सुंदरेश्वर कहलाता है। यहाँ आप देख रहे हैं नाम सुंदरेश्वर, सुंदरेश्वर कौन है, भगवान शिव है। और माता पार्वती का नाम यहाँ देखिए मीनाक्षी। तो this temple is a soul and life line of 2005 year old city of Madurai. ये जो 2500 साल पुराना मदुरै शहर है, ऐतिहासिक शहर है, पौराणिक शहर है, तो उसका ये जीवन आधार है या उसकी आत्मा कही जाती है ये मंदिर, ठीक। अब इसमें मदुरै शहर का जो पूरा डेवलपमेंट है वो छठवीं शताब्दी ईसा पूर्व में जो पांड रूलर था कुलशेखर, उनके द्वारा करवाया गया था। जो आर्किटेक्चर का स्वर्णकाल है वो भी नायक राजाओं के समय में आया था। तो मीनाक्षी टेम्पल का निर्माण कौन करवाया था, ये नायक राजा करवाए थे, मतलब नायक किंग्स जो होते थे उन्होंने इसको बनवाया था। अब चिरथई महोत्सव है क्या चीज़, इसे देख लेते हैं। चिथरई महोत्सव है एक्चुअली। तो ये जो फेस्टिवल है ये मदुरै में ही हेल्ड किया जाता है, जो साउदर्न पार्ट है तमिलनाडु का वहाँ पे, और अलग-अलग जगह से, मतलब अलग-अलग राज्यों से और विभिन्न देशों से, अलग-अलग कॉन्टिनेंट से लोग इसे देखने के लिए आते हैं। इतना ज़्यादा ये शानदार और भव्य होता है। तो जैसे अपने नॉर्थ इंडिया में शिवरात्रि होती है ना, मतलब शंकर जी के विवाह का उत्सव, ठीक वैसे ही यहाँ भी होता है। शंकर जी की बारात निकलती है और फिर माता पार्वती के यहाँ वो विवाह करने के लिए जाते हैं, वहाँ पे विवाह होता है, लोग कन्यादान देते हैं। तो वही सब चीज़ें यहाँ पे होती हैं साउथ इंडियन स्टाइल में, ठीक है। एक कहानी है, पहली चीज़ तो ये है कि कोडिएटम नाम का जो फ्लैग है वो इसमें फैला, फहराया जाता है और उसके बाद इस फेस्टिवल को स्टार्ट किया जाता है। ये 12 दिन तक चलता है, मतलब अप्रैल मई का, मई का जो महीना है उस समय इसको आयोजित किया जाता है, 12 दिन तक ये चलता है। और वहाँ के जो तम, तमिल कैलेंडर है उसके हिसाब से इसका आयोजन होता है। भगवान शिव इसमें सुंदर वर का रूप धारण करते हैं, मतलब वो एक सुंदर ब्यूटीफुल ग्रूम बन जाते हैं, मतलब यहाँ आप देख रहे हैं, और उन्हें सुंदरेश, सुंदरेश्वर कहा जाता है या सुंदर कहा जाता है, ठीक है।
और माता पार्वती जो है, ये भगवान विष्णु की बहन के रूप में रहती हैं और इन्हें मीनाक्षी के नाम से जाना जाता है। दोनों के विवाह समारोह का इसमें आयोजन किया जाता है, लेकिन अभी कोरोना महामारी जो फैली हुई है ना, उससे सब कुछ ठंडा हो गया। तो इस फेस्टिवल में भी ग्लोबल लेवल पे इसको ऑर्गेनाइज इस बार नहीं किया जा सका, लेकिन स्थानीय लोगों में अभी भी पर्याप्त मात्रा में उत्साह था। तो एक कहानी है कि देवी मीनाक्षी जब पैदा होती हैं एक गरीब परिवार में तो ये इनके शरीर में स्थायी विकृतियाँ होती हैं मतलब इनका शरीर जो है वो सामान्य नहीं रहता है। तो एक तो ये कन्या थी और दूसरी चीज़ इनके शरीर में विकृतियाँ थी। तो प्राचीन काल में लड़की का जन्म वैसे ही बोझ होता था और ऊपर से एक विकृत लड़की जो कि शारीरिक रूप से अच्छी नहीं है तो उसको देखकर माता पिता चिंतित हो गए और मीनाक्षी का हर आदमी मजाक उड़ाता था, जबकि इनके अंदर बहुत सारी योग्यता थी। तो एक बार एक महापुरुष आते हैं और इनके माता पिता से कहते हैं कि ये लड़की जब अपने उपयुक्त वर के साथ मिलेगी मतलब जिससे इसका विवाह होना होगा तो इसका जो जितना भी अवगुण है मतलब जितने भी विकार है शरीर के, वो दूर हो जाएँगे। और भगवान शिव से, यानी सुंदरेश्वर से जब इनकी भेंट होती है मीनाक्षी की तो जितने भी इनके शरीर में अवगुण रहते हैं, दोष रहते हैं, वो दूर हो जाते हैं और ये एक सुंदर कन्या में परिवर्तित हो जाती है, फिर विवाह हो जाता है। तो ये सब हमने देखा। अब इसके बाद चलते हैं आगे। यहाँ पे आर्किटेक्चर आर्किटेक्चर की जो टर्मिनोलॉजी है उसको देखने की ज़रूरत है। तो स्थापत्य की शब्दावलियों में सबसे पहला नाम आता है विहार का। और विहार जो होते हैं इसमें बौद्ध भिक्षुओं मतलब बुद्धिज्म से इसका संबंध होता है, तो जो बुद्धिस्ट मॉन्क होते हैं वो इसे निवास स्थान के तौर पे यूज़ करते हैं। ठीक है, प्राकृतिक जो गुफाएँ होती हैं, पहाड़ होते हैं, उनको काट के पहले के राजा महाराजा बनवा के इसे देते थे। और सामान्य आकार से बड़े विहार होते हैं तो उसको महाविहार कहा जाता है, जैसे गुप्त काल में बना हुआ जो नालंदा महाविहार है उसे आप देखते हैं। अब ये बात है कि विहार जो होते हैं वो परमानेंट नहीं होते हैं, ठीक है, टेम्पररी होते हैं। ये चार महीने के लिए उद्देश्य से बनाए ही जाते हैं। क्योंकि बौद्ध भिक्षु जब भगवान बुद्ध का समय था, बाद में बौद्ध धर्म का स्ट्रक्चर काफ़ी चेंज हुआ है, लेकिन बुद्ध के समय का जो मूल बौद्ध धर्म था, गौतम बुद्ध शारीरिक रूप से बड़े हट्टे कट्टे थे, तो वो बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए अपना उपदेश देते देते एक दिन में बीस बीस किलोमीटर चल लेते थे और वो कभी रुकते नहीं थे, चलते रहते थे। उपदेश दिया, वहाँ से रवाना हुए, वहाँ टिकते नहीं थे। लेकिन जब बरसात का मौसम आता था तो उस समय नदियों पर इतने पुल वगैरह तो होते नहीं थे और न इस तरह से गाड़ियाँ होती थी या हवाई जहाज़ होते थे, पैदल ही चलना होता था। तो बुद्ध और उनके शिष्यों को समस्या होती थी बरसात में, नदी पार करने में या फिर एक स्थान से दूसरे स्थान जाने में। तो जहाँ वो जाते थे, जिस जगह पे जाते थे, वहीं पर अपनी बरसात बिताने के लिए रुक जाते थे। तो उस समय राजा रजवाड़ों का समय था, तो राजा महाराजा आदर स्वरूप इनके लिए घर बनवा देते थे कि भाई इतने समय तक इस विहार में रहिए, ठीक है, तो उसी को विहार कहा जाता था। इसके बाद चैत्य। चैत्य जो होते हैं ये वर्शिप प्लेस होते हैं, स्तूप के साथ ही इनका निर्माण होता है। बुद्धिस्ट बुद्धिज्म और जैनिज्म दोनों में ये केव टेम्पल के तौर पे देखे जाते हैं। स्तूपास क्या होते हैं? तो ये स्तूप जो होते हैं ये ठोस गुंबदाकार स्वरूप होते हैं, आधा उल्टा हुआ कटोरा, मतलब उल्टे कटोरे की तरह से साइज इनका होता है, इसे हेमिस्फीयर आप कह सकते हैं, ठीक। और ये आध्यात्मिक संप्रभुता के प्रतीक होते हैं, उन पे छाता और दंड लगा हुआ होता है। इसके बाद नीचे है पैगोडा, ठीक। स्तूप में होता क्या है, जितने भी बौद्ध धर्म से जुड़े हुए महापुरुष होते हैं उनकी अस्थियाँ सुरक्षित रखी जाती हैं।
अब इसके बाद पैगोडा जो है ये परतदार आकृति से बना हुआ स्तंभ होता है। ये असल में खंबे होते थे, लेकिन बाद में जो यूरोपीय लोग आते हैं वो इसे पैगोडा कहने लगते हैं, तो उसी नाम से डेवलप हो जाता है। इसमें लेयर्स होती हैं। और गोथिक शैली जो होती है इसे आप देख लीजिए, गोथिक स्टाइल, और इसके अलावा एक और स्टाइल है जिसे इंडो सारसेनिक कहा जाता है। तो गोथिक स्टाइल की अगर बात करें तो जो मेडिवल एज था, मतलब आर्किटेक्चरल स्टाइल के तौर पे ये जो मेडिवल यूरोप का टाइम पीरियड था, मेडिवल टाइम पीरियड था उस समय का यूरोप है, तो वहाँ से इसका ओरिजिन होता है फ्रांस से मेनली। और जितने भी चर्च बने हुए हैं, पहले के समय के चर्च बने हुए हैं यूरोप में, वो इसी स्टाइल में बने हुए हैं। और ये सबसे ज़्यादा जो यूरोपियन स्टाइल है उसमें पॉपुलर आर्किटेक्चर स्टाइल के तौर पे देखा जाता है चर्च बिल्डिंग के मामले में। और भारत में भी ज़्यादातर चर्चों का निर्माण इसी तौर पे हुआ है। इंडो सारसेनिक को देखते हैं तो इंडो सारसेनिक जो है ये भारत में जब अंग्रेज़ आते हैं तो उनके साथ आती है, मतलब ब्रिटिश रूल जब भारत में स्टार्ट होता है तब ये स्टार्ट होती है। और इसमें इंडियन आर्किटेक्ट जो होते हैं वो अडॉप्ट करते हैं जो आर्किटेक्चरल फीचर थे, मतलब एंशियंट और मेडिवल आर्किटेक्चर्स आर्किटेक्ट्स के उनके फीचर्स को ये अडॉप्ट करते हैं, मतलब प्राचीन और मध्यकालीन जो वास्तुकला थी उससे ये समायोजन करके कुछ नया सीखते हैं। इसके बाद लिस्ट यहाँ देखते हैं प्रोमिनेंट टेम्पल जो भारत में है उनके बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ देखिए सबसे पहले वेंकटेश्वर टेम्पल है, सात पहाड़ियों का मंदिर, चित्तूर जिला, आंध्र प्रदेश, तिरुपति। और भगवान वेंकटेश्वर मतलब जो भगवान विष्णु के अवतार हैं उन्हीं का ये मंदिर है। अब यहाँ इसके जो राजवंश है, मतलब इससे संबंधित निर्माणकर्ता राजा तोंडाईमान जो थे तमिल शासक, उनके द्वारा चोल वंश के राजाओं के समय में इसको डेवलप किया गया था। और वराह लक्ष्मी नरसिंह मंदिर आप यहाँ नीचे देख रहे हैं, ये शेषांचलम की जो पहाड़ियाँ हैं, मतलब सिंहांचलम उसको कहा जाता है, आंध्र प्रदेश, वहाँ पे बना हुआ है। वराह नरसिंह की यहाँ प्रतिमा है, मतलब भगवान विष्णु का ये नरसिंह अवतार का मंदिर है। इसके बाद भ्रमरामा मल्लिकार्जुन मंदिर यहाँ आप देख रहे हैं, ये श्रीशैलम में है। श्रीशैलम कहाँ पे है? आंध्र प्रदेश में है। लॉर्ड शिव और माता पार्वती, मल्लिका माता पार्वती हैं और अर्जुन जो है वो भगवान शिव है। सातवाहन वंश के जो अभिलेखीय साक्ष्य हैं उनमें इनका प्रमाण मिलता है। विजयनगर के राजा जो थे, राजा हरिहर, उनके शासनकाल के दौरान इसका मॉडिफिकेशन करवाया जाता है, मतलब इसका फिर से एक बार रूपांतरण करवाया जाता है। सूर्य नारायण टेम्पल, इसे अरसावल्ली सूर्य मंदिर भी कहा जाता है। अरसावल्ली आंध्र प्रदेश में इसकी लोकेशन है, सूर्यदेव का ये मंदिर है और मंदिर निर्माण के जो शासक थे देवेंद्र शर्मा, उनके द्वारा सातवीं शताब्दी में इसको डेवलप करवाया जाता है। रंगनाथ स्वामी मंदिर ये नेल्लोर में है, ठीक है, यहाँ आप देख रहे हैं नेल्लोर आंध्र प्रदेश। और भगवान रंगनाथ जो कि भगवान विष्णु के ही एक अवतार हैं, उनका ये मंदिर है, बारहवीं शताब्दी में बना हुआ था। इसके बाद मालिनी थन को देख रहे हैं आप और वीरभद्र टेम्पल को देख रहे हैं। सबसे पहले वीरभद्र को देख लीजिएगा। तो वीरभद्र टेम्पल जो है ये लेपाक्षी जो जगह है, अनंत अनंतपुरम डिस्ट्रिक्ट, ये आंध्र प्रदेश है, वहाँ पे स्थित है। और भगवान शिव का ये मंदिर है, विरूपन्ना नायक और वीरन्ना द्वारा इसको बनवाया गया था, दोनों भाई थे।
और विजयनगर शासन के अधीन ये सामंत या राज्यपाल की हैसियत से काम कर रहे थे। इसके बाद जो अगला वाला मंदिर है वो मालिनी थन है, यहाँ पे आप देख रहे हैं। North northern bank of Brahmaputra river Arunachal Pradesh में ये बना हुआ है और देवी दुर्गा का ये मंदिर है, मतलब उनका जो शक्ति रूप है उसकी यहाँ उपासना होती है। चौदहवीं से लेकर पंद्रहवीं शताब्दी में इसका डेवलपमेंट हुआ है। कामाख्या टेम्पल जो है ये कामरूप असम वाले क्षेत्र में है, गुवाहाटी असम वाला जो रीजन है, पश्चिमी भाग वहाँ का है, नीलांचलम की पहाड़ी है, वहाँ ये स्थित है। अब इसमें माता का, कामाख्या का ये मंदिर है। लोग संतान उत्पत्ति और वंश वृद्धि के लिए यहाँ जाते हैं, मनौती मानते हैं। तो आठवीं से लेकर सत्रहवीं शताब्दी के बीच में इसका डेवलपमेंट माना जाता है। इसके बाद जो उमानंद देवलोई है ये गुवाहाटी में ही है, ब्रह्मपुत्र नदी पर पीकाक द्वीप के बीच में इसकी लोकेशन है। उमानंद का मतलब क्या है? भगवान शिव, उमा मतलब माता पार्वती, नंद मतलब उनके स्वामी। तो ये आपने देखा। और आठवीं नौवीं शताब्दी ईस्वी में अहोम राजा जो है इन्हें फिर से, मतलब आठवीं नौवीं शताब्दी में ये बनता है और उसके बाद जो अहोम किंग है गोमधर सिंह, वो इसे फिर से डेवलप करवाते हैं। अगला चलते हैं आगे। यहाँ पे नवग्रह टेम्पल को आप देख रहे हैं। तो नवग्रह टेम्पल जो है, नवग्रह मंदिर, ये गुवाहाटी में जो चित्रसाल की पहाड़ियाँ हैं असम वाले रीजन में, वहाँ पे है। नौ ग्रहों की यहाँ उपासना होती है और राजेश्वर सिंह के द्वारा इसको बनवाया गया था। इसके बाद नेगोती रिंगम, ये जो शिव शिव देउल नाम का टेम्पल है, इसका नाम थोड़ा अनोखा है, यहाँ आप देख रहे हैं, ठीक है। ये अगर आप देखें तो देरगांव असम वाले क्षेत्र में है, भगवान शिव का मंदिर है। और आठवीं से लेकर नौवीं शताब्दी ईस्वी के दौरान जो सोलह सौ सत्तासी वाला समय था, उस समय इसका निर्माण होता है। ये सब मंदिर जो है ना असम वाले, ये अहोमों के द्वारा बनवाए गए थे। हराग्रीव का मंदिर आगे वाला है, उसको देख लेते हैं। तो हराग्रीव जो हराग्रीव माधव या हरग्रीव माधव टेम्पल इसको कहा जाता है। ये मोनिकूट हिल है हाजो में, मतलब असम वाला क्षेत्र है, वहाँ पे बना हुआ है। नरसिंहा के द्वारा इसको बन, मतलब भगवान नरसिंह का यहाँ पे जो चित्र है या स्टैचू है वो मौजूद है। और वर्तमान मंदिर की जो संरचना है वो रघुदेव नारायण नाम के एक राजा थे जिन्होंने कि पंद्रह सौ तिरासी में बनवाई थी। और कुछ इतिहासकारों के हिसाब से जो पाल डायनेस्टी के राजा हैं उनके द्वारा इसको बनवाया गया है। इसके नीचे मुंडेश्वरी देवी का टेम्पल है जो कि कैमूर जिला, मतलब कैमूर जिला कहाँ पे है, ये बिहार में है, तो वहाँ स्थित है। भगवान शिव और माता पार्वती का है, 105 ईस्वी में बनवाया गया था। सोमनाथ टेम्पल जो है ये बेरावल गुजरात में है, ठीक है, सौराष्ट्र प्रांत है। लॉर्ड शिव का है। ये चंद्रमा, मतलब जो चंद्र देवता है उन्हें क्षय रोग ग्रस्त हो गया था, तो उन्होंने अपने क्षय रोग के निदान के लिए भगवान शिव की उपासना की थी, तो वहाँ पे एक शिवलिंग स्थापित किया था। बाद में वही मंदिर बन जाता है। और सोमनाथ टेम्पल ने बहुत ज़्यादा आक्रमण झेले हैं, तो वो सब आप जानते हैं। इसके बाद आगे चलते हैं। अगला जो है वो कौन सा है? द्वारकाधीश का टेम्पल है, जो कि यहाँ दिख नहीं रहा है, इसे नीचे करना पड़ेगा। देखिए द्वारकाधीश टेम्पल जो है ये द्वारका गुजरात में है और लॉर्ड कृष्ण का है, ठीक है, द्वारकाधीश उन्हीं को कहा जाता है। एक इसका जो समय है वो करीब दो हज़ार दो सौ साल पुराना है, ऐसा माना जाता है। बहुचरा माता मंदिर जो है ये मेहसाणा जिला गुजरात में है, बहुचरा जी शहर जो है वहाँ स्थित है। बहुचर माता का यहाँ मंदिर है और सत्रह सौ तिरासी में बना हुआ है। नागेश्वर ज्योतिर्लिंग जो है ये द्वारका में है, गुजरात वाला रीजन है, ठीक, भगवान शिव का है। मोडेरा का सन, जो सन टेम्पल है या सूर्य मंदिर है ये मोडेरा गुजरात में है।
भगवान सूर्य का मंदिर है, इसमें कोई संदेह नहीं है। चालुक्य डायनेस्टी के जो भीम प्रथम नाम के राजा थे उनके द्वारा एक हज़ार छब्बीस सत्ताईस में इसको बनवाया गया था। इसके बाद अगला जो मंदिर है वो भोरम देव का मंदिर है, ठीक है, और ये चौरा गांव छत्तीसगढ़ में है, भगवान शिव का है, एक हज़ार नवासी ईस्वी में ये बना था। इसके बाद दंतेश्वरी टेम्पल है, ये दंतेवाड़ा बस्तर जिला जो छत्तीसगढ़ का है वहाँ देवी दंतेश्वरी का मंदिर है और चौदहवीं शताब्दी में इसको बनवाया गया था, इसी के नाम पे दंतेवाड़ा पड़ा है। इसके बाद महामाया टेम्पल है, ये रतनपुर छत्तीसगढ़ का जो है वहाँ स्थित है और इसकी लोकेशन आपने देखी, लक्ष्मी और सरस्वती दोनों देवी जी लोग जो हैं दोनों का मंदिर यहाँ पे है। कलचुरी राजा रत्नदेव के द्वारा इसको बनवाया गया था बारहवीं तेरहवीं शताब्दी में। इसके बाद अगला वाला ज्वालामुखी टेम्पल है, ये कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट है हिमाचल प्रदेश का, वहाँ स्थित है। माता ज्वालामुखी का यहाँ मंदिर है। ये फ्लेमिंग माउथ मतलब इनके मुंह से जो है ज्वाला निकल रही है, आग निकल रही है, इसीलिए इन्हें ज्वालामुखी कहा गया है। तो इसके बाद आगे चलते हैं, बाबा बालकनाथ का मंदिर, तो ये नीचे दिया हुआ है हमीरपुर डिस्ट्रिक्ट हिमाचल प्रदेश। और यहाँ पर क्या है, ये बाबा बालकनाथ का जो मंदिर है ये कलयुग में भगवान शिव के अवतार माने जाते हैं। वैद्यनाथ टेम्पल ये झारखंड में है, भगवान शिव का मंदिर है, वैद्यनाथ भगवान शिव को कहा जाता है। दुर्गा टेम्पल ये यहाँ आप देखिएगा, ये आपने देखा ना वैद्यनाथ, उसके नीचे दुर्गा टेम्पल है, तो ये एहोल कर्नाटक में स्थित है और चालुक्य डायनेस्टी सातवीं आठवीं शताब्दी में इसको डेवलप करवाई थी। इसके बाद विरूपाक्ष टेम्पल आप देखें, ये हम्पी कर्नाटक में है, भगवान शिव का यहाँ प्रतिरूप है, विजयनगर एम्पायर के द्वारा इसका निर्माण हुआ था, मतलब उन्हीं के सौजन्य से। विट्ठल स्वामी मंदिर जो है ये हम्पी कर्नाटक में है और लॉर्ड विट्ठल की यहाँ मूर्ति है, भगवान विष्णु के इंकनेशन है। अब इसमें आप देखें कि विजयनगर एम्पायर के ही सौजन्य से इसका निर्माण होता है पंद्रहवीं सोलहवीं शताब्दी में। इसके बाद होलसेश्वर टेम्पल है, ये जो हेलिबिड क्षेत्र है कर्नाटक का वहाँ पे है, होलसे डायनेस्टी के द्वारा इसको बारहवीं शताब्दी में बनवाया गया था, भगवान शिव का मंदिर है। और चेन्नाकेश्वर जो है, यहाँ आप देख रहे हैं चेन्ना केशव भी कहा जाता है इन्हें, बेल्लूर कर्नाटक में इसकी लोकेशन है, भगवान विष्णु का मंदिर है, चेन्नकेश्वर उन्हीं को कहा जाता है। होलसे डायनेस्टी के द्वारा इसका भी निर्माण करवाया गया था, ठीक है। इसके बाद आगे चलते हैं, पद्मनाभ स्वामी टेम्पल को आप देख रहे हैं, ये तिरुवनंतपुरम केरल में स्थित है और भगवान विष्णु का ये मंदिर है, पद्मनाभ स्वामी उन्हीं को कहा जाता है। और यहाँ अकूत संपत्ति संपत्ति जो थी वो दफन थी, इसके कई सारे तहखाने भारत सरकार ने खुलवाए भी, अभी कुछ खुले भी नहीं है, ऐसा आपने सुना है। इसके बाद अगला सबरीमाला टेम्पल है, ये काफ़ी फेमस था, अभी विवाद में था, यहाँ महिलाओं को, मतलब एक खास आयु वर्ग की महिलाओं को, जो कि मासिक धर्म की आयु होती है, तो उसमें उन लोगों को मंदिर में प्रवेश करने का निषेध कर दिया गया था, मतलब वो वर्जित था, तो कोर्ट इसमें अपना संज्ञान लेता है। खैर, तो एक कुरीति थी, उसको दूर करने की आवश्यकता थी। फिलहाल सबरीमाला जो टेम्पल है ये केरल में, ठीक है, पेरियार बाघ अभ्यारण्य जो है उसी के पास में है। यहाँ पे अय्यप्पन की प्रतिमा है, मतलब भगवान विष्णु और शिव के अवतार माने जाते हैं, कंबाइंड है। अगला देखते हैं, अगला आपका कंदरिया महादेव है, यहाँ आप देख रहे हैं, तो कंदरिया महादेव टेम्पल जो है ये खजुराहो मध्य प्रदेश में है। यहाँ आपने देखा लॉर्ड शिव का ये पूरा यहाँ पे चित्रण है और ग्यारहवीं शताब्दी में चंदेला रूलर जो है उनके द्वारा इसे बनवाया जाता है। सास बहू का टेम्पल ये सहस्त्रबाहु टेम्पल असल में है, इसको बोलते बोलते बिगाड़ दिया गया है सास बहू। ग्वालियर में है मध्य प्रदेश के, भगवान विष्णु और भगवान शिव का यहाँ पे सेपरेट जो टेम्पल है वो दिखाई देता है। ग्यारहवीं शताब्दी में जो महिपाल नाम के राजा थे उनके द्वारा इन्हें बनवाया गया।
इसके बाद ओंकारेश्वर टेम्पल जो है ये खंडवा मध्य प्रदेश में स्थित है, लॉर्ड शिव का है। महाकालेश्वर ये उज्जैन में है, लॉर्ड शिव का है, ज्योतिर्लिंगों में से एक है, तेरहवीं शताब्दी में, मतलब तेरहवीं शताब्दी से पहले का बना हुआ है। विट्ठल टेम्पल या विठोबा टेम्पल आप देख रहे हैं, ये पंढरपुर महाराष्ट्र में है। भगवान विट्ठल की यहाँ मूर्ति है और तेरहवीं शताब्दी में जो होलसर साम्राज्य है उसी के द्वारा इसको बनवाया गया था। त्र्यंबकेश्वर टेम्पल ये नासिक महाराष्ट्र में है और भगवान शिव का ये मंदिर है, बालाजी बाजीराव के द्वारा इसको बनवाया गया था। इसके बाद कोणार्क का सन टेम्पल ये उड़ीसा में है, भगवान सूर्य का है और गंग डायनेस्टी के द्वारा इसको, जो पूर्वी गंग डायनेस्टी थी, तेरहवीं शताब्दी में बनवाया गया। लिंगराज टेम्पल ये भुवनेश्वर उड़ीसा में है, हरिहर के द्वारा इसको बनवाया गया। माफ़ कीजिएगा, Harihar form of Shiv and Vishnu, मतलब इसमें जो देवता है वो हरिहर हैं, अर्थात हरि मतलब भगवान भगवान विष्णु और हर मतलब भगवान शिव, तो दोनों का मिला हुआ रूप है। ग्यारहवीं शताब्दी में जो सोमवंशी शासक थे उनके द्वारा लिंगराज टेम्पल को बनवाया गया। अगला देखते हैं, यहाँ करनी माता टेम्पल है, यहाँ आप देख रहे हैं। और करनी माता टेम्पल जो है ये अगर देखें तो दशकोने जो राजस्थान वाला इलाका है वहाँ पे बना हुआ है, मतलब इसे देशनोक कहा जाता है। देवी दुर्गा का टेम्पल है, राजा गंगा सिंह के द्वारा इसको बनवाया गया है। हजार खंभे वाला मंदिर ये हनमकोंडा तेलंगाना में है, ठीक है। भगवान शिव, भगवान विष्णु और भगवान सूर्य का इसमें मिला हुआ मिला हुआ रूप है। काकतीय डायनेस्टी के द्वारा इसको डेवलप करवाया गया है। रामप्पा टेम्पल जो है वो वारंगल के पास में है, तेलंगाना। रामलिंगेश्वर का है, काकतीय डायनेस्टी का ये भी है। शोर टेम्पल को आप देख रहे हैं, महाबलीपुरम तमिलनाडु, लॉर्ड शिव का है, ठीक है। और आठवीं शताब्दी जो ईस्वी है उसमें पल्लवों के द्वारा इसको बनवाया गया था। मीनाक्षी टेम्पल आपने देख ही लिया है, मतलब गॉडेस पार्वती का है, नायक राजाओं के सौजन्य से इसको बनवाया गया। बाद में सोलहवीं शताब्दी में फिर से इसका रीबिल्ड करवाया गया, ताकि तो, आ, मतलब इसे फिर से इसका जीर्णोद्धार कहा जा सकता है, करवाया गया। मुरुगन टेम्पल ये कार्तिकेय का मंदिर है, पलानी तमिलनाडु में स्थित है। इसके बाद यहाँ आप देख रहे हैं बृहदेश्वर टेम्पल ये तंजावुर में है, मतलब तमिलनाडु में लॉर्ड शिव का है, राजा राज के द्वारा इसको बनवाया गया था, राजा राज प्रथम के द्वारा। इसके बाद रंगनाथ स्वामी टेम्पल है, ये श्रीरंगम में है, मतलब तमिलनाडु में, लॉर्ड विष्णु का मंदिर है। और Unakoti temple, Unakoti cave temple इसको कहा जाता है, ये उनाकोटी केव्स जो त्रिपुरा में है वहाँ पे स्थित है, लॉर्ड शिव का है। 600 से लेकर 700 ईस्वी का जो समय था उस समय इसे बनवाया गया था। इसके बाद विश्वनाथ टेम्पल को आप देख रहे हैं, तो विश्वनाथ टेम्पल जो है ये यहाँ पे है। उनाकोटी केव टेम्पल आपने देखा, विश्वनाथ टेम्पल यहाँ पे है, वाराणसी उत्तर प्रदेश में है, ज्योतिर्लिंगों में से एक है, लॉर्ड शिव का है, 1780 में इसको बनवाया गया था, जीर्णोद्धार करवाया गया था। वैसे तो ये पहले से है, स्वयंभू यहाँ जो ज्योतिर्लिंग या शिवलिंग है वो उत्पन्न हुआ है, किसी ने स्थापित नहीं किया है। बाद में उस पर जो राजा महाराजा थे वो मंदिर बनवाते गए, स्वर्ण मंदिर है। इसके बाद दक्षिणेश्वर टेम्पल ये कोलकाता में है, देवी काली का मंदिर है और 1855 में ये बना हुआ था। इसके बाद prominent temple outside India, Bharat से बाहर के मंदिरों को देख लेते हैं, तो इसमें अंकोर वाट का मंदिर कंबोडिया का आप देख रहे हैं। इसके इसके अलावा परम्बनम टेम्पल जो है जावा इंडोनेशिया वाला उसको देख रहे हैं, और पशुपतिनाथ मंदिर देख रहे हैं, प्रिया विहार मंदिर देख रहे हैं, कटास राज मंदिर देख रहे हैं। इसे पाकिस्तान और कंबोडिया इस प्रकार से लोकेशन इसकी दी हुई है, जैसे कि प्रिय विहार जो है ये कंबोडिया का है, कटास राज जो है ये पाकिस्तान का है। इसके अलावा हिंगलाज देवी का मंदिर ये भी पाकिस्तान में चला गया है, वहाँ नानी का मंदिर उसको कहा जाता है। इसके अलावा आदित्य सन टेम्पल जो है ये मुल्तान का है, पाकिस्तान का। और यहाँ आप देख रहे हैं ये मुन्नेश्वरम मंदिर है, श्रीलंका में है, ये सब है।
अब इसके बाद आगे चलते हैं। लास्ट जो इसमें फैक्ट है वो है बारह ज्योतिर्लिंगों के बारे में, जो कि भगवान शिव को समर्पित है। तो यहाँ देखिएगा, सोमनाथ टेम्पल है सौराष्ट्र गुजरात में, इसके बाद नागेश्वर ज्योतिर्लिंग है, ये जामनगर गुजरात में है। मल्लिकार्जुन स्वामी ज्योतिर्लिंग है, ये श्रीशैलम में है, मतलब आंध्र में इसकी लोकेशन है। महाकालेश्वर उज्जैन में है, मध्य प्रदेश। ओमकारेश्वर मध्य प्रदेश में ही है, खंडवा डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है। काशी विश्वनाथ टेम्पल ये एकमात्र यूपी का है, वाराणसी में है। केदारनाथ टेम्पल ये केदारनाथ महादेव, मतलब लोकेशन का नाम ही केदारनाथ है, उत्तराखंड में है। बैद्यनाथ टेम्पल ये देवघर में है, झारखंड की बात की जा रही है। रामेश्वर टेम्पल ये रामेश्वरम में है, दक्षिण भारत तमिलनाडु। और घृष्णेश्वर टेम्पल जो है ये एलोरा में है, मतलब औरंगाबाद महाराष्ट्र की बात हो रही है। और त्र्यंबकेश्वर टेम्पल ये नासिक में है, महाराष्ट्र में ही है। और इसके बाद भीष्मेश्वर, माफ़ कीजिएगा, भीमा शंकर टेम्पल जो है ये पुणे में है, अर्थात महाराष्ट्र में है। इस प्रकार से हमने द्वादश जो ज्योतिर्लिंग ज्योतिर्लिंग है उनके बारे में देखा और यहाँ पर ये आर्ट एंड कल्चर का जो पूरा टॉपिक है वो समाप्त होता है। तब तक के लिए नमस्कार।